Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. स्वागत है आप सभी का आज के लाइव क्लास में। और आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, विद्युत विभव तथा धारिता, Electrostatic Potential and Capacitance. तो तैयार है सब नए चैप्टर के लिए? Good evening, good evening, good evening to all of you, good evening. अभी हमने अपना एक चैप्टर कंप्लीट किया, इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड, विद्युत आवेश तथा क्षेत्र, जिसमें हमने पूरा चैप्टर किया, फिर न्यूमेरिकल्स किए, फिर उसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी किए। हमारा इस सेशन का पूरा इस तरह इसी तरह की हमारी प्लानिंग है कि हर हर चैप्टर के कॉन्सेप्ट को कंप्लीट करने के बाद, फार्मूला डिराइव करने के बाद, बोर्ड पैटर्न पर तैयारी करने के बाद न्यूमेरिकल्स और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे, ताकि कुछ बोर्ड में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो आते हैं वो आपसे आसानी से बने और इन फ्यूचर जब हम कॉम्पिटिटिव का प्रिपरेशन करें, <clears throat> that's mean IIT NEET वगैरह का जब हम तैयारी करें, तो अभी से हमारा एक बेस बनना चाहिए कि किस चैप्टर से किस किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसी सिस्टम पर आप चलोगे तो फाइनली हम लास्ट मोमेंट में एक अच्छे प्रिपरेशन पर रहेंगे और हम कॉम्पिटिटिव भी निकाल पाएंगे। ओके, तो हम यहाँ स्टार्ट करें स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता। देखो ये एक ऐसा चैप्टर है जहां से आगे इलेक्ट्रिसिटी, जब नेक्स्ट चैप्टर हम पढ़ेंगे धारा विद्युत, करंट इलेक्ट्रिसिटी, उसका धीरे धीरे फाउंडेशन इसी चैप्टर से तैयार होते जाता है। वैसे एक बात आप ध्यान रखना कि जब तक आपका चैप्टर का कॉन्सेप्ट बिगिनिंग से आप अच्छे से तैयार नहीं करेंगे तो रेगुलर आपकी परेशानी बढ़ती जाएगी। और इसका ठीक उल्टा भी सही है, आप यदि बहुत डेप्थ के साथ पढ़ाई शुरू करते हैं तो कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक भी आपको इजी लगेगा। खासकर जब चैप्टर का पहला क्लास होता है, वह बेसिक कॉन्सेप्ट के हिसाब से सबसे इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि उस क्लास में हम इसकी एक एक टर्मिनोलॉजी पर भी डिस्कस करते हैं कि कौन क्या है। तो हमारा यहाँ पर यहाँ पर हमारे चैप्टर का नाम है स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता। दो शब्द हमारे चैप्टर में यूज हुए हैं, विभव और धारिता, और पूरे चैप्टर में हमको इसी को समझना है, स्थिर वैद्युत विभव और धारिता, दो चीज हमको समझना है, ठीक है। अब हम सबसे पहले डिस्कस करें विभव पर। विभव पर हम पहले डिस्कस करें, फिर उसके बाद धारिता पर हम उसके बाद डिस्कस करेंगे। तो आज हम विभव पर डिस्कस करें। सबसे पहले हम विभव के बारे में बात करें। देखो तो विभव होता क्या है।
विभव, Electrostatic Potential. हम एक विभव इलेवेंथ क्लास में भी पढ़े जिसको गुरुत्व विभव कहते हैं, वो भी वही विभव है, लेकिन यहाँ पर हम विद्युत विभव की बात कर रहे हैं, पोटेंशियल। देखो एक बात आप ध्यान रखना कि physics में कोई भी फिजिकल क्वांटिटी जो होता है उसकी मीनिंग अलग होती है, उसका परिभाषा अलग होता है। एग्जाम में जब पूछा जाता है तो हम परिभाषा लिखते हैं, विभव किसे कहते हैं, विभव की परिभाषा लिखो तो परिभाषा लिखते हैं। लेकिन हमारे साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि कभी-कभी हम उसके रियल सेंस को नहीं समझे रहते हैं, हम उसके वास्तविक अर्थ को नहीं समझे रहते और परिभाषा हम याद कर लेते हैं। परिभाषा याद करना हमको नंबर तो दिला देगा, लेकिन हम उस चीज़ों को समझ ही नहीं पाए रहते कि वो है क्या चीज़। इसलिए हमको सबसे पहले उसके मीनिंग पर डिस्कस करना चाहिए कि भाई वो है क्या चीज़, पहले उसके अर्थ को समझना चाहिए, फिर हमको उसके परिभाषा पर बात करनी चाहिए। तो विभव को मैं परिभाषित करने से पहले, विभव की परिभाषा बताने से पहले मैं विभव के कॉन्सेप्ट को, उसके अर्थ को आपको सबसे पहले समझाता हूं। तो यहाँ पर मैं आपसे एक क्वेश्चन करता हूं। मैं विभव की परिभाषा बताने से पहले आपको एक क्वेश्चन करता हूं आवेश से संबंधित। आवेश का चैप्टर आपने पढ़ लिया है। देखो यहाँ पर मैं दो आवेशित पिंड बनाता हूं। एक आवेशित पिंड ये है और दूसरा आवेशित पिंड ये है। दो आवेशित पिंड मैंने यहाँ पर बनाया और पहले आवेशित पिंड को मान लो हमने पहले आवेशित पिंड को 200 कूलाम का आवेश दिया है। जो ए आवेशित पिंड है इसका नाम ए है, इसको हमने 200 कूलाम आवेश दिया हुआ है। और हमारे पास एक दूसरा आवेशित पिंड बी है और इसको सपोज हमने 100 कूलाम का आवेश दिया हुआ है। इसमें 100 कूलाम का चार्ज है ए और बी में। दोनों एक स्वतंत्र आवेशित पिंड हैं जो अलग-अलग हैं। अब हमने क्या किया, ये दोनों आवेशित पिंड को एक चालक तार की सहायता से कनेक्ट कर दिया। पहले अलग-अलग थे, इसके बाद हमने उसको एक चालक तार से जोड़ दिया। और यहाँ पर आपको सिचुएशन दिख रहा है। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन करूं कि भाई इस व्यवस्था में आवेश ए से बी में जाएगा कि बी से ए में जाएगा? आपको वहां पर लिखने में परेशानी होगी, तो उसका मैं यहाँ पर ऑप्शन बता देता, ऑप्शन लिख देता हूं मैं। ऑप्शन ए उन लोग लिखोगे जिन लोग बताओगे ए से बी। ऑप्शन बी उन लोग लिखोगे जिन लोग बताओगे बी से ए। यहां पर मैं आपसे आंसर जानना चाहता हूं। सी दोनों हो सकता है, दोनों संभव है। और ऑप्शन डी है बता नहीं सकते। ये तीन मैं आपको ऑप्शन दिया हूं और मैं चाहता हूं कि आप फटाफट बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। कि कभी भी आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जाए, आपसे बने या ना बने, लेकिन आप रिस्पांस किया करो। उससे होता क्या है, उससे आपकी कनेक्टिविटी, हमको अच्छा लगता है कि भाई स्टूडेंट पूरी केयरफुली हमारी बात को सुन रहे हैं, तभी तो आंसर रिप्लाई कर रहे हैं। भले आंसर गलत है कोई बात नहीं, लेकिन उसे पता चलता है कि आपने आंसर दिया। जिन लोगों ने डी ऑप्शन दिया, और यही इसका सही आंसर है, यही इसका सही आंसर है। और सबसे ज्यादा शॉक्ड हो गए होंगे किन लोग, जिन लोगों ने ऑप्शन ए दिया होगा, और बिल्कुल आश्चर्यचकित हो गया होगा उनको, उनको लग रहा होगा कि अरे सर कैसी बात कर रहे हैं, ए कैसे नहीं होगा, ऐसा लग रहा होगा, मुझे मालूम है। क्योंकि मैंने जब भी ये क्वेश्चन पूछा है किसी से तो 90% केस में ए ऑप्शन ही, आप लोगों में भी मैंने देखा है कि ए ऑप्शन ही। तो क्या कारण है कि डी इसका सही आंसर है कि बता नहीं सकते? तो एक्चुअल में उसका रीजन ये है, जैसे मैं कुछ और एग्जांपल देता हूं, मैं physics के और कॉन्सेप्ट के थोड़ा सा डेप्थ पर जा रहा हूं इलेवेंथ क्लास के, मैं आपको एक और एग्जांपल दे रहा हूं। जैसे मान लो ये मेरे पास एक पिंड है, एक दूसरा पिंड है, इसके पास मान लो 20 कैलोरी उष्मा है और इसके पास मान लो 30 कैलोरी उष्मा है। एक के पास 20 कैलोरी उष्मा है, एक के पास 30 कैलोरी उष्मा है, दोनों अलग-अलग धातु के बने हुए हैं। मान लो एक लोहे का है, मान लो एक लोहे का है तो दूसरे में पानी भरा हुआ है, मान लो उष्मा का मान अलग-अलग है। अब मैं क्या करूं, इसको किसी चालक से इसको जोड़ दूं, उष्मा के चालक से इसको जोड़ दूं ए और बी को। अब मैं यहां पर आपसे पूछूं कि उष्मा का स्थानांतरण कहां से कहां होगा, ए से बी होगा कि बी से ए होगा, तब भी यहां पर आपका आंसर यही होना चाहिए कि सर बता नहीं सकते। ये सब कितने डेप्थ के कॉन्सेप्ट हैं physics के, देखो तो क्यों नहीं बता सकते, हम इस पर बाद में बात करेंगे, पहले इस पर मैं बात करूं। क्यों नहीं बता सकते? क्योंकि हमने पढ़ा है कि उष्मा की मात्रा उष्मा प्रवाह को नहीं बताता। उष्मा की मात्रा से नहीं पता चलता कि उष्मा का प्रवाह किधर होगा। तो भैया कौन बताता है? तो बताता है ताप। और ताप का कॉन्सेप्ट इसीलिए आया इसीलिए जब मैं इलेवंथ क्लास में चैप्टर पढ़ाता हूं तो सबसे पहले स्टूडेंट को ये बताता हूं कि उष्मा अलग चीज है और ताप अलग चीज है। बहुत मामले में स्टूडेंट उसको कोरिलेट कर देता है, उष्मा को ताप समझ लेता है, ताप को उष्मा समझ लेता है, जबकि ऐसा नहीं है, बिल्कुल दोनों बहुत अलग अलग चीज हैं। ताप जो है उष्मा प्रवाह की दिशा बताता है। अब मैं यहां पर आपको यह बता दूं कि सपोज ए का टेम्परेचर 20 डिग्री सेल्सियस है और इसका टेम्परेचर मान लो 30 डिग्री सेल्सियस है, तो अब उष्मा का प्रवाह यहां से यहां होगा, बी से ए होगा। उष्मा हमेशा उच्च ताप से निम्न ताप की ओर प्रवाहित होती है। तो यह एग्जाम्पल आपको क्लियर है, क्लास इलेवन का एग्जाम्पल है। यहां पर जो मैं एग्जाम्पल दिया आपको, वहां पर हमने यहां पर इसके आवेश की मात्रा को लिखा है। तो जिस प्रकार से उष्मा की मात्रा उष्मा प्रवाह की दिशा को नहीं बताता, उष्मा प्रवाह की दिशा बताने वाले कारक को हम ताप कहते हैं, और उष्मा हमेशा उच्च ताप से निम्न ताप की ओर प्रवाहित होता है। एग्जैक्टली उसी प्रकार से आवेश के मामले में आवेश प्रवाह की दिशा को आवेश की मात्रा नहीं बताता, तो कौन बताता है? तो बताता है विभव। विभव का काम है आवेश प्रवाह की दिशा बताना। इस प्रकार से आवेश का कॉन्सेप्ट, विभव का कॉन्सेप्ट क्या हुआ, अब ये मैं इरेज करता हूं, या आप, आप समझ गए होंगे, और हम अपने मेन टॉपिक पर आते हैं। एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको और बताता हूं, बहुत ध्यान से सुनना उसको। तो यदि किसी को पाँच दस परसेंट डाउट अभी बना होगा, वो हंड्रेड परसेंट मैं क्लियर कर दूंगा। सुनो ध्यान से। जैसे कई लोग कभी भी डाउट बना होगा, सर ऐसा कैसे होता होगा। यहाँ पर मैं दो कंटेनर बना रहा है बनाया, और ये दो कंटेनर में मैंने क्या किया, यहाँ पर दोनों को हमने इस प्रकार से एक इंटरकनेक्टेड कर दिया, मतलब आपस में इसको जोड़ दिया ऐसा। और ये पहला कंटेनर में हमने क्या किया, इसमें हम पानी भर दिया यहाँ तक, और इसमें सपोज हमने 200 लीटर पानी भर दिया। क्लियर? इसमें हमने 200 लीटर पानी भर दिया। और यहाँ पर ये वाला कंटेनर देखो, इस कंटेनर में हमने यहाँ तक पानी भरा, लेकिन ये कंटेनर आपको बड़ा दिखाई दे रहा है, इसमें हमने 500 लीटर पानी भर दिया। ये कंटेनर ए है, ये कंटेनर बी है। इसमें 200 लीटर पानी इतनी ऊंचाई तक भरा, इसमें 500 लीटर पानी इतनी ऊंचाई तक भरा, और दोनों को हमने क्या कर दिया, इंटरकनेक्टेड कर दिया, दोनों पात्र को हमने आपस में जोड़ दिया। अब यहां पर मैं आपको पूछूं कि पानी का प्रवाह ए से बी में होगा कि बी से ए में होगा, तो आप में से 100% स्टूडेंट सही आंसर देंगे, और आपसे पूछने का जरूरत नहीं है, वो सब के सब आंसर देंगे क्या कि सर यहां पर पानी का प्रवाह ए से बी में होगा।
ऐसा आप लोग बोलोगे, मुझे बिना पूछे पता है। क्यों? क्योंकि आप बचपन से सुनते आ रहे हो। बचपन से क्या सुनते आ रहे हो कि पानी का जो प्रवाह है वह उच्च तल से निम्न तल की ओर होता है। आप यहाँ पर 200 लीटर 500 लीटर नहीं देखोगे, आप सतह की ऊंचाई देखोगे कि कौन सतह ऊपर है कौन सतह नीचे है। और हम ये बचपन से जानते हैं, बिना physics के कॉन्सेप्ट समझे जानते हैं कि पानी ऊपर से नीचे की ओर बहता है, पानी ऊपर से नीचे की ओर बहता है, हम सबको पता है। तो यहाँ पर आपने ये 200 लीटर और 500 लीटर को ध्यान नहीं दिया, पानी ए से बी बहेगा, जबकि मात्रा के हिसाब से देखें तो यहाँ पर पानी ज़्यादा है, यहाँ पर पानी कम है, बी से ए में जाना चाहिए, लेकिन पॉसिबल नहीं है। अब मेरे ख्याल से आप लोगों को 100% समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर भी आवेश की मात्रा डिसाइड नहीं करता कि आवेश का प्रवाह किधर से किधर होगा। अब आप सोचो, विभव का परिभाषा रट लेने से क्या विभव समझ में आ जाएगा? कभी नहीं। यदि किसी को रटवा दो तो सब किसी को पता रहता है। एकांक आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य विभव कहलाता है। बचपन में हम लोगों ने कहानी पढ़ा था ना, शिकारी आता है, जाल फैलाता है, दाने का लोभ दिखाता है, जाल में नहीं फंसना चाहिए। तोता बोल रहा है, कहाँ फंसा है? जाल में फंसा हुआ है। एग्जैक्टली इसी तरह का मैटर है ये। तो आपको ऐसा नहीं पढ़ना है, आपको पूरा समझना है, उस, उसकी फील आना चाहिए आपको, और आपको महसूस होना चाहिए कि हाँ ऐसा ऐसा हो रहा होगा। तो ये पानी के उदाहरण से आपको समझ में आ गया होगा कि पानी की मात्रा पानी की प्रवाह को प्रदर्शित नहीं करता। यदि ऐसा होता तो समुद्र का पूरा पानी पृथ्वी में ऊपर चला आता, क्योंकि समुद्र में बहुत पानी है। फिर भी छोटी-छोटी नदियों का पानी समुद्र में जाके गिरते रहता है। क्यों? क्योंकि नदी ऊपर है, समुद्र नीचे है। अब आपको समझ में आ गया होगा। चलिए तो हम अब विभव पर और डिस्कस करें। तो अभी हम नहीं बता सकते। अब आप आज के बाद कभी भी आपको ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए तो आप बोलो कि नहीं बता सकते, तो आपको पूछा जाएगा तो कैसे बता सकेंगे। कभी-कभी अपन physics का प्रैक्टिकल वगैरह देते रहते हैं तो एक्सटर्नल ऐसा डेप्थ वाले क्वेश्चन पूछते हैं, हम तो पूछते हैं ऐसे। तब आप बोलो कि सर नहीं बता सकते, तो बोलोगे क्यों? तो बोलोगे सर विभव नहीं पता है। अब आगे मैं आपको ये बता दूं कि पिंड ए के पास 20 वोल्ट का विभव है और पिंड बी के पास 10 वोल्ट का विभव है। ऐसा यदि मैं आपको बता दूं तो आप 100% कॉन्फिडेंस से बताओगे कि सर आवेश ए से बी में जाएगा। क्यों? क्योंकि ए के पास उच्च विभव है और बी के पास निम्न विभव है, तो आवेश ए से बी में जाएगा। चलिए अब हम टू दी पॉइंट बात करें, वो क्या है कि विभव का कॉन्सेप्ट क्या हुआ? आवेश प्रवाह की दिशा बताने वाले कारक को विभव कहते हैं। यहां पर मैं एक लाइन में इसका मीनिंग लिख दूं, इसका अर्थ है, ये इसकी परिभाषा नहीं है, ध्यान रखना। आवेश प्रवाह की दिशा, आवेश प्रवाह की दिशा बताने वाला कारक विभव कहलाता है। परीक्षा में पूछेगा तो ये परिभाषा नहीं लिखोगे, वो अभी मैं आगे बताता हूं, ये इसका मीनिंग है। आवेश प्रवाह की दिशा बताने वाला कारक विभव कहलाता है। और कैसे बताता है वो? वो बताता है कि आवेश सदैव, आवेश सदैव उच्च विभव से, उच्च विभव से निम्न विभव की ओर प्रभाव, प्रभावित होता है, निम्न विभव की ओर प्रवाहित होता है। ये बात आप कभी नहीं भूलना। यही चीज समझ में नहीं आने के कारण हमको धारा विद्युत में समस्या आता है, क्योंकि जब हम धारा विद्युत पढ़ाते हैं, जब हम आपको करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ाते हैं, वहां पर विभवांतर समझाते हैं, विद्युत वाहक बल समझाते हैं, तो ऐसे स्टूडेंट जिनका ये कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं रहता उनको फिर वहां भी रटना पड़ता है। <clears throat> मतलब physics कैसा सब्जेक्ट है, एक कॉन्सेप्ट को बिना समझे रटे तो दूसरे को भी रटना पड़ेगा, फिर तीसरे को भी रटना पड़ेगा, फिर सबको रटना पड़ेगा। और एक को समझ गए तो आगे अपने आप समझ में आना शुरू हो जाता है। इसलिए चीज़ों को बहुत समझते हुए आगे चलना चाहिए। ये हो गया विभव, क्लियर? यहाँ तक सबको समझ में आ गया? फिर <clears throat> चलिए, तो विभव का कॉन्सेप्ट है कि आवेश प्रवाह की दिशा बताने वाला कारक विभव कहलाता है। और क्या कि आवेश सदैव उच्च विभव से निम्न विभव की ओर प्रवाहित होता है। यही वह कारक है जो बताता है आवेश को कि तुमको किधर फ्लो होना है। विभव का काम नहीं है यहाँ पर, आप आवेश का काम नहीं है, विभव बताता है। चलिए अब हम देखें इसकी परिभाषा। अब आते हैं इसकी परिभाषा पर, और परिभाषा आपको परीक्षा में पूछेगा तो यही लिखना है, आवेश किसे कहते हैं, तो आपको उसकी परिभाषा लिखना है। देखो, तो आवेश की परिभाषा, कभी भी किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का, किसी भी भौतिक राशि का जो परिभाषा है वह वास्तव में उसके सूत्र से बनता है। भौतिक राशि की परिभाषा उसके सूत्र से बनाते हैं, और विभव का जो फार्मूला होता है वो होता है V equal W upon Q। ये इसका फार्मूला है, V equal to W upon Q। V equal to W upon Q इसका फार्मूला है। और यहाँ पर कौन कौन सा कारक क्या है आपको पता है। यहाँ पर W क्या है, कार्य है, W कार्य है, और Q क्या है, आवेश है, और V तो विभव है। तो W बटे Q ये क्या होता है, विभव होता है। अब हम इसकी परिभाषा करें तो इसकी परिभाषा करने के लिए, परिभाषा करने का physics में एक बहुत जबरदस्त टेक्निक है, परिभाषा भी आप कभी रटो मत। वैसे तो मैं physics में कभी कोई चीज़ रटने बोलता ही नहीं, physics पूर्णतः समझने का सब्जेक्ट है, बस फार्मूला को अपनों अपने को याद रखना पड़ता है, वो भी हम उसको इतना समझ जाते हैं कि वो फिर धीरे धीरे प्रोसेस में याद हो जाता है। तो यहाँ पर यदि हम आवेश Q है, उस आवेश Q को यदि हम इकाई ले लें, यदि आवेश Q को हम इकाई ले लें, मतलब एक मान लें, और इस मान को यहाँ पर पुटअप कर दें, तो आप समझ सकते हो कि V इक्वल टू क्या हो जाएगा, W हो जाएगा। ऐसे कंडीशन में V W के बराबर हो जाएगा। इस प्रकार से हमको क्या पता चलता है कि विभव कार्य है, विभव कार्य है। इसीलिए आगे चल के कहीं पर भी हमको जब कार्य लिखना होता है तो वहां पर हम विभव भी लिख देते हैं, लेकिन आवेश को इकाई होना चाहिए। कई जगह अपने को कार्य निकालना होता है कि एकांक आवेश को यहाँ से यहाँ तक ले जाने में किया गया कार्य, यहाँ से वहाँ तक ले जाने में किया गया कार्य, तो वहाँ पर हम लोग विभव पुट कर देते हैं। तब कई बार स्टूडेंट्स हमसे क्वेश्चन करते हैं कि सर कार्य निकालने के लिए विभव क्यों निकाल रहे हैं? तो भाई विभव और कार्य सेम चीज है। कैसे? क्योंकि जब इकाई आवेश हो तो कार्य ही विभव हो गया है। देखो ये कार्य ही क्या हो गया है, विभव हो गया है। अब इसको हम टू दी पॉइंट परिभाषा करें तो क्या करेंगे? तो इस परिभाषा को समझने के लिए हमको सबसे पहले थोड़ा सा उसके सिचुएशन को समझना है। कैसे सिचुएशन को समझना है? देखो हम क्या करते हैं, यहां पर बना लेते हैं एक विद्युत क्षेत्र। ये विद्युत क्षेत्र है और मान लेते हैं कि इस विद्युत क्षेत्र में हमने कोई प्लस क्यू आवेश रखा है, माने जहां तक मैं घेरा हूं वहां उसके चारों ओर तक विद्युत का प्रभाव है, वो उसका विद्युत क्षेत्र है। अब सपोज हम इस विद्युत क्षेत्र में किसी आवेश को प्रवेश कराना चाहते हैं, लाना चाहते हैं। सपोज मेरे पास कोई एकांक आवेश है और ये एकांक आवेश, ये एकांक आवेश है और मैं चाहता हूं कि इसको लेके मैं इस विद्युत क्षेत्र में आऊं, ऐसा मैं चाहता हूं। तो स्वाभाविक रूप से जब किसी भी, किसी भी चीज को एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाएंगे तो कार्य करना पड़ेगा, बिना कार्य किए तो वहां से वो जाएगा नहीं। तो यहां से यहां तक लाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, कार्य करना पड़ेगा, ये वर्क करना पड़ेगा। देखो हम लोग परिभाषा में कहते हैं अनंत से, तो अनंत कहने से स्टूडेंट के दिमाग में आता है बहुत दूर, अनंत माने बहुत दूर। अनंत शब्द का ही सेंस बचपन से हमारे दिमाग में ऐसा बिठा दिया जाता है, अनंत माने बहुत अधिक। आज से इस कॉन्सेप्ट को आप डिलीट कर दो और एक नया कॉन्सेप्ट डालो। अनंत का मतलब बहुत दूर नहीं होता, अनंत का मतलब होता है अज्ञात, अननोन, जिसके बारे में हम नहीं जानते। हो सकता है मेरे पीछे का पोर्शन ही मेरे लिए अनंत हो जाए और आगे का बहुत दूर तक मेरे लिए अनंत ना हो, क्योंकि ये मेरे को दिख रहा है और उसके बारे में मैं जान रहा हूँ, पीछे का पता नहीं क्या है। तो पीछे मेरे अनंत हो सकता है, आगे बहुत दूर तक भी अनंत नहीं हो सकता। अनंत मीन्स अननोन पोजीशन, अज्ञात, जिसके बारे में हम <clears throat> नहीं जानते। तो अनंत को बहुत अधिक मत माना करो, physics में अनंत का मतलब अननोन पोजीशन से है, ठीक है। तो अब हम क्या करें, ये अज्ञात से मतलब अनंत से इस एकांक धन आवेश को यदि विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाएं तो हम जितना कार्य करेंगे वही क्या कहलाएगा, उसका विभव कहलाएगा। यही ये फार्मूला हमको बता रहा है। अब इसका टू द पॉइंट डेफिनेशन आप सुनो। एकांक आवेश को देखो, पूरा सिचुएशन ब्रेन में रखो और अपने शब्दों में बोल दो। एकांक आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य विभव कहलाता है। एकांक आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य विभव कहलाता है। यह विभव की परिभाषा है। ओके, अब कई बार बोर्ड एग्जाम में इसका यूनिट का परिभाषा पूछता है और विभव का यूनिट होता है वोल्ट। इसका यूनिट है वोल्ट, वोल्ट इसका यूनिट है। और कई बार बोर्ड एग्जाम में दो नंबर का प्रश्न पूछा गया है कि एक वोल्ट की परिभाषा लिखो, एक वोल्ट की परिभाषा लिखो। तो वन वोल्ट को जैसे हमको परिभाषित करना है तो कभी भी किसी इकाई को परिभाषित करना, एक चीज ध्यान रखना, बोर्ड एग्जाम में एक वोल्ट की परिभाषा, एक कूलाम की परिभाषा, एक ओम की परिभाषा, एक एम्पियर की परिभाषा बहुत कॉमन क्वेश्चन है। और कई बार मैंने देखा है कि स्टूडेंट्स बहुत डिफिकल्ट डिफिकल्ट टॉपिक को तैयार करके जाए रहते हैं और परीक्षा में आता है कि एक एम्पियर की परिभाषा लिखो, तो वही एक, एक नंबर का प्रश्न छोड़ के आ जाता है। बोलते हैं, सर एक एम्पियर का परिभाषा लिखते नहीं बना, पता है सब चीज मुझे, लेकिन लिखते नहीं बना कि परिभाषा कैसे लिखना है। तो ये मैं आज आपको सिखा रहा हूं कि कभी भी किसी इकाई का परिभाषा आपको पूछे तो बनाना कैसे है, रटना नहीं पड़ेगा, बनाना है उसको। कैसे बनाना है देखो, एक वोल्ट की परिभाषा हमको लिखना है तो ये जो सूत्र आपको दिखाई दे रहा है V equal to W upon Q, इसमें राइट साइड के दोनों वेरिएबल को इकाई मान लो, मात्रक सहित, मात्रक सहित उसको मान लो। तो कैसे मान लोगे देखो, यहां पर आप मान लो कि मान लो W बराबर एक जूल, W बराबर एक जूल मान लिया, और नीचे में आवेश है तो आवेश Q बराबर मान लिया एक कूलाम। अब जब W को भी एक मान लूंगा और Q को भी एक मान लूंगा तो दोनों का मान एक एक पुट करूंगा तो एक बटे एक एक हो जाएगा। तो उस कंडीशन में V भी कितना हो जाएगा, वन वोल्ट हो जाएगा। क्लियर। अब परिभाषा जो हम अभी तैयार किए हैं उसी भाषा पर बहुत आसानी से हम एक वोल्ट की परिभाषा लिख सकते हैं। अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना। एकांक आवेश को, ए, सॉरी, एक कूलाम आवेश को अब मात्रक सहित बोलेंगे, अब एकांक नहीं बोलेंगे क्योंकि हम यूनिट का परिभाषा कर रहे हैं। एक कूलाम आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में यदि एक जूल का कार्य किया जाए या एक जूल का कार्य करना पड़े तब विभव एक वोल्ट कहलाता है या विभव एक वोल्ट होता है। एक बार रिपीट करता हूं, ध्यान से सुनो, यही आपको याद हो जाना चाहिए। मेरी कोशिश होती है कि मेरा स्टूडेंट मेरे physics के क्लास से 90% कंटेंट्स यहीं से तैयार करके जाए, बाद में उसको सिर्फ एक बार रिवीजन करना पड़े और 100% हो जाए वो। इसके लिए जरूरी है कि बहुत कंसंट्रेशन से आप बात को सुनो, बस, और कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ ध्यान से सुनने का चाहिए। तो ध्यान से सुनो।
एक कूलाम आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में यदि एक वोल्ट, ए, सॉरी, एक जूल का कार्य करना पड़े, एक जूल का कार्य करना पड़े तो विभव एक वोल्ट कहलाता है या होता है। ये एक वोल्ट की परिभाषा है। तो कभी भी आपको एग्जाम में यदि एक वोल्ट की परिभाषा पूछे तो इस तरह से लिखोगे, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया विभव की परिभाषा, एक वोल्ट की परिभाषा, और यहाँ पर मैंने आपको कंप्लीट विभव के सेंस को समझा दिया कि विभव एक्चुअल में होता क्या है। अब ये चीज़ आपको कभी नहीं भूलना है, और आगे चल के जब हम धारा विद्युत पढ़ें तो वहाँ पर आपको ये चीज़ बहुत अच्छे से क्लियर होना चाहिए। नेक्स्ट टॉपिक है ये स्थिर वैद्युत विभव। ये मैंने आपको वही बताया, स्थिर वैद्युत विभव का कॉन्सेप्ट मैं बताया, स्लाइड में हेडिंग इधर हो गया है। चलिए अब आगे हम देखें विभवांतर। आगे हम देखें क्या, विभवांतर। तो विभवांतर में आप देखो विभव में अंतर। अब तो इसको दो मिनट में आप समझ जाओगे। विभवांतर का मतलब क्या है, विभव और विभवांतर में थोड़ा सा अंतर है। सपोज ये हमारा कोई विद्युत क्षेत्र है और इस विद्युत क्षेत्र में दो बिंदु हैं, एक बिंदु मान लो ए है और दूसरा बिंदु क्या है, ये बी है। अब दोनों बिंदु विद्युत क्षेत्र में है। पहले एक बिंदु अनंत में था और एक बिंदु विद्युत क्षेत्र में था। अब दोनों बिंदु क्या हैं, विद्युत क्षेत्र में है। तो यहाँ पर मान लो विभव वी ए है और यहाँ पर विभव मान लो वी बी है। तो यहाँ पर विभवांतर का सीधा मतलब है, सामान्य अर्थ देखें तो दोनों बिंदुओं के विभव में अंतर। विद्युत क्षेत्र के किसी भी दो बिंदु के विभव में जो अंतर होता है वह विभवांतर होता है। फिर हम इसका सिस्टमेटिक डेफिनेशन करेंगे तो V A minus V B equal to क्या होता है, डब्ल्यू अपान क्यू। यहाँ पर भी डब्ल्यू अपान क्यू होगा और इसका मात्रक भी क्या होगा, वोल्ट होगा। लेकिन हम यहाँ पर इसको थोड़ा सिस्टमेटिक डेफिनेशन डिफाइन करें तो ऐसा बहुत कॉमन लैंग्वेज में नहीं बोलेंगे कि दो बिंदु के बीच के विभव के अंतर विभवांतर बोलते हैं, ये तो बहुत कॉमन बात है, उसका हमने मीनिंग बता दिया। परिभाषा कैसे करेंगे, अब यहाँ पर चित्र में आप देखो, मान लो मेरे पास ये एकांक धन आवेश है, ये एकांक धन आवेश है, ये सब आपको पिछले क्लास में मैं पढ़ा चुका हूँ। एकांक धन आवेश को हम टेस्ट चार्ज बोलते हैं, परीक्षण आवेश कहते हैं, क्यों माना गया, कैसे माना गया, ये सब प्रीवियस क्लास में आपको समझाया जा चुका है। तो एकांक धन आवेश को बी से ए तक लाना है अपने को, तो बी से ए तक लाने में यहाँ जितना कार्य करना पड़ेगा वो विद्युत क्षेत्र के किसी भी दो बिंदु का विभवांतर कहलाता है। तो विभव और विभवांतर में एक शब्द का अंतर है, सिंगल वर्ड का। वहां हम बोले अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य, अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य विभव कहलाता है, और विद्युत क्षेत्र में एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लाने में किया गया कार्य विभवांतर कहलाता है। मतलब विभवांतर में दोनों बिंदु विद्युत क्षेत्र के अंदर होते हैं, दोनों बिंदु विद्युत क्षेत्र के अंदर होते हैं। इस प्रकार से ये विभवांतर है और मात्रक भी इसका क्या होता है, वोल्ट होता है। और आगे हम धारा विद्युत के चैप्टर में इसका विद्युत वाहक बल के साथ में तुलना करेंगे।
तब मैं विभवांतर पर एक बार और आपसे डीपली डिस्कस करूंगा, इसको आप ध्यान में रखना। धारा विद्युत का पहला क्लास जो होगा वो विद्युत वाहक बल और विभवांतर में अंतर से शुरू होगा और वो बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन प्रायः पूछा जाता है, दोनों में अंतर पूछा जाता है। तब हम एक बार इस पर और डिस्कस करेंगे। ओके, तो ये है विभवांतर। अब देखते हैं हम एक कॉन्सेप्ट कि स्थिर वैद्युत बल संरक्षी बल होता है। ये जो स्थिर वैद्युत संरक्षी बल होता है, दैट मीन्स यहाँ पर जो हम विभव विभवांतर अपन पढ़ रहे हैं, ये जो फोर्स है वो क्या होता है, कंजर्वेटिव फोर्स होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, कंजर्वेटिव फोर्स। तो पहले तो भाई मेरे को ये बताओ कि कैसे बल को हम संरक्षी बल बोलते हैं। ये ग्यारहवीं क्लास में हम लोग पढ़े हैं। जैसे मान लो आपको बोर्ड एग्जाम में एक या दो नंबर का प्रश्न पूछ दिया कि स्थिर वैद्युत बल संरक्षी बल होता है कैसे, तो संरक्षी बल किसे कहते हैं? कंजर्वेटिव फोर्स, संरक्षी बल का मतलब होता है जिस पर, जिस पर किए गए कार्य में माध्यम का, माध्यम की जो प्रकृति है, ठीक है, माध्यम की प्रकृति पर निर्भर ना करे, प्रकृति पर निर्भर ना करे, वो क्या कहलाता है? संरक्षी बल कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के लिए, उदाहरण के लिए क्या क्या बल हो सकता है बताइए, क्या क्या बल हो सकता है जो माध्यम की, माध्यम की प्रकृति पर, ठीक है, जो माध्यम की प्रकृति पर निर्भर ना करे। एग्जाम्पल दीजिए संरक्षी, तो ये एग्जाम्पल भी आप ध्यान रखना संरक्षी बल का। एक तो होता है गुरुत्वाकर्षण बल, गुरुत्वाकर्षण बल, और ये जो हम पढ़ने जा रहे हैं स्थिर विद्युत बल, विद्युत बल, ये सब क्या है, संरक्षी बल हैं, क्योंकि ये माध्यम की प्रकृति पर निर्भर नहीं करते। माध्यम कैसा है इससे इनको कोई लेना देना नहीं है, इसलिए क्या कहलाते हैं, संरक्षी बल कहलाते हैं। अब बता देता हूं तो असंरक्षी बल भी बता देता हूं। असंरक्षी मतलब नॉन कंजर्वेटिव फोर्स जो माध्यम की प्रकृति पर निर्भर करे, माध्यम की प्रकृति पर निर्भर करे। इसका कोई उदाहरण भाई, इसका कोई उदाहरण बताओ, कमेंट्स में लिखो फटाफट एग्जांपल इसका। जो माध्यम की प्रकृति पर निर्भर करे, वो ना करे है, ये करे है, ठीक है। घर्षण बल, अजय आर्य, ठीक, friction, Nipu Pritam, okay very good. इसके बहुत अच्छे एग्जाम्पल हैं क्या, घर्षण बल, श्यानता बल, श्यान बल, ये सब क्या है, आपको इलेवेंथ क्लास में सब मैंने पढ़ाया है। तो ये क्या है, इसके उदाहरण है, ठीक है। चलिए इसको ध्यान में रखना। अब बात निकली तो मैं इसको बता दिया कि कम से कम आपको क्लियर रहे, जिनको नहीं पता था उनको पता चल गया, जो भूल गए थे उनको रिकॉल हो गया कि भाई ये होता है। तो यहाँ पर हमको बताना है, हाँ सरफेस टेंशन भी होता है। घर्षण बल कैसे, जैसे पृष्ठ खुरदुरा है तो घर्षण ज़्यादा होगा, फिर पृष्ठ चिकना है तो घर्षण कम होगा। माने माध्यम की प्रकृति पर निर्भर कर रहा है किया गया कार्य या बल, किया गया कार्य बल उस पर निर्भर कर रहा है, ठीक है। जो पथ पर निर्भर नहीं करते और संरक्षी बल कहते हैं, तथा जो पथ पर निर्भर करते हैं वो संरक्षी बल कहलाते हैं, ठीक। गंगाराम, ठीक, वेरी गुड। अब यहाँ पर हमको प्रूफ करना है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स क्या है, संरक्षी बल है, माने इस तरह का बल है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, पोटेंशियल का ही रिलेटेड कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट है ये। सपोज यहाँ पर ये एक ए बिंदु है और यहाँ पर एक बी बिंदु है। अब हम लोग एकांक आवेश को सपोज यहाँ से यहाँ तक लेके गए, मान लो हम एकांक धन आवेश को ए से बी तक लेके गए, तो यहाँ पर विभव क्या हो जाएगा, वी ए बी इक्वल ये हो जाएगा V B minus V A या V A minus V B हो जाएगा। तो ए से बी तक लेके जाएंगे तो इतना कार्य करेंगे। अब मान लो हम उस आवेश को, एकांक आवेश को बी से ए तक लेके आते हैं, बी से ए तक, तब हम उसको क्या लिखेंगे, V B A, V B A, और तब हो जाएगा वो V A minus V B, ऐसा हो जाएगा। अब यहाँ पर हम कुल विभव निकालना चाहें तो therefore V A B plus V B A, यदि दोनों को जोड़ें तो क्या हो जाएगा, वी बी माइनस, ठीक है, V B minus V A, V A ये और plus V A minus V B, ये टोटल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इस प्रकार से जो कुल किया गया कार्य है, ये कुल किया गया कार्य है क्योंकि विभव किया गया कार्य होता है, जो कि क्या हो गया, जीरो हो गया। इस प्रकार से कुछ लोगों ने स्टार्टिंग में ही बहुत सही आंसर दिया था कि सर किया गया कार्य जीरो होता है, तो यहाँ पर प्रूफ हो जाएगा कि ये क्या होता है, संरक्षी बल होता है। तो कभी मान लो आपको दो नंबर का पूछ दे परीक्षा में कि स्थिर वैद्युत बल संरक्षी बल होता है, स्पष्ट कीजिए, तो ये दो लाइन आपको लिखना है। क्लियर? तो बहुत आसान सा कॉन्सेप्ट है और ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम देखते हैं इसका एक महत्वपूर्ण टॉपिक, बिंदु आवेश के कारण किसी बिंदु पर विभव की गणना करना। ये एक ऐसा टॉपिक है जो आपको विभव के परिभाषा के साथ एग्जाम में पूछेगा और ये आपको परीक्षा में तीन या चार नंबर का पूछा जा सकता है। देखो जो वेटेज बता रहा हूं लगभग सभी बोर्ड में थ्री मार्क्स या फोर मार्क्स, इसको आप ध्यान में रखना, कभी भी किसी भी बोर्ड में क्वेश्चन आएगा तो इस क्वेश्चन का जो वेटेज है तीन या चार नंबर का रहेगा, क्योंकि इसका डेरिवेशन का लेंथ लगभग इतना होता है। तो हम यहाँ पर आज डिराइव करेंगे बिंदु आवेश के कारण विभव की गणना। बिंदु आवेश क्या है हम पहले पढ़ चुके हैं। अब यहाँ पर हम देखें इसके विभव की गणना, तो सबसे पहले हम कंसीडर कर लें, ध्यान से समझना, ये कोई बिंदु आवेश है और इस बिंदु आवेश से कुछ दूरी पर, मान लो इस बिंदु आवेश से कुछ दूरी पर हमको विभव की गणना करना है किसी बिंदु पर। तो यहाँ पर हमने एक बिंदु मान लिया और इस बिंदु को हमने कंसीडर कर लिया। ये ब्लू पॉइंट से मैंने इसको रिप्रेजेंट कर दिया, ये बिंदु है। इस बिंदु P पर हमको विभव की गणना करना है। ध्यान से समझना, जब किसी भी फार्मूला को डिराइव करते हैं तो फार्मूला डेरिवेशन के लिए जब हम कोई चित्र बनाते हैं तो आपको चित्र को बहुत ध्यान से समझना है, क्योंकि पूरा कैलकुलेशन चित्र पर ही बेस्ड होता है। क्लियर? तो ये एक आवेश है, मान लो इसमें हमने इसको प्लस क्यू आवेश दिया हुआ है, ये बिंदु O पर स्थित है और इस बिंदु O से कुछ दूरी पर, मान लो हमने उस दूरी को मान लिया, कुछ भी दूरी हम उसको मान लेते हैं, मान लो आर मान लेते हैं, और उस पर ये मान लो बिंदु आवेश से कितनी दूरी पर है, आर दूरी पर है, और इस दूरी पर हमको विभव की गणना करना है। क्लियर? अब इसके लिए हम क्या करते हैं, इसके लिए इस विद्युत क्षेत्र में पास पास में दो बिंदु कंसीडर कर लेते हैं, बिंदु ए और बिंदु बी। ये अत्यंत निकट के दो बिंदु हैं जो कि विद्युत क्षेत्र में उपस्थित हैं और इनके बीच की दूरी को हमने मान लिया dx। dx मतलब स्मॉल डिस्टेंस, जब डिफरेंशिएशन के फॉर्म में लिखते हैं तो वो छोटी दूरी को, छोटे पार्ट को शो करता है। और इसका जो डिस्टेंस है यहाँ से, इस डिस्टेंस को हम मान लेते हैं, मान लो इस x का डिस्टेंस, बी का डिस्टेंस यहाँ से x है, x दूरी पर बिंदु B रखा हुआ है, ये इसका सिचुएशन है। अब देखो इसका मेथड क्या है। सबसे पहले मैं आपको इसका कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं कि विभव का गणना करना है, अपने को विभव का गणना करना है, और अभी हम यही डिस्कस कर रहे हैं कि विभव किया गया कार्य होता है। तो विभव की गणना करने के लिए हमको सबसे पहले किया गया कार्य निकालना पड़ेगा। तो जब हमको अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य निकालना पड़ेगा तो उतने कार्य को हम एक साथ नहीं निकाल सकते। तो सबसे पहले हम छोटा सा किया गया कार्य निकालते हैं और ये छोटा सा किया गया कार्य हम निकाल लेंगे बी से ए तक। तो पहले हम स्मॉल अमाउंट ऑफ वर्क निकाल लेंगे और उस स्मॉल अमाउंट ऑफ वर्क को समाकलन कर देंगे। इसीलिए हम लोग समाकलन करते हैं। समाकलन मतलब जोड़ना, और निश्चित समाकलन में हम लिमिट लगाते हैं। तो अनंत से उस बिंदु तक लाने के लिए सीमा लगा देंगे, लिमिट लगा देंगे, तो कैलकुलेशन हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए अब यहाँ पर हम कैलकुलेशन इसका स्टार्ट करें। तो सबसे पहले गणना करने के लिए हम यहाँ पर लिखते हैं बिंदु बी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। हम देखते हैं कि इस आवेश के कारण इस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितना होगा। तो पहले हम लिखेंगे बिंदु बी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। बिंदु बी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जिसको हम ई से प्रदर्शित करते हैं, और इसका फार्मूला होता है one upon four pi epsilon naught Q upon X square, क्योंकि अभी हमने बिंदु बी को कितना माना है, एक्स माना है, इसलिए हम दूरी को क्या लेंगे यहाँ पर, एक्स स्क्वायर। तो बिंदु बी पर, यहाँ पर देखो बिंदु बी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितना हो जाएगा, one upon four pi epsilon naught Q upon X square. अब हम यहाँ पर देखते हैं कि एकांक आवेश को बी से ए तक लाने में कितना किया गया, कितना कार्य किया जाता है। बी से ए तक लाने में किया गया कार्य पहले निकाल लेते हैं, ठीक है। इसलिए एकांक आवेश को, इसलिए एकांक आवेश को कहां से कहां तक, बी से, बी से ए तक लाने में किया गया कार्य, बी से ए तक लाने में किया गया कार्य। तो बी से ए तक लाने में किया गया कार्य क्या होगा भाई, इसको हमने ले लिया डी डब्ल्यू, डी मतलब छोटा कार्य। अभी हम स्मॉल अमाउंट ऑफ वर्क निकाल रहे हैं, जो ये छोटी दूरी को लाने में हम लगा रहे हैं, कहां से, बी से ए तक। तो किया गया कार्य क्या होता है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता मतलब ई और इनटू दूरी कितना है dx, तो ई इंटू डी एक्स। इस प्रकार से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बल हो जाएगा, क्योंकि कार्य बराबर होता है बल गुणित विस्थापन, और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बल कैसे हुआ, एकांक आवेश पर लगने वाले बल को ही विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। तो देखो बल की जगह विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बोल दिए। जब आवेश एकांक हो जाता है तो बल विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बन जाता है, जब आवेश एकांक हो जाता है तो कार्य विभव बन जाता है। ये बात तो आपके दिमाग में एनी टाइम रहना चाहिए। ओके, चलिए अब इसके मान को भरें और यहाँ पर चिन्ह ऋणात्मक लेंगे, क्योंकि हमको एकांक धन आवेश को लाना है तो धन आवेश के प्रतिकर्षण के विरुद्ध कार्य करना पड़ेगा, इसलिए हम उसको क्या ले लेते हैं, माइनस। ठीक है, अब इसके मान को हम पुटअप करें तो that equal value put up करेंगे तो क्या होगा, ये इसका वैल्यू है, तो माइनस। कुछ लोग हमसे कुछ पूछना चाह रहे हैं, मैं कमेंट्स में देख रहा हूं, तो क्लास कंप्लीट होने के बाद मैं आपको मौका देता हूं, दो चार पाँच मिनट समय के हिसाब से, तो मैं आपको टाइम दूंगा, पहले टॉपिक को कंप्लीट कर लो, क्योंकि टॉपिक बीच में ब्रेक करने से पढ़ाई का फ्लो डिस्टर्ब होता है ना। फिर मैं देखूंगा आपके comments. Minus one upon four pi epsilon Q upon X square E का मान भर दिए और इंटू क्या लिख दिया, डी एक्स। ये हो गया एकांक आवेश को कहां से कहां तक लाने में किया गया कार्य भैया, ये है बी से ए तक, बी से ए तक लाने में किया गया कार्य। और हमको कहां से कहां तक लाने में किया गया कार्य निकालना है, हमको अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य निकालना है। इसका आप स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले लो, क्योंकि नेक्स्ट स्लाइड में जाऊंगा। चलिए अब हम कहां से लाएं, अनंत से। इसलिए अब हम क्या करते हैं, देयरफॉर अनंत से, अनंत से कितनी दूरी पर, आर तक, इसलिए अनंत से आर तक लाने में किया गया कार्य, और यही विभव कहलाएगा। परिभाषा से हम बार बार वही चीज रिपीट कर रहे हैं कि अनंत से जो लाते हैं, अनंत से जब किसी बिंदु तक लाते हैं तो वही कार्य विभव कहलाता है। तो अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य, इसको हम W ले लें तो W equal to integration of D W हो जाएगा, ला रहे हैं अनंत से कहाँ तक, आर तक। तो ये हम जो छोटा छोटा कार्य किए हैं, पहले आप मेथड को, कॉन्सेप्ट को भी समझते जाओ। ये जो छोटा छोटा कार्य हम कर रहे हैं, छोटे छोटे पैकेट पर काम कर रहे हैं, बी से ए, फिर फिर कहीं, फिर कहीं, फिर कहीं, ये छोटे छोटे कार्य का जो समाकलन होगा, उसका जो योग होगा, वही वहां पर कुल कार्य होगा, इसलिए हम उसको समाकलन कर रहे हैं। तो ये डी डब्ल्यू का वैल्यू जो निकाला है वहां पर हम पुटअप कर देते हैं, तो ये हो जाएगा that equal integration of infinity to R minus one upon four pi epsilon naught Q upon x square into d x. ये हमने क्या किया, मान भर दिया उसका। अब इसका मान भरने के बाद हम इसका क्या कर देंगे, समाकलन। तो चलिए हम इसका समाकलन करें, तो देयरफॉर W equal to, अब ये एक्स स्क्वायर को छोड़ के बाकी कांस्टेंट बाहर कर लेते हैं, तो minus one upon four pi epsilon naught और ये हो जाएगा क्यू, और इंटीग्रेशन के अंदर हो जाएगा इन्फिनिटी टू आर, और ये एक्स में जो एक्स बटे में है उसको हम हर से अंश में ले जाते हैं, तो इसका पावर निगेटिव हो जाएगा, तो हो जाएगा x to the power minus two d x. अब यहाँ पर हम इसका समाकलन करेंगे। समाकलन करने के लिए हम यहाँ पर समाकलन का सूत्र यूज करेंगे। समाकलन का सूत्र आप लोग को याद होगा, integration of x to the power n d x. जितने भी स्टूडेंट का अवकलन समाकलन कमजोर है वो हमारे प्लेलिस्ट में जाके मूलभूत गणितीय अवधारणा का रिवीजन करें, क्योंकि physics समझने के लिए वो जरूरी है। physics का ईंधन है वो, physics का फ्यूल है, उसके बिना physics नहीं चलता। तो हमारे प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियो हैं बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का, वो आप सर्च करो और वहाँ से रिवीजन करो, और बनता है तो अच्छी बात है। तो इस सूत्र का हम यूज़ करेंगे जो बगल में मैंने लिख दिया, जिनको नहीं पता है उनके लिए वैसे तो पता होना चाहिए। तो यहाँ पर n का वैल्यू यहाँ पर माइनस टू है, तो इसके साथ में आप मैच कराओ फार्मूला, तो x to the power n plus one है वो माइनस टू प्लस वन हो जाएगा, और इस तरह से हम इसका समाकलन कर देंगे। तो क्या हो जाएगा देखो, that equal minus one upon four pi epsilon naught Q, और समाकलन होगा तो क्या हो जाएगा x to the power minus two plus one upon minus two plus one, और ये इन्फिनिटी टू आर, ऐसा हो जाएगा। दैट इक्वल आगे इसको हमको सॉल्व करें तो minus one upon four pi epsilon naught Q into, अब यहाँ पर हम देखें तो x का घात माइनस टू प्लस वन, मतलब कितना हो जाएगा x to the power minus one और बटे में minus one infinity to R. अब यहाँ पर देखो ये माइनस वन इस माइनस के साथ मल्टीप्लाई होके प्लस कर देगा और x का घात जो ऋण एक है वो बटे में चलाया जाएगा, तो क्या हो जाएगा वन अपॉन एक्स हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो आगे हम इसको लिखें तो that equal क्या हो जाएगा, that equal ये प्लस हो गया one upon four pi epsilon naught Q और ये हो गया वन अपॉन एक्स और लिमिट है इन्फिनिटी टू आर। अब यहाँ पर हम लिमिट पुट कर देंगे तो हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q, ये हो जाएगा upper limit minus lower limit, तो वन अपॉन आर और लोअर लिमिट है वन अपॉन इन्फिनिटी, ये होगा that equal ये हो गया one upon four pi epsilon naught और ये जीरो होता है तो जीरो हो गया तो one upon sorry Q upon R, ये हो जाएगा क्यू अपॉन आर। और अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य विभव कहलाता है। तो अब W को हम क्या लिख सकते हैं, V। ये है बिंदु आवेश के कारण विभव का फार्मूला। ओके, बिंदु आवेश कारण विभव का फार्मूला। तो ये हमने बिंदु आवेश कारण विभव के फार्मूला को डिराइव किया। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो एक बार बताइए। ये पीछे वाले स्लाइड का भी आप स्क्रीनशॉट ले लो, आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, एक रिवाइज करना। और हमारा नोट्स हमारे application में अवेलेबल है, इसका नोट्स application में अवेलेबल है, application से आप नोट्स ले सकते हो। ओरिजिन द लर्नर्स हब हमारा application है, आपको उसका कंप्लीट लिंक वगैरह हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पर दिया रहता है, वहाँ से आप ले लीजिए। ठीक है, या Telegram Channel से भी आप लिंक ले लीजिए, आपको सब मिल जाएगा। इस पर और डिस्कस करूंगा अभी मैं। सबसे पहले मैं आपको समझा दूं V को प्रभावित करने वाले कारक, V को प्रभावित करने वाले कारक। कई बार परीक्षा में यह भी पूछा जाता है कि विभव को प्रभावित करने वाले कारक लिखो, कि विभव को कौन कौन से कारक यहाँ पर प्रभावित करते हैं। देखो यहाँ पर one upon four pi epsilon naught लिखा हुआ है, लेकिन यदि हम इस फार्मूला को किसी माध्यम के लिए, माध्यम जिसका परावृतांक के है, तो उसके लिए यदि हम इस फार्मूला को लिखना चाहिए तो वायु और निर्वात के लिए है, तब वो फार्मूला हो जाता है V equal to one upon four pi epsilon naught into K का मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा और इंटू ये हो जाएगा Q upon are, इस प्रकार से Q upon are हो जाएगा। ओके, अब इसको प्रभावित करने वाले कारक हम लिखें तो सबसे पहला कारक जो इसको प्रभावित करता है, यहाँ पर आप देख रहे होंगे इस फार्मूला से कि सबसे पहला इसको प्रभावित करेगा कौन, Q, आवेश।
प्रभावित करने वाले कारक को लिखने के लिए क्या करना चाहिए अपने को, सूत्र को देखना चाहिए। सूत्र में जितनी भौतिक राशि दी हुई है वो उनको प्रभावित करेगा। जो जो भौतिक राशि अंश में है वो समानुपाती होगा और जो जो भौतिक राशि हर में है व्युत्क्रमानुपाती होगा, बस। तो पहला प्रभावित करने वाला कारक क्या है यहाँ पर देखो, ये है विभव समानुपाती होता है आवेश के। इसको आप शब्दों में भी एक्सप्लेन कर लेना कि आवेश का मान बढ़ाने पर, माने किसी विद्युत क्षेत्र में यदि आवेश का वैल्यू को बढ़ाया जाए तो विभव भी क्या होता है, बढ़ जाता है। तो आवेश की मात्रा बढ़ाने पर विभव का मान भी बढ़ता है, ये पहला है। दूसरा प्रभावित करने वाले कारक क्या है, V प्रोपोर्शनल टू, यहाँ पर देखो दूरी, तो दूरी यहाँ पर हर में है, दूरी यहाँ पर हर में है, तो दूरी के क्या हो जाएगा, व्युत्क्रमानुपाती। तो V inversely proportional of the distance, मतलब जैसे जैसे दूरी बढ़ते जाता है, मतलब जैसे जैसे हम आवेश से दूर जाते जाते हैं, विभव का मान क्या होते जाता है, कम होते जाता है। इस प्रकार से आवेश से दूर जाने पर विभव घटता है, ठीक है। और तीसरा प्रभावित करने वाला कारक जो सूत्र में आप देख रहे हो वो है V proportional to one upon K। ये नीचे जो लिखा हुआ हूँ, मतलब यदि हम कोई परावैद्युत पदार्थ ले आए या हम अपने आवेश को किसी परावैद्युत माध्यम में रख दें तब भी क्या होता है, विभव घटता है, ए सॉरी बढ़ता है। ये घटेगा तो ये बढ़ेगा, क्लियर। एक चौथा कारक है जो आपको सूत्र में दिखाई नहीं दे रहा है और वो बहुत महत्वपूर्ण है, और वो है अन्य चालक की उपस्थिति। तीसरे को मैं अलग कलर से हाईलाइट करके लिख रहा हूं, चौथा सॉरी चौथे को, वो है अन्य चालक की उपस्थिति। अन्य चालक की उपस्थिति, चलिए इसको आप लोग बताइए तो क्या होगा, अन्य चालक की उपस्थिति से कहने का मतलब जो हमारा विद्युत क्षेत्र हमने निर्मित करके रखा है, जो विद्युत क्षेत्र हमने निर्मित किया है, जो विद्युत क्षेत्र हम बनाए हैं, उस विद्युत क्षेत्र में यदि हम कोई और चालक को ले आते हैं, किसी और कंडक्टर प्लेट को ले आते हैं, तब क्या प्रभाव पड़ेगा विभव पर। अन्य चालक की उपस्थिति से भी घटता है। क्यों घटता है? अन्य चालक की उपस्थिति से भी घटने का कारण क्या है? जैसे हम अन्य चालक लाएंगे तो प्रेरण के कारण उस चालक पर आवेश उत्पन्न हो जाएगा, और जब कोई आवेश किसी दूसरे पिंड पर आवेश उत्पन्न करेगा तो उसका आवेश का मान घटेगा, और जब आवेश का मान घटेगा तो विभव भी घट जाएगा। इस प्रकार से अन्य चालक की उपस्थिति में विभव का मान क्या होता है, घटता है। क्लियर। अक्षीय स्थिति में विभव की गणना। देखो ये टॉपिक एक तरह से आप लोग का रिवीजन टॉपिक है। क्यों रिवीजन टॉपिक है? क्योंकि हमने अक्षीय स्थिति पर और गणना कर लिया है, लेकिन किसका किया है? विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का। तो अक्षीय स्थिति पर हम लोग विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना किए हैं।
तो दोनों का कॉन्सेप्ट तो सेम है। अक्षीय स्थिति आपको पता है क्या होता है, अक्षीय स्थिति में बिंदु कहाँ पर होता है, ये सब आपको पता है, ठीक है। थीनाम के क्या लिखा है केलिया, वाह, अरे आपको बहुत कठिन नाम है, इसीलिए आप बोल रहे हो सर मेरा नाम ले लीजिए। <laughs> इसीलिए आप बोल रहे हो कि सर मेरा नाम ले लीजिए, क्योंकि आपको पता है कि सर को इसको पढ़ने में बड़ी परेशानी होगी, ठीक है। सरल नाम रखो तो बहुत आसानी से लेंगे। हाँ चलिए आ जाइए फटाफट। अक्षीय स्थिति में विभव की गणना करना है, तो सबसे पहले क्या करें, हम अक्षीय स्थिति का सिचुएशन बना लेते हैं। ये होता है अक्षीय स्थिति। मान लो यहां पर एक पॉइंट हमने सपोज किया, यहां पर दूसरा पॉइंट सपोज किया, और यहां पर वो पॉइंट है जहां पर हमको क्या करना है, विभव ज्ञात करना है, ठीक है। मान लो यहां पर माइनस क्यू आवेश है, यहां पर ध्यान रखना आप किसी को भी प्लस और किसी को भी माइनस आप लिख सकते हो, ठीक है, उसमें कोई कंडीशन नहीं है। तो सपोज ये माइनस क्यू आवेश है, ये प्लस क्यू आवेश है, ये सपोज ए पॉइंट है, ये सपोज बी पॉइंट है, या इसको ए इसको बी लिख सकते हैं। दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो दोनों के बीच का डिस्टेंस अपन सपोज कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, दोनों के बीच का डिस्टेंस, और इसके बाद इसके मिड पॉइंट से, मिड पॉइंट से किसका डिस्टेंस, जिस बिंदु पर हमको विभव ज्ञात करना है उसका डिस्टेंस, सब पता है आप लोग को। ये बिंदु P है और यहाँ से यहाँ तक के डिस्टेंस को हमने सपोज R सपोज कर लिया, और दोनों आवेशों के बीच की दूरी को हमने सपोज टू ए सपोज कर लिया। ये इसका मिड पॉइंट है। क्लियर? तो अक्षीय स्थिति का मतलब क्या होता है? अक्षीय स्थिति का मतलब होता है कि यदि बिंदु दोनों आवेशों के मिलाने वाली रेखा के किसी बिंदु पर हो तब हम उसे क्या कहते हैं, अक्षीय स्थिति कहते हैं। क्लियर? तो यहाँ पर अक्षीय स्थिति पर हमको विभव का गणना करना है। जिस प्रकार विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का गणना किया, एग्जैक्ट वैसी यहाँ पर भी हमको करना है। चलिए, तो ये आसान है, खैर उससे बहुत ज़्यादा आसान है ये, क्योंकि इसमें फार्मूला सरल होता है। तो सबसे पहले हम निकाल लें we one और we to, ठीक है। वी वन we to निकाल लें तो मान लो we one क्या है, प्लस क्यू आवेश के कारण है, ठीक है, इसके कारण गणना प्लस क्यू आवेश के कारण विभव, प्लस क्यू कारण आवेश के कारण विभव कितना हो जाएगा, इसको हमने we one कह दिया, तो फार्मूला होता है one upon four pi epsilon naught Q upon D. तो Q अपान D, तो Q क्या है यहाँ पर, ये है, और अपान D, तो इनके बीच की दूरी, इसके बीच की दूरी ये हो जाएगा, इसको हम क्या कहेंगे, ए पी, ए पी, और यहाँ पर स्क्वायर नहीं होता क्योंकि Q अपान D इसका फार्मूला होता है, ठीक है, तो यहाँ पर स्क्वायर नहीं होता है। एक मिनट, हाँ अब पढ़ाना स्टार्ट कर दिया भाई, अब आप नाम पते के चक्कर में मत रहो। V one equal to one upon four pi epsilon naught Q upon A P distance क्या होगा, चित्र में देखो ये है ए पी, तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस क्या है, आर है, और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस क्या है, ए है, या एल भी सपोज कर सकते हैं, ए भी सपोज कर सकते हैं, ठीक है, जो भी अपन सपोज कर सकते हैं, ए एल और ए में कोई डिफरेंस नहीं है। तो क्या हो जाएगा फिर, ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, R minus A, R minus A, R minus A होगा। ये हो गया रिलेशन नंबर फर्स्ट। अब प्लस क्यू आवेश के कारण विभव हो गया, तो माइनस क्यू आवेश के कारण, माइनस क्यू आवेश के कारण विभव, माइनस क्यू आवेश के कारण विभव क्या होगा, उसको मान लो हम we to suppose कर लिए, तो we two equal to हो जाएगा one upon four pi epsilon naught और क्यू अपान ये डिस्टेंस कहाँ से कहाँ तक है, ये माइनस क्यू आवेश के कारण माइनस क्यू से यहाँ तक, तो इसका डिस्टेंस क्या है, पी बी, इस पी बी स्क्वायर नहीं ना, पी बी या बी पी, ये हो गया। इसके भी वैल्यू को हम पुटअप कर देंगे तो क्या हो जाएगा, that implies V two equal, अच्छा यहाँ पर ध्यान रखना माइनस आवेश को चिन्ह सहित भरेंगे तो माइनस क्यू भरेंगे, तो ये हो जाएगा, सामने माइनस कर दिया, minus one upon four pi epsilon naught, one upon four pi epsilon naught और क्यू अपान इनके बीच का डिस्टेंस आर प्लस ए हो जाएगा। ये हो गया R plus A, relation number two. अब हमको निकालना है क्या, कुल विभव। अब हमको यहाँ पर कुल विभव निकालना है, तो क्या हो जाएगा, देयरफॉर कुल विभव V equal V one plus V two. कुल विभव निकालने के लिए हम क्या करेंगे, दोनों विभव को ऐड करेंगे, तो that equal पहला we one हमने क्या निकाला है, one upon four pi epsilon naught Q upon R minus A, R minus A है। दूसरा विभव है माइनस One upon four pi epsilon naught Q upon R plus A, ये हमने निकाला है यहाँ पर। तो कुल विभव निकालने के लिए दोनों को जोड़ देंगे। इसका कॉन्सेप्ट आसान है और बहुत आसानी से इसको कैलकुलेट किया जा सकता है, ठीक है, इसमें कुछ नहीं रखा हुआ है। दैट इक्वल, अब हम क्या करें, टोटल इसमें से हम कांस्टेंट कर लें, कॉमन कर लें, तो one upon four pi epsilon naught Q upon R, sorry Q बस कॉमन निकलेगा, तो क्यू को कॉमन कर लिए तो अंदर यहाँ से क्या बचेगा, one upon R minus A और minus one upon R plus A, ये हमारा कॉमन निकल जाएगा, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, लघुत्तम लेके, एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे और एलसीएम लेके सॉल्व लेके सिंप्लीफाई करेंगे। चूंकि इसको एक बार आप लोग पढ़ चुके हो, इस कारण से बहुत आसान है और मैं समझता हूँ अभी आपका हंड्रेड परसेंट तैयार हो जाएगा ये। That implies V equal one upon four pi epsilon naught Q और ब्रैकेट के अंदर इन दोनों का लघुत्तम निकालेंगे तो दोनों का लघुत्तम दोनों के गुणनफल के बराबर होगा। एक बार तो मैं कंप्लीट लिख देता हूं उसको, तो r minus A, r minus A और इंटू आर प्लस ए ये होगा। और यहाँ पर देखो आर प्लस ए यहाँ पर मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये हो जाएगा आर प्लस ए और माइनस ये हो जाएगा r minus A, r minus A, इस तरह से। That implies V equal one upon four pi epsilon naught Q. अब यहाँ पर देखो ये जब ब्रैकेट ओपन करेंगे तो minus R minus R plus R के साथ कैंसिल हो जाएगा और माइनस इंटू माइनस प्लस होगा और ए प्लस ए एड होके टू ए हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से क्या हो गया ये टू ए और अपान ये दोनों मल्टीप्लाई होंगे तो A minus B A plus B, A minus B और ए प्लस बी का मल्टीप्लीकेशन दोनों का होल स्क्वायर हो जाएगा, ए सॉरी अलग अलग square, R square minus A square. That implies अब देखो v इक्वल टू यहाँ पर टू क्यू ए, तो one upon four pi epsilon naught two Q A को हम लिख सकते हैं पी, ठीक है। विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, टू क्यू ए विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण होता है, सब पीछे आप पढ़ चुके हो, तो पी हो जाएगा और upon R square minus A square. ये होता है अक्षीय स्थिति में विभव, अक्षीय स्थिति में विभव की गणना। तो ये आप स्क्रीनशॉट ले लो या इसको लिख लो। तो क्लियर सबको?
विकेश माइनस क्यों लिया? ये माइनस चार्ज है और जब हम विभव की गणना करते हैं, देखो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता में आकर्षण और प्रतिकर्षण के हिसाब से हम उसको लेते हैं कि वह आकर्षित कर रहा है कि प्रतिकर्षित कर रहा है। इसलिए परिणामी निकालने के लिए, क्योंकि वो बल है वो सदिश राशि है और विभव क्या है, अदिश राशि है, इसलिए यहाँ पर आवेश को हम उसके चिन्ह सहित लेंगे। तो प्लस को प्लस लिया, माइनस को माइनस लिया, क्योंकि विभव एक अदिश राशि है और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या है, एक सदिश राशि है। ओके, कौन पूछा था? विवेक। अच्छा विवेक पूछा था क्या? मैं विकेश पढ़ दिया। ठीक है विवेक, आ गया समझ में? हाँ विभव मात्रक तो वोल्ट होगा, यहां तो मैंने मात्रक नहीं लिखा है ना, लिख लो वोल्ट लिख लो। <laughs> क्लियर है? ठीक, आसान सा टॉपिक है बहुत ये। ओके चलिए अब हम पढ़ते हैं दूसरा, निरक्षीय स्थिति। निरक्षीय स्थिति, इक्वेटोरियल पोजीशन। हाँ तो इक्वेटोरियल पोजीशन में, ठीक है, इक्वेटोरियल पोजीशन में हम क्या करेंगे, उसको निरक्षीय स्थिति में लेंगे। ठीक है, उसको हम निरक्षीय स्थिति में लेंगे। तो फिगर बनाए फिर इसका, दो आवेश है ये, दो आवेश का हम निरक्षीय स्थिति में पोजीशन बनाते हैं। ये, ये मान लो यहाँ पर एक एक आवेश को हम यहाँ पर शो कर दें, तो मान लो यहाँ पर माइनस क्यू आवेश है और यहाँ पर प्लस क्यू आवेश है। ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, जिस पर विभव ज्ञात करना है परिणामी, वो बिंदु पी है। दोनों के बीच का डिस्टेंस वही, दोनों के बीच का डिस्टेंस टू ए, ये हमने ले लिया। और यहाँ पर देखो इसके कारण विभव मान लो हमने वी वन ले लिया, इसके कारण विभव वी वन. अब इसमें दिशा विशा नहीं बताना है क्योंकि ये अदिश राशि है, बस, और कोई कैलकुलेशन है नहीं इसमें, बस इतना डिस्टेंस अपन ले लेंगे और इसके बीच का जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो हम ले लेते हैं आर।
ये डिस्टेंस मान लो क्या है, आर है। तो इस पर जब हम विभव निकालेंगे, सबसे पहले प्लस क्यू आवेश के कारण विभव गणना में सबसे पहले क्या करें, प्लस क्यू आवेश के कारण, वैसे जैसे अभी किए, प्लस क्यू आवेश के कारण विभव, तो प्लस क्यू कारण आवेश के कारण विभव को हमने we one कह दिया, तो V one equal to one upon four pi epsilon naught Q upon, अब डिस्टेंस कितना है देखो, इसका यहाँ से डिस्टेंस ये ए पी, तो ये क्या हो जाएगा ए पी, ये रहने दो अभी इसको ऐसी। उसके बाद माइनस क्यू आवेश के कारण, माइनस क्यू आवेश के कारण विभव, तो माइनस क्यू आवेश के कारण विभव को हमने we to ले लिया, equal to one upon four pi epsilon naught minus Q चिन्ह सहित भरेंगे और अपान ये डिस्टेंस क्या है पी बी, तो ये हो जाएगा बी पी या पी बी लिख सकते हो ये। अब यहाँ पर देखो एक बहुत महत्वपूर्ण बात यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, वो ये है कि दोनों आपस में बराबर हैं। कौन से, ए पी और बी पी, ये दोनों आपस में बराबर हैं। दोनों आपस में बराबर होने के कारण कुल विभव जब हम निकालेंगे, या एक काम करता हूं इसको मैं बाद में लिखूंगा, पहले निकाल लेता हूं कुल विभव, तो ज़्यादा अच्छा एक्सप्लेन होगा। कुल विभव V बराबर V one plus V two, ये कुल विभव हो जाएगा V बराबर V one plus V two. अब जब कुल विभव हम निकालेंगे V one plus V two, तो उस कंडीशन में दोनों के मान को हम भर देते हैं, तो देयरफॉर V equal, बहुत ही आसान टॉपिक है भाई, इसको तो कभी-कभी मैं बोलता हूँ स्टूडेंट अपने से कर लो, लेकिन चलो बता दिए अपन। तो Q अपान, इसका तीसरा पोजीशन बस थोड़ा कठिन है, Q upon A P, Q upon A P और ये माइनस है one upon four pi epsilon naught और Q अपान बी पी। अब यहाँ पर बताओ आप, क्या बताओ कि ए पी जो है वह बी पी के बराबर है। कहाँ से, फिगर से देखो, जितने डिस्टेंस में ये होता है उतने डिस्टेंस में ये होता है, क्योंकि निरक्षीय स्थिति पर ये दूरी कॉमन है तो ये इसके बराबर है, इसके बराबर है, कॉमन है तो ये दूरी भी इसके बराबर होगा। क्लियर? और ये साठ साठ अंश का कोण होगा, समबाहु त्रिभुज है ये।
तो ये जो पी बी है वो पी ए के बराबर है। अब यहाँ पर आप देखो कि जब ये जो ए पी है वह बी पी के बराबर है, बाकी तो बराबर है ही है, तो दोनों आपस में कट जाएंगे, तो therefore V equal to zero आएगा। यह एक बहुत महत्वपूर्ण बात है क्या कि निरक्षीय स्थिति में परिणामी विभव शून्य होता है। विद्युत द्विध्रुव के कारण निरक्षीय स्थिति पर विभव हमेशा शून्य होता है। कभी-कभी हम लोग उसको सीधा-सीधा याद करके रखते हैं, कभी-कभी का हमेशा याद करके रखते हैं, लेकिन एग्जाम में पूछ देगा और तो एक लाइन में आप शून्य होता है लिख के आओगे तब तो आपको एक नंबर मिलेगा, वो भी दे दे तो। तो ये पूरा हमको शो करना पड़ता है, ये हमको यहाँ पर शो करना पड़ता है, अदरवाइज इस टॉपिक में कुछ भी नहीं रखा हुआ है। ठीक है, ये टॉपिक बहुत ही आसान है। विभव तो दूरी पर निर्भर करता है रामकृष्ण, विभव दूरी पर निर्भर करता है, कैसे नहीं करेगा दूरी पर विभव? मैं आपको कल के क्लास में पढ़ाया था विभव को प्रभावित करने वाले कारक, तो विभव के प्रभावित करने वाले कारक में मैंने आपको एक पॉइंट बताया था कि वह दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है, मतलब जैसे जैसे दूरी बढ़ते जाता है विभव का मान कम होते जाता है। ओके, इसके बाद जो हम इसका तीसरा कंडीशन पढ़ने वाले हैं, यह तीसरा कंडीशन डिफिकल्ट है, थोड़ा डिफिकल्ट है कह सकते हो। ठीक है, तो उसके फिगर को थोड़ा ध्यान से समझना। चलूं आगे फिर। ओके, अब देखो आपको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का याद होगा कि वहां पर हमने अक्षीय स्थिति निकाला था, फिर निरक्षीय स्थिति निकाला था, उसके बाद हमने एनी पोजीशन निकाला था, मतलब ना तो अक्षीय में ना तो निरक्षीय में, इन दोनों को छोड़ के कहीं और। तो यहाँ पर विभव भी हम किसी और पोजीशन पर निकालते हैं, ये हमारा तीसरा कैलकुलेशन है। तो इस प्रकार से हम विभव के भी तीन पोजीशन का कैलकुलेशन करते हैं, जिस प्रकार से हमने विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का किया था। तो ये है हमारा तीसरा टॉपिक, किसी भी बिंदु पर विभव। तो एनी पोजीशन में सबसे पहले आप प्रॉपर फिगर बना लो, तभी आपको समझ में आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। तो आप लोग चलिए मेरे साथ साथ आप लोग अपने नोटबुक पर फिगर बनाइए। ये आवेश का स्थिति है, क्योंकि सब कुछ इसके फिगर पर बेस्ड है, तो मैं चाहता हूं कि आप लोग मेरे साथ साथ फिगर बनाओ। ये दो ब्लू पॉइंट से मैंने आवेश का पोजीशन शो किया है, एक माइनस क्यू आवेश है, एक प्लस क्यू आवेश है। नाम बाद में लिखेंगे नहीं तो लाइन से वो क्रॉस होते जाता है, लाइन से क्रॉस होते जाता है तो फिर अच्छा नहीं लगता है। एनी पोजीशन मान लो यहाँ पर है और उसके लिए मैंने पहले से एक लाइन ड्रा कर दिया, ये एनी पोजीशन है, इस बिंदु पर बाद दोनों को हमने मिला दिया।
ये दूरी को बताने के लिए हमने मिला दिया इस तरह से। क्लियर? आगे बात समझ में यहां तक? यहां पर माइनस क्यू आवेश है मान लो, और यहां पर मान लो प्लस क्यू आवेश है, और ये कोई पॉइंट है P, यहीं पर हमको विभव की गणना करना है। ये P पॉइंट पर हमको विभव का गणना करना है। क्लियर? अब हम क्या करें, इसके लिए हमको यहां से यहां तक का टोटल डिस्टेंस टू ए है, तो ये जो हाफ डिस्टेंस होगा ये ए होगा, यह भी ए होगा। ये एनी पोजीशन मान लो एक्स एक्सिस के साथ में ये थीटा कोण बनाता है, इसको हमने क्या ले लिया, थीटा ले लिया। अब हम यहां से इस डिस्टेंस को लेने के लिए सपोज ये जो पॉइंट है ये पॉइंट ओ है और ओ से पी के बीच का डिस्टेंस क्या है, आर है। इस तरह से हमने क्या ले लिया, वहां पर आर डिस्टेंस ले लिया। अब हम यहाँ पर एक कंस्ट्रक्शन करते हैं, इस कंस्ट्रक्शन को आप ध्यान रखना, यह रचना बहुत जरूरी है यहाँ पर। और वो रचना हमारा क्या है, ये मैं इसको हाईलाइट करके आपको बता रहा हूँ, कलर चेंज करके उसको हाईलाइट, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट वही है। हमने क्या किया, इस पॉइंट से इस पर एक परपेंडिकुलर ड्रा किया और इस पॉइंट से इस पर परपेंडिकुलर ड्रा किया, क्योंकि हमको लंबवत दूरी चाहिए, तो लंबवत दूरी के लिए हमने क्या किया, दोनों यहाँ पर परपेंडिकुलर ड्रा किया। पॉइंट्स का नाम मैंने यहाँ पर नहीं लिखा है, इसको लिख देता हूँ। मान लो ये वाला जो पॉइंट है वो हमारा बी पॉइंट है और ये वाला जो हमारा पॉइंट है वो सपोज ए पॉइंट है। और ये जो परपेंडिकुलर ड्रा किया है उसका भी नाम हम लिख देते हैं। ए से यहाँ पर ड्रा किया, मान लो वो ए एम है, और बी से यहाँ पर हमने परपेंडिकुलर ड्रा किया, ए एन है। तो फिगर यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है, ये आप ड्रा करो, इसके बाद हम कैलकुलेशन शुरू करेंगे। अच्छा, यहाँ पर देखो ये कोण जब थीटा है, ये कोण जब थीटा है तो इसका सामने वाला कोण सम्मुख कोण होता है, ये भी थीटा होगा, क्योंकि हमको ये दोनों त्रिभुज में जरूरत है अभी इसकी, इसलिए हमने उसको दोनों को थीटा लिया है। तो फिगर ड्रा करिए सबसे पहले, तभी आपको कैलकुलेशन समझ में आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। यहां पर हमको सबसे पहले ये जो ओ एम डिस्टेंस है, सुनना ध्यान से, चित्र बनने के बाद ये ओ एम जो डिस्टेंस है और यहाँ पर ओ एन डिस्टेंस है, ये दोनों डिस्टेंस को हमको निकाल के रखना है, क्योंकि इसका आगे हमको कैलकुलेशन में जरूरत पड़ेगा, इसलिए सबसे पहले हमको उसका दूरी निकाल के रखना है। तो स्टेप बाय स्टेप मैं एक एक करके धीरे धीरे आपको बता रहा हूँ, आराम से, बहुत आराम से बता रहा हूँ, क्योंकि इसको मैं थोड़ा फास्ट बता दूं तो समझ में नहीं आएगा। तो हमारे पास एक समकोण त्रिभुज है, देखो ओ ए एम, ठीक है। तो समकोण त्रिभुज ओ ए एम में समकोण त्रिभुज ओ ए एम में, इसमें हम क्या कर रहे हैं, हमको ओ एम निकालना है और ओ ए अपने को पता है, तो O M upon O A, O M upon O A equal to क्या होगा, देखो जो थीटा का सामने वाला होता है, जो थीटा का सामने वाला होता है लंब होता है, मतलब ए एम यहाँ पर लंब है और हमने निकाला है ओ एम, मतलब क्या है ये आधार है और ये क्या है कर्ण है, तो आधार बटे कर्ण क्या होगा, कास थीटा होगा, आधार बटे कर्ण कास थीटा होगा। और इस प्रकार से ओ एम का जो वैल्यू होगा वह क्या होगा, ओ ए कास थीटा। और इसको हम क्या लिख सकते हैं, ओ से लेके ए तक के बीच की दूरी क्या है, ए है, ये ऊपर लिखा हुआ है हमने, ये क्या है ए, तो क्या हो जाएगा ए इंटू कास थीटा। तो ये हम ओ एम का वैल्यू निकाल लिए। उसी प्रकार से ये जो त्रिभुज आप देख रहे हो उसमें ओ एन का वैल्यू निकालेंगे, क्योंकि हमको इस दूरी का आगे जरूरत है। तो अब हम ले लेते हैं क्या, समकोण त्रिभुज क्या ले लेते हैं, O B N, O B N में, और इसमें हमको क्या निकालना है, ओ एन निकालना है। तो ओ एन को अंश में रखो और हर में भाग दो किसका, जो ज्ञात है, क्या ज्ञात है, ओ बी। तो ओ बी यहाँ पर ज्ञात है, तो दैट इक्वल, अब देखो ये थीटा का मतलब ये भी क्या हो गया, कास थीटा हो गया। इस तरह से ओ एन बराबर हो जाएगा ओ बी कास थीटा, या इसी को हम क्या लिख सकते हैं, ओ एन इक्वल, अब देखो ओ बी क्या है, ओ से बी भी ए है, तो ओ एन भी निकल गया ए कास थीटा। तो दोनों का वैल्यू हमने A cos theta A cos theta निकाल लिया, ओ एम भी ए कास थीटा और ओ एन भी ए कास थीटा, ठीक है। तो दोनों का वैल्यू यहाँ पर इसको मैं थोड़ा हाईलाइट कर देता हूँ ताकि आपको पता रहे, ये महत्वपूर्ण वैल्यू है, ये ये वैल्यू और ये वैल्यू। इसका मतलब ये भी हो गया कि ये जो ओ एम है वो ओ एन के बराबर है, ये जो ओ एम है ओ एन के बराबर है। और यहाँ पर क्या है, थीटा इतना छोटा डिस्टेंस होता है कि उसको हम नेग्लिजिबल मान के सक-, चल सकते हैं, ठीक है। आगे मैं उसको बताता हूँ। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम किसी को, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम किसी को? इसके बाद बारी बारी हम क्या करेंगे, प्लस क्यू आवेश के कारण और माइनस क्यू आवेश के कारण विभव की गणना करेंगे, ठीक है। एक ए पी डिस्टेंस है, पी बी डिस्टेंस है, नो प्रॉब्लम।
शुभम, कौन सा ट्राइंगल है? मतलब ये कोई पर्टिकुलर ट्राइंगल नहीं है, ये समकोण त्रिभुज है, ये भी समकोण त्रिभुज है और ये भी समकोण त्रिभुज है। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पर लंब डाला है। जब भी हम किसी त्रिभुज पर लंब डालते हैं तो ऑटोमेटिकली वो समकोण त्रिभुज बन जाता है, क्योंकि एक भुजा जैसे जैसे एक भुजा किसी दूसरे भुजा पर 90 डिग्री हुआ तो समकोण त्रिभुज का निर्माण हो जाता है। चलिए अब हम निकालें प्लस क्यू आवेश के कारण विभव। अब हमारा गणना स्टार्ट होता है कहां से? प्लस क्यू आवेश के कारण। प्लस क्यू आवेश के कारण, देखो एक चीज आप हमेशा ध्यान रखना, फिगर को साफ सुथरा बनाना। यदि बोर्ड एग्जाम में आपको अच्छा नंबर लाना है तो फिगर साफ सुथरा बनाना। V one equal one upon four pi epsilon naught, और ये क्यू है, और डिस्टेंस क्या है देखो चित्र में देखो, प्लस क्यू के कारण ये जो डिस्टेंस है वह क्या है, ए पी या P A, P A that equal, अब इसको ध्यान रखना, one upon four pi epsilon naught Q upon, यहां पर देखो ये जो पी ए डिस्टेंस है, ये जो पी ए डिस्टेंस है वह लगभग लगभग किसके बराबर है, पी एम के बराबर है, क्योंकि मैंने बताया कि ये जो डिस्टेंस है वह नेग्लिजिबल डिस्टेंस है, ये नेग्लिजिबल डिस्टेंस, तो ये जो डिस्टेंस है पी एम के बराबर है। तो यहां पर हम इसको क्या लिख सकते हैं, पी ए को हम लिख सकते हैं P M that equal one upon four pi epsilon naught Q upon, और पी एम को यहां से क्या लिख सकते हैं, ध्यान देना, ये जो पी एम है वो हो जाएगा P M sorry O P या P O minus M O. ध्यान से देखो, पी एम बराबर हो जाएगा P O minus M O, ठीक है, P O minus M O या O M, O M, P M minus O M, नहीं सॉरी ओ पी लिख देता हूं, O P minus O M, O P minus O M, O P minus O M, ये हो जाएगा that equal one upon four pi epsilon naught Q upon, ये ओ पी क्या है चित्र से देखो, ओ पी, ओ से लेके पी तक के डिस्टेंस को हमने क्या सपोज किया है, आर, क्योंकि वही दूरी पर हमको विभव ज्ञात करना है, तो उसका वैल्यू कितना हो जाएगा, आर हो जाएगा। तो ये वैल्यू हमने पुटअप कर दिया आर, और माइनस ओ एम इसीलिए निकाल के रखा है, O M A cos theta, तो हो जाएगा R minus A cos theta. ये हमने निकाल लिया प्लस क्यू आवेश के कारण विभव। इसी के सिमिलर साइड में निकालते हैं माइनस क्यू आवेश के कारण विभव।
एनी प्रॉब्लम यहां तक? यहां तक कोई प्रॉब्लम किसी को? माइनस क्यू आवेश के कारण विभव, माइनस क्यू आवेश के कारण विभव को हम मान लो ले लेते हैं we to, तो we two equal to हो जाएगा one upon four pi epsilon naught, और ये वन अप सॉरी माइनस क्यू, इसको माइनस लिखेंगे तो माइनस क्यू अपान, यहाँ पर डिस्टेंस देखो क्या है चित्र में, अब डिस्टेंस है पी बी, अब डिस्टेंस है पी बी, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा ये P B that equal, minus को सामने लिख देता हूँ तो minus one upon four pi epsilon naught, ये हो जाएगा क्यू अपान पी बी। तो पी बी को हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर देखो पी बी, तो पी बी को जैसे हमने यहाँ पर इसको इसके लगभग बराबर लिया तो उसको हम लिख सकते हैं किसके बराबर, पी एन के बराबर। तो पी बी क्या होगा, पी एन के बराबर होगा, ठीक है। तो वहां पर हम पी एन के बराबर लिख लें उसको, तो हो जाएगा P N that equal minus one upon four pi epsilon naught Q upon, अब पी एन क्या है फिगर से देखो, ये जो पी से एन तक का डिस्टेंस है इसको हम लिख सकते हैं O P plus O N, O P plus O N, तो टोटल दूरी हो जाएगा O P plus O N, O P plus O N. अब मान भरो इसका, that equal to minus one upon four pi epsilon naught Q upon O P क्या है देखो आर है, ओ से लेके पी तक ये आर है, और ओ एन हमने निकाला है ए कास थीटा, तो R minus A cos theta, ये सॉरी आर प्लस होगा, R plus A cos theta, ये हो गया। तो हमने यहाँ से we one निकाला है और यहाँ से we to निकाला है। देखो लेफ्ट साइड में हमने we one निकाला है और राइट साइड में हमने we to निकाला है। अब हमको निकालना है परिणामी विभव, तो परिणामी विभव निकालने के लिए हम क्या करेंगे, दोनों को जोड़ देंगे, ठीक है। परिणामी विभव निकालने के लिए हम दोनों को जोड़ेंगे। ये बड़ा टॉपिक है, ध्यान से समझो। तो इसलिए परिणामी विभव या क्या कह सकते हैं कुल विभव, तो इसलिए कुल विभव V बराबर V1 plus V two that equal. अब V1 का वैल्यू क्या है देखो यहां से one upon four pi epsilon Q upon R minus A cos theta, one upon four pi epsilon naught Q upon R plus sorry R minus ना, ये माइनस है, R minus A cos theta और ये माइनस है V two, one upon four pi epsilon naught Q upon R plus A cos theta, R plus A cos theta, ये होगा। दोनों में जो उभयनिष्ठ है कॉमन है उसको बाहर कर लो, हो जाएगा one upon four pi epsilon naught, Q common है तो यहाँ से हो जाएगा one upon R minus A cos theta और ये माइनस हो जाएगा one upon R plus A cos theta, ये होगा। That equal one upon four pi epsilon naught, अब यहाँ से क्यू अपान ना इंटू क्यू, ये क्यू है। अब दोनों का एलसीएम निकालेंगे तो दोनों का एलसीएम क्या होगा, दोनों के गुणनफल के बराबर होगा। जैसे अभी हमने सॉल्व किया है तो दोनों का गुणनफल हो जाएगा r minus A cos theta और into r plus A cos theta, ये होगा। अब देखो ये यहाँ वन के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो हो गया r plus A cos theta और माइनस इसका इसके साथ, तो दोनों को चिन्ह बदल जाएगा, minus r plus A cos theta, मैंने दोनों को चिन्ह को एक साथ बदल दिया। अब इसको हम सरल करेंगे, सरल करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो ए कास थीटा आर आर कट जाएगा तो ए कास थीटा बचेगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, तो v equal one upon four pi epsilon naught into Q into A cos theta, A cos theta दोनों ऐड होके टू ए कास थीटा होगा। और नीचे में देखो ये r minus A cos theta, r plus A cos theta दोनों मल्टीप्लाई होके क्या हो जाएंगे, r square minus A square cos square theta, ये होगा। That implies v equal one upon four pi epsilon naught two Q A, ये हो जाएगा p और into cos theta, p into cos theta और upon r square minus A square cos square theta, ये हो जाएगा। और ये इसका फाइनल इक्वेशन है। तो मज़ेदार कैलकुलेशन है, मज़ा आ गया कैलकुलेशन में, ठीक है। समझ में आया कैलकुलेशन कि नहीं आया? आ गया। अब यहाँ पर हम एक छोटा सा कंडीशन अप्लाई कर लें जो पहले आपको बताए थे क्या, कि यदि ये जो ए का वैल्यू है ये आर से बहुत छोटा हो तो हम ये पूरे टर्म्स को नेग्लिजिबल मान सकते हैं और तब विभव v इक्वल टू हो जाएगा one upon four pi epsilon naught P cos theta और अपान ये तो जीरो हो गया तो आर स्क्वायर, ये हो जाएगा उसका फार्मूला।
तो ये हमारा कंप्लीट हो गया। आज हमारा टॉपिक विभव का जो टॉपिक है वो कंप्लीट हो गया। हमको थोड़ा समविभव पृष्ठ वगैरह आगे पढ़ना है और उसके बाद ही हमको धारिता शुरुआत करना है, ठीक है। तो नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा होगा वो हम कैपेसिटर से स्टार्ट करेंगे। अच्छा एक मिनट, समविभव पृष्ठ भी आज के टॉपिक में पढ़ा देते हैं, ठीक है। तो विभव वाला पार्ट कंप्लीट ही हो जाएगा। application में नोट्स मिल रहे हैं भाई, कैसे नहीं मिलेंगे। चलिए नेक्स्ट टॉपिक हम पढ़ते हैं समविभव पृष्ठ। इंग्लिश में बोलते हैं इक्विपोटेंशियल सरफेस। इक्विपोटेंशियल सरफेस। अब समविभव पृष्ठ या इक्विपोटेंशियल सरफेस क्या है, ऐप में मिलेगा। जिनको application में नहीं मिल रहा है तो application अनइंस्टॉल करके इंस्टॉल करो, और ध्यान रखना application को रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स के नाम से करो, नॉट पेरेंट्स। यदि आप पेरेंट्स के नाम से करोगे तो उसमें स्टडी मटेरियल नहीं ओपन होगा। उसमें दो ऑप्शन आता है कि किसके नाम से रजिस्टर्ड करना है। तो कई बार स्टूडेंट क्या करते हैं, उसमें पेरेंट्स का कर, कर देते हैं तो उसमें नहीं निकलेगा। तो ऐसा कुछ फॉल्ट रहता है आप लोग के उसमें, जिसके कारण पीडीएफ आपको नहीं मिलता है। बाकी लोग को मिलता है तो क्यों नहीं मिलेगा भाई, मिलेगा, सबको मिलेगा। समविभव पृष्ठ ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत छोटा सा है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हम इसके साथ आज पढ़ा देते हैं। ये बोर्ड एग्जाम में दो नंबर का या तीन नंबर का, टू मार्क्स या थ्री मार्क्स का पूछा जाता है और क्वेश्चन में सीधा सीधा पूछता है समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं, गुण लिखो। क्वेश्चन क्या पूछता है, समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं, गुण लिखो। मतलब क्या है, परिभाषा लिखना है और उसकी कुछ प्रॉपर्टीज लिखना है। तो समविभव पृष्ठ नाम से स्पष्ट है, ऐसा पृष्ठ जिसके प्रत्येक बिंदु पर विभव समान हो। ऐसा पृष्ठ जिसके प्रत्येक बिंदु पर विभव समान हो उसे हम क्या कहते हैं, समविभव पृष्ठ कहते हैं, ठीक है। चलिए समझ लीजिए उसको, समविभव पृष्ठ होता क्या है। तो यहाँ पर हम एक पृष्ठ सपोज कर लेते हैं, मान लो एक कोई पृष्ठ है, तो समविभव पृष्ठ का सब इसकी जो विशेषता है एक एक करके इसके गुण पर हम डिस्कस करते हैं। समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं, इसके गुण लिखो या इसकी विशेषताएं लिखो। तो पहला प्रॉपर्टी यह है कि समविभव पृष्ठ से निकलने वाली जितनी विद्युत बल रेखाएं होती हैं वो इस तरह से पृष्ठ पर लंबवत होती हैं। ये सभी क्या होती हैं, पृष्ठ पर लंबवत होती हैं। मतलब समविभव पृष्ठ से जितनी भी विद्युत बल रेखाएं निकलेंगी ये सब के सब अपने पृष्ठ पर लंबवत होते हैं। क्लियर।
पृष्ठ पर लंबवत, पहली बात। दूसरी विशेषता क्या है? समविभव पृष्ठ से निकलने वाली जो बल रेखाएं हैं एक दूसरे को कभी नहीं काटती। ये पहले पढ़ चुके हैं, और एक दूसरे को नहीं काटती, शॉर्टकट में मैं लिख रहा हूं, नहीं काटती। तीसरी विशेषता क्या है कि दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर शून्य होता है। और समविभव पृष्ठ है तो दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर शून्य ही होगा। भाई दो बिंदु का विभव समान है तो उसका अंतर निकालोगे तो शून्य नहीं हो जाएगा। दोनों बिंदु का विभव मान लो 10 वोल्ट है तो अंतर शून्य हो जाएगा, तो ये होता है, ठीक है। और चौथा महत्वपूर्ण प्रॉपर्टी इसका यह है कि आवेश को या एकांक आवेश को, एकांक आवेश को यदि हम यहाँ पर एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाना चाहें तो एकांक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में, एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में कोई कार्य नहीं करना पड़ता, ले जाने में कार्य नहीं करना पड़ता, नो वर्क डन। ये है समविभव पृष्ठ और उसकी विशेषताएं। क्लियर? स्थिर विद्युत तथा विभव तथा धारिता का हम सेकंड पार्ट में आ गए। अभी तक हमने विभव पढ़ा था, अब हम चले आए धारिता पर, ठीक है। तो बिल्कुल हम जीरो लेवल से डिस्कस स्टार्ट करें। हमारा फाउंडेशन का क्लास है और इस क्लास में कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं चूकना चाहिए, क्योंकि बाद में जब हम कॉम्पिटिटिव का प्रिपरेशन करते हैं तो आपको खुद मालूम है कि वहाँ पर हम क्लास थोड़ा रैपिड करते हैं ना, ये समझ के करते हैं कि बाकी चीज़ आप लोग जानते हो, ऐसा चलते हैं। विद्युत धारिता, अच्छा मुझे आप ये बताओ, धारिता का सामान्य मतलब क्या होता होगा? धारिता का सामान्य मतलब क्या होता होगा? हर कोई जानता है, धारिता मतलब धारण करने की क्षमता, है ना। धारण करने की क्षमता को हम धारिता कहते हैं। हर चीज की, चाहे वो भौतिक वस्तु हो चाहे भौतिक वस्तु ना हो, सबकी अपनी एक क्षमता होती है, हमारी आपकी भी अपनी एक कैपेसिटी होती है। ये केवल living things non living things के लिए लागू नहीं होता, ये लिविंग थिंग्स के लिए भी लागू होता है, जीवित चीज़ों के लिए भी लागू होता है। हम लोग की भी अपनी एक धारिता होती है, हमारी भी अपनी एक कैपेसिटी होती है, होती है ना।
तो यहाँ पर धारिता का सीधा मतलब है धारण करने की क्षमता। तो चूंकि हम विद्युत पढ़ रहे हैं, आवेश पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर हम किसके धारण करने की क्षमता पर बात करेंगे? यहाँ पर हम आवेश के धारण करने की क्षमता पर बात करेंगे। ठीक है, जैसे मान लो आवेश, मैं आपको शुरू दिन एक बात मैंने आपसे कही थी, यदि आपको याद होगा तो, विद्युत को पढ़ने में मैकेनिकल physics, यांत्रिकी भौतिकी की तुलना में थोड़ा ज़्यादा दिमाग, ज़्यादा इमेजिनेशन इसलिए, इमेजिन इसलिए करना पड़ता है क्योंकि विद्युत हमको दिखाई नहीं देता, बाकी भौतिक वस्तुएं हमको दिखाई देती हैं। यदि मैं आपको बोलूं कि मेरे पास एक टेन लीटर का कंटेनर है, डब्बा है, और उस डिब्बे में मैं क्या टेन लीटर का लिक्विड दूध भरना चाहता हूँ, बोला हाँ सर समझ में आ गया, ये टेन लीटर उसमें दूध या कुछ भी लिक्विड डालूंगा भर जाएगा, तो टेन लीटर है उसमें, उसकी धारिता है। लेकिन इलेक्ट्रिसिटी में क्या प्रॉब्लम आता है कि मैं बोलूं कि मेरे पास ये आवेशित पिंड है, भाई आवेशित पिंड है, इसको मैं आवेश दिया तो इतना कुलाम आवेश है स्टोर किया, तो दिख नहीं रहा है वो, तो क्या पता वहाँ स्टोर है कि नहीं है, कहाँ है, कहाँ पर इकट्ठा है, कुछ दिख नहीं रहा है। इसलिए इलेक्ट्रिसिटी में कुछ चीज़ों को समझने में थोड़ा प्रॉब्लम आता है। तो यहाँ पर हमको थोड़ा इमेजिनेशन के लेवल पर जाके बात करना होता है, बाकी तो चीज़ हमको समझ में आ जाता है। तो धारिता का सीधा मतलब है जिस प्रकार से किसी कंटेनर में पाँच लीटर दस लीटर चीज़ को हम भर सकते हैं, उसी प्रकार से किसी चालक में हम आवेश को स्टोर कर सकते हैं। जैसे पाँच लीटर का बर्तन पाँच लीटर का ही लिक्विड को भरेगा, वैसी जिसकी कैपेसिटी जितनी होगी उतने ही आवेश को स्टोर करेगा। इन चीज़ों पर हमको डिटेल में डिस्कस करना है। ओके, तो पहले हम धारिता का मैथमेटिकल फॉर्म देखें कि गणितीय रूप से, तो आपको याद होगा कि हमने ठीक इसके पहले वाले टॉपिक में पढ़ा विभव को प्रभावित करने वाला कारक, और मैंने आपको पढ़ाया कि विभव को प्रभावित करने वाले कारक में एक होता है आवेश। आवेश विभव के समानुपाती होता है। That means किसी भी चालक में जितना अधिक मात्रा में आवेश देंगे उतना ही ज़्यादा उसमें विभव उत्पन्न होगा या उतना ही ज़्यादा उसका विभव होगा, हमको मालूम है। तो यहाँ पर Q जो होता है वह प्रोपोर्शनल टू होता है V, Q proportional to V होता है। कल मैं आपको विभव को प्रभावित करने वाले कारक में V proportional to Q मैंने समझाया, आवेश बढ़ाने पर विभव का मान बढ़ता है। आज मैं लिख रहा हूं Q proportional to V, ये पहला है, ये दूसरा रिलेशन है। तो मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूं, ध्यान से सुनना मेरी बात। मैं आप लोगों से एक बात पूछना चाहता हूं कि इन दोनों संबंधों में पहला संबंध सही है कि दूसरा संबंध सही है, कि दोनों सही है?
ए वाले इसको सही बोलोगे, बी वाले इसको सही बोलोगे और सी वाले बोलोगे ए तथा बी, पहला तथा दूसरा दोनों, डी ऑप्शन नहीं है। चलिए बताइए क्या बोला मैं, समझ में आया? ये सही है कि ये सही है कि दोनों लिखा जा सकता है? यदि दोनों को सही कर दें तब तो बड़ा गड़बड़ हो जाएगा। कैसे देखो, ध्यान से सुनना। इसको मैं सॉल्व करूं तो Q इक्वल टू एक कांस्टेंट का मल्टीप्लाई करेंगे तो Q equal to C into V होगा। इसी कांस्टेंट C को हम धारिता कहते हैं और इस तरह से therefore C equal to Q upon V होगा। यदि मैं इसको सॉल्व करूं तो V equal to C into Q लिखूंगा तो C equal to क्या हो जाएगा, V upon Q। तो दोनों बात कैसे सही हो जाएगा भाई? फिर तो धारिता का दो परिभाषा हो जाएगा, दोनों सही कैसे हो जाएगा? यदि यह भी सही है तो C equal to Q upon V और यह भी सही है तो C equal to V upon Q। ऐसा तो physics में, साइंस में ऐसा हो ही नहीं सकता। तो दोनों सही तो नहीं हो सकता, दोनों सही नहीं हो सकता, कोई एक सही है। तो फिर अब मुझे बताओ कि पहले और दूसरे में कौन सही है? अब पहले और दूसरे में कौन सही है? जिन लोगों ने बोला है ए सही है, जिन लोगों ने बोला कि ए सही है, उनमें से कोई कारण बता सकता है क्यों सही है? मैं कुछ स्पेशल कॉन्सेप्ट आपका क्लियर कर रहा हूं। Mathematically, according to the concept of mathematics, यदि x प्रोपोर्शनल टू y हो तो y प्रोपोर्शनल टू x होता है, यह गलत नहीं है। क्योंकि यदि x y का समानुपाती है तो y x के समानुपाती होगा, नो डाउट, क्योंकि एक का मान बढ़ाने पर दूसरा बढ़ेगा, वाइस वर्सा रिलेशन होता है। दूसरे का मान बढ़ाओगे तो पहले का मान बढ़ेगा, नो डाउट, ये बिल्कुल सही बात है। लेकिन physics में जहां पर भी दो भौतिक राशियों में समानुपातिक संबंध होता है वहां पर प्रैक्टिकली थोड़ा केयर करना पड़ता है। जैसे ओम्स लॉ मैं पढ़ाऊंगा आगे तो वहां पर भी मैं ये बात आपसे पूछूंगा, हालांकि इतना लंबा डिस्कस वहां नहीं करूंगा क्योंकि आप जान चुके रहोगे, इसलिए मैं दो मिनट बताऊंगा, आप समझ जाओगे। आज के क्लास में मैं उस कॉन्सेप्ट को कंप्लीट क्लियर कर देना चाहता हूं ताकि फ्यूचर में आपको प्रॉब्लम ना हो। तो कल मैंने विभव को प्रभावित करने वाले कारक में यह बताया, ये गलत नहीं है क्योंकि आवेश बढ़ाने पर विभव बढ़ेगा। बट जब हम प्रैक्टिकली सोचते हैं, कुछ स्टूडेंट ने बहुत सही सा आंसर दिया कि सर विभव आवेश पर निर्भर करता है।
विभव आवेश पर निर्भर करता है, या कह सकते हैं कि किसी भी चार्ज बॉडी को आवेश देने पर विभव उत्पन्न होता है। इस कारण से क्या होता है कि आवेश को हम विभव का समानुपाती कहते हैं। तो प्रैक्टिकली हम ऐसा सही लिखते हैं, ध्यान रखना, और इस तरह से आपको कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा तो कभी आपसे मिस्टेक भी नहीं होगा। प्लस मिस्टेक का आप छोड़ो, हम रट के भी सही चीज़ याद रख लेते हैं, ऐसा नहीं है, हम रट्टा मार के भी सही चीज़ याद रख सकते हैं। लेकिन physics पढ़ने का मतलब है कि आप चीज़ों को बहुत सूक्ष्मता से डिस्कस करो कि ऐसा क्यों, क्यों प्रोपोर्शनलिटी we ही क्यों हुआ। क्लियर? तो अब आप अब बात को आपको समझ में आ गई। कुछ लोगों ने सही आंसर दिया था, बहुत अच्छा लगा मुझे। तो Q प्रोपोर्शनल टू V होता है क्योंकि आवेश देने पर विभव उत्पन्न होता है। जैसे कोई पिंड है मेरे पास, उसको मैं आवेश न दूं और बोलूं उसमें विभव उत्पन्न हो जाए, इट्स नॉट पॉसिबल. मैं जब उसको आवेश दूंगा तो उसमें विभव उत्पन्न होगा। तो क्लियर। चलो आगे हम डिस्कस करें फिर Q प्रोपोर्शनल टू V होता है। तो आगे तो अब क्लियर समझ में आ गया, यहाँ तक मैं आपको बता दिया। कांस्टेंट का मल्टीप्लाई किया, C equal to Q upon V हुआ। और ये C equal to Q upon V जो होता है, ये जो C equal to Q upon V होता है, यही जो कांस्टेंट मिला अपने को C, इसी C को हम कहते हैं कैपेसिटी, C फॉर कैपेसिटी, और हिंदी में कहते हैं इसको क्या, धारिता, और इसका मात्रक होता है क्या, फैराड। फैराड इसका मात्रक है। अब हम इसको परिभाषित करें, अब हम इसको परिभाषित करें कि भाई इसको हम परिभाषित कैसे कर सकते हैं C को। तो मैंने आपको बहुत बार परिभाषा बनाना सिखाया है। देखो C इक्वल टू क्या हो जाएगा, Q upon V, C equal to Q upon V। तो यहाँ पर यदि हम विभव को, विभव को क्या कर लें, इकाई मान लें। यदि हम विभव को इकाई मान लें तो उस कंडीशन में उसकी जो धारिता है वह Q के बराबर हो जाएगा। तो अब यहाँ पर बहुत ध्यान से समझना, परिभाषा देखो मैं बार बार बोलता हूँ कि सबसे ज़्यादा डिस्कस आपको डेफिनेशन पर करना चाहिए, क्योंकि डेफिनेशन और कॉन्सेप्ट तो physics की जान है। आप यदि परिभाषा को रटे, जैसे आपको याद होगा कि विभव पढ़ाते समय मैंने आपको बताया था कि विभव का मीनिंग, उसका सेंस अलग है, परिभाषा पढ़ना और याद करना अलग चीज़ है। वैसी धारिता को भी समझना, परिभाषा याद कर अलग अलग मैटर है। तो थोड़ा ध्यान से मेरा लेक्चर सुनना। तो यहाँ पर यदि हम इसकी परिभाषा करें तो हम क्या कह सकते हैं, इकाई विभव पर यदि किसी पिंड पर विभव इकाई हो, या यदि किसी चालक पर, चालक पिंड हो सकता है, यदि किसी चालक पर इकाई विभव हो तो उसमें जो आवेश की मात्रा है वह उसकी धारिता के बराबर होता है। इकाई विभव पर, जैसे मान लो मैं बोलूं, एक मिनट मेरा एग्जांपल ध्यान सुनना, मान लो मेरे पास ये कोई आवेशित पिंड है और मैं बोलूं कि इसका विभव वन है, इसका विभव वन है, और इस समय इसमें आवेश की मात्रा मान लो सिक्स कूलाम है या सिक्स माइक्रो कूलाम है। तो इकाई विभव पर यह जो सिक्स कूलाम इसमें आवेश की मात्रा है यही इसकी धारिता के बराबर होगी। ये बिल्कुल सही डेफिनेशन है, बट ये बहुत छोटे सेंस पर है। छोटे सेंस पर है मतलब अब तो ऐसी बात हो गई कि भाई हम धारिता को तभी प्रभाव परिभाषित कर पाएंगे जब किसी चालक का विभव इकाई हो, तभी परिभाषित कर पाएंगे। लेकिन यदि मेरे को किसी चालक का विभव मान लो 15 वोल्ट है तो क्या वहां पर धारिता परिभाषित नहीं किया जा सकता है? किया जा सकता है। तो उसको हमको थोड़ा ब्रॉड सेंस में अब समझना है। तो अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनो। यहाँ पर इसका परिभाषा, यह गलत परिभाषा नहीं है, ये बिल्कुल सही परिभाषा है। इकाई विभव पर किसी चालक में उपस्थित आवेश की मात्रा उसकी धारिता कहलाती है। हंड्रेड परसेंट सही आंसर है, बट वो बहुत लिमिटेड सेंस में है। अब उसको हम बहुत ब्रॉड सेंस में समझें तो क्या कहेंगे, ध्यान से सुनो। जैसे मान लो मेरे पास ये कोई आवेशित पिंड है, मान लो कोई आवेशित पिंड है और इस आवेशित पिंड का मान लो विभव 15 वोल्ट है, मान लो इसका विभव 15 वोल्ट है। अब ये 1 वोल्ट नहीं है, अब इसका विभव क्या है, 15 वोल्ट है। तो 15 वोल्ट होने पर यदि इसको मैं 16 वोल्ट करना चाहूं, यदि इसके विभव को 15 से 16 करना चाहूं, तो जब इसके विभव को मेरे को 15 से 16 करना होगा तब मुझे इसको क्या देना पड़ेगा, इसके लिए मुझे इसको आवेश देना पड़ेगा। क्योंकि जब मैं इसमें आवेश दूंगा तो आवेश देने से ही इसका विभव 15 से 16 होगा, 15 से 16 होगा। तो 15 से 16 करने के लिए इसके विभव में कितना वृद्धि कर रहा हूं मैं, इकाई वृद्धि कर रहा हूं, ये इकाई वृद्धि कर रहा हूं। और उस इकाई वृद्धि करने के लिए मुझे जितना आवेश इसको देना पड़ रहा है वही आवेश की मात्रा क्या कहलाती है, उसकी धारिता कहलाती है। यही उसकी आवेश की मात्रा उसकी धारिता कहलाती है। ठीक है, तो यहां पर देखो आवेश क्यों, अब इसके डेफिनेशन को मैं बहुत ब्रॉड सेंस में अब आपको समझा रहा हूं, ध्यान से सुनो। किसी आवेशित पिंड की या किसी पिंड के विभव में, किसी पिंड के विभव में इकाई वृद्धि करने के लिए जितनी आवेश की आवश्यकता होती है या आवेश की मात्रा को हम उसकी धारिता कहते हैं। किसी आवेशित पिंड के विभव में इकाई वृद्धि करने के लिए आवेश की मात्रा को उसकी धारिता कहते हैं, धारिता कहते हैं, सॉरी। ठीक है, क्लियर, ये इसकी परिभाषा है। तो ये हो गया विद्युत धारिता की धारिता क्या होता है और इसकी परिभाषा आप यहाँ से कर लोगे। बाकी सिस्टमेटिक इसका डेफिनेशन हमारे नोट्स में मिलेगा, जो आप हमारे application से बिना किसी फीस के फ्री में डाउनलोड कर सकते हो application से, ओरिजिन द लर्नर सबसे रोज याद दिलाता हूँ मैं आपको।
गोली चालक की धारिता, अब हम पढ़ते हैं गोली चालक की धारिता। मान लो हमारे पास कोई चालक ऐसा है जो गोलाकार है। इमेजिन करो कि हमारे पास ये कोई गोलाकार चालक है और इस गोलाकार चालक की हम धारिता जानना चाहते हैं कि इसकी धारिता कितनी हो सकती है। गोली चालक है ना, इसमें कई लोग को कैपेसिटर के साथ में कंफ्यूजन हो जाता है, ठीक है। तो ये कैपेसिटर नहीं है, सामान्य चालक है लेकिन गोलाकार है। अब यदि ये गोली चालक की त्रिज्या को हमने आर मान लिया और इस आर त्रिज्या के गोली चालक को सपोज हमने आवेश दिया, सपोज इसको हमने प्लस क्यू आवेश दिया हुआ है, माइनस भी दे सकते हैं, कोई जरूरी नहीं कि प्लस ही देना है, जो भी आवेश आप दे सकते हैं ये। अब जब हम इसको आवेश देंगे तो एक निश्चित मात्रा तक ही ये आवेश को स्टोर करेगा और उसके बाद फिर क्या करेगा, उसको स्टोर करना बंद कर देगा। तो यहाँ पर हमको देखना है कि कितना वो धारण कर सकता है आवेश, हमको कैलकुलेट करना है। तो अभी हमने फार्मूला पढ़ा है C equal to Q upon V। चूंकि हमको पता है C equal to होता है Q upon V, तो हमको इसका विभव पता होना चाहिए। तो गोली चालक का विभव, गोली चालक बिंदु चालक होता है, बिंदु आवेश होता है, तो गोली चालक गोली चालक का विभव जिसको हम V से प्रदर्शित करते हैं, तो V equal to होता है one upon four pi epsilon naught Q upon R, जो कि इसकी त्रिज्या है। ये हो गया इसका विभव। अब इस विभव के मान को हम यहाँ पर पुटअप कर दें तो इसकी धारिता प्राप्त कर लेंगे। देयरफॉर धारिता, इसलिए उसकी धारिता C equal to Q upon V से, ये तो हो गया Q और अपान V, तो V का वैल्यू हम इसको पुटअप कर देंगे one upon four pi epsilon naught Q upon R, ये हो जाएगा। और ये दोनों Q ऊपर नीचे से कट जाएंगे, ये और ये ऊपर चले जाएंगे, तो देयरफॉर देयरफॉर हमको यहाँ पर जो फार्मूला मिलेगा वो मिलेगा C equal to four pi epsilon naught into R, four pi epsilon naught into R, ये होता है किसी गोली चालक की धारिता। इस प्रकार से किसी गोली चालक की जो धारिता है C equal to four pi epsilon naught into R के बराबर होता है। अब यदि हम इसको सीजीएस सिस्टम में लें, सीजीएस प्रणाली में यदि हम इसको लें तो हमको मालूम है कि सीजीएस प्रणाली में four pi epsilon naught constant नहीं होता कूलाम के नियम में, उसका मान क्या होता है, एक होता है। तो इसका मान इकाई हो जाएगा, तो C equal to क्या हो जाएगा, आर। इस प्रकार से यदि हम सीजीएस सिस्टम में कैलकुलेट करें तो सीजीएस सिस्टम में जो कैपेसिटर है वह रेडियस के इक्वल होता है। मतलब उसकी जो कैपेसिटी है, किसी स्फेरिकल चार्ज बॉडी का जो कैपेसिटी है वह उसके रेडियस के इक्वल होता है जब उसको सीजीएस में मतलब सेंटीमीटर में मापा गया हो। और जब उसको एसआई यूनिट में या एमके सिस्टम में जब मेजरमेंट करते हैं तो C इक्वल टू होता है four pi epsilon naught into R. ये एक ऐसा एग्जाम्पल है जिसमें से बहुत बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। इसमें से इसमें कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, आपकी स्कूल एग्जाम में तो कॉमन बात है, बोर्ड एग्जाम वगैरह में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी उससे क्वेश्चन पूछा गया है। एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसको बहुत बार बहुत तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जा चुका है, वो मैं भी आपको बताता हूँ। क्लियर? केमिस्ट्री का नोट्स मिलेगा आपको दो चार रोज में, ठीक है। अभी क्लास स्टार्ट हुआ है तो साथ में आपको नोट्स मिलते जाएगा, मिलेगा मिलेगा। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स है, एक एग्जाम्पल भी है इसका जो कभी भी आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। यदि पृथ्वी की त्रिज्या 6400 किलोमीटर हो, यदि पृथ्वी की त्रिज्या 6400 किलोमीटर हो तो उसकी धारिता कितनी होगी? और वास्तव में पृथ्वी की त्रिज्या इतनी ही होती है, वास्तव में इसकी त्रिज्या इतनी ही होती है, तो हमको उसको कैलकुलेट करना है कि कितना होता है। देखो, चूंकि पृथ्वी क्या है, एक स्फेरिकल चार्ज, स्फेरिकल बॉडी है। पृथ्वी क्या है, गोलाकार है ना, गोलाकार मानते हैं अपन उसको। हालांकि उसका आकृति क्या होता है, लब्धोक्ष गोलार्ध होता है, लेकिन हम उसको गोलाकार मानते हैं, ठीक है। तो C इक्वल टू फार्मूला अभी हमने पढ़ा four pi epsilon naught into ten to the power nine. तो यहाँ पर ऊपर चला गया है ये, तो इसका वैल्यू हो जाएगा C equal to one upon nine into ten to the power nine और इंटू ये चौंसठ सौ किलोमीटर, तो forty four hundred into thousand, इसको मीटर में चेंज करेंगे अपन, इस तरह से इसको सॉल्व करेंगे। और जब इसको सॉल्व कर लेंगे तो हमको वैल्यू डायरेक्ट आप याद रखो seven one one point one microfarad आता है। ये वास्तव में पृथ्वी की धारिता को हम इस तरह से कैलकुलेट करते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट टॉपिक अब हम पढ़ते हैं संधारित्र। अब हम अपने मेन टॉपिक पर आते हैं कैपेसिटर के। तो भाई कैपेसिटर क्या है, कैपेसिटर किस तरह के डिवाइस को कहते हैं, संधारित्र क्या है, ये हमको सबसे पहले समझना है। What is capacitor. तो अभी हमने पढ़ा, एक प्रैक्टिकल एग्जांपल आपको बताते हैं, उसके बाद इस पर हम डिटेल डिस्कस करेंगे। सपोज यहाँ पर मैंने ये दो प्लेट लिया, ये दो प्लेट लिया। अब इन प्लेटों में यदि हम क्या किए, प्लेट ए को, ये दो प्लेट हैं ए और बी, मान लो प्लेट ए है, प्लेट बी है, और हमने प्लेट ए को प्लस चार्ज दिया इस तरह से। प्लेट ए को प्लस चार्ज देने पर प्लेट बी के अंतः सतह में, मतलब इनर पार्ट में इस साइड इंडक्शन के कारण, विद्युत प्रेरण के कारण माइनस आवेश उत्पन्न हो जाएगा और इसके बाहर में आउटसाइड में प्रेरण के कारण ही धन आवेश उत्पन्न हो जाएगा इस तरह से। अब हम इसको जब आवेश देते जाएंगे, इसको आवेश देते जाएंगे, तो एक कंडीशन ऐसा आएगा कि आवेश देते देते फिर क्या होगा, इसकी जो कैपेसिटी होती है, ये कैपेसिटी फुलफिल हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा और इस प्रकार से वह चार्ज स्टोर करना बंद कर देगा। क्यों? जैसे मैंने आपको एग्जांपल बताया कि 5 लीटर के कंटेनर में हम 5 लीटर लिक्विड ही स्टोर कर सकते हैं। उसी तरह से इसकी जितनी क्षमता है चार्ज स्टोर करने का, वह उतना स्टोर करेगा और उसको चार्ज लेना बंद कर देगा। उससे ज़्यादा चार्ज हम देंगे तो एक्चुअल में वो एयर में डिफ्यूज़ कर देगा, मतलब विसरित कर देगा हवा में। जैसे 5 लीटर के बर्तन में आप 10 लीटर का, 6 लीटर का पानी या दूध भरोगे तो 5 लीटर तक तो भरेगा और उसके बाद उसको बाहर गिरा देगा वो। उसी प्रकार से यदि आप इसको इसकी क्षमता से ज़्यादा, यदि आप इसको इसकी क्षमता से ज़्यादा जब आवेश दोगे तो जहाँ तक उसकी सीमा है वहाँ तक वो स्टोर करेगा और उसके बाद क्या करेगा, उसको वो डिफ्यूज़ कर देगा। इस तरह से अब इस व्यवस्था में थोड़ा सा चेंज किया गया। वैज्ञानिकों ने इस व्यवस्था में थोड़ा चेंज किया और क्या चेंज किया वो चेंज को ध्यान से समझो। ये दो प्लेट हैं, वही दो प्लेट हैं और इन दोनों प्लेट में उसी तरह से ही क्या किया गया, आवेश दिया गया। इसको हम प्लस आवेश दिए, प्लस आवेश देने से इसके इनर साइड में माइनस आवेश उत्पन्न हुआ इस तरह से। और अब क्या किया गया, इसका जो आउटर सरफेस है बी का, बी का जो बाहर का सरफेस है, इस बाहर के सरफेस को हमने क्या किया, पृथ्वी से कनेक्ट कर दिया। ये वायर लिया, कंडक्टर वायर। जैसे घर में अर्थिंग लगाते हैं, आपको पता है अर्थिंग के बारे में सबको पता है। घर में जब इलेक्ट्रिफिकेशन कराते हैं तो उसमें हम बराबर अर्थिंग लगाते हैं, नहीं लगाते तो बहुत डेंजरस है, नहीं लगा हो तो लगाओ। बहुत लोग लापरवाही से नहीं लगाते और फिर नहीं लगाने के कारण उसमें बड़ा दुर्घटना हो सकता है। तो इसका संपर्क पृथ्वी से कर दिया। अब पृथ्वी से इसका संपर्क करने पर हुआ क्या, पृथ्वी की जो विभव है, पृथ्वी का विभव जीरो होता है, पृथ्वी का विभव शून्य होता है और इस कारण से यहाँ पर का जितना चार्ज है वो पृथ्वी के साथ न्यूट्रलाइज हो जाता है, जीरो पोटेंशियल हो जाता है और आउटसाइड का जितना भी धन आवेश है वो कह सकते हो कि पृथ्वी में चला जाता है, अर्थिंग के साथ में वो कनेक्ट हो जाता है। इस तरह से अब हम इसको और आवेश दे सकते हैं। अब इसको हम जितना चाहे उतना आवेश दे सकते हैं। तो ये पहला चित्र जो है वह सामान्य रूप से दो प्लेट का है और ये दूसरा फिगर आप जो देख रहे हो अब ये बन गया कैपेसिटर। इसको हम कैपेसिटर कहेंगे, ये कैपेसिटर बन गया। तो कैपेसिटर का सिद्धांत या कैपेसिटर का परिभाषा क्या हो जाएगा, संधारित्र। अब ध्यान से सुनना, संधारित्र एक ऐसी युक्ति है जिसके आयतन या आकृति में किसी भी प्रकार का परिवर्तन किए बिना उसकी धारिता हम बढ़ा सकते हैं। मतलब संधारित्र एक ऐसी युक्ति है जिसकी धारिता हम बिना उसके आयतन या आकृति में परिवर्तन किए बढ़ा सकते हैं। हम जितना चाहें उतनी धारिता उसकी बढ़ा सकते हैं बिना उसके आयतन या आकृति में परिवर्तन किए। इस डिवाइस को वैज्ञानिकों ने क्या किया, कैपेसिटर कहा, संधारित्र कहा। आगे चल के हम उसको डिटेल में पढ़ते जाएंगे फिर कैपेसिटर क्यों बनाया गया, किस काम में आता है, डिवाइस में कैसे काम करता है, मैं आगे उस पर डिस्कस करूंगा। ठीक है, तो ये कैपेसिटर कहलाता है। यहाँ तक आप नोट करो, इसकी परिभाषा आप लिख लोगे। संधारित्र एक ऐसी युक्ति है जिसके आयतन या आकृति में परिवर्तन किए बिना उसकी धारिता बढ़ाई जा सकती है। अब यहाँ पर देखो, ये V equal to zero है, तो यहाँ पर मैं इसकी धारिता की बात कर रहा था पृथ्वी की, पृथ्वी की धारिता का, तो C equal to हमको पता है Q अपॉन V होता है, C equal to Q upon V होता है। अब चूंकि पृथ्वी का विभव जीरो होता है, उसको हम वहां पर पुटअप कर दें V के जगह में, तो क्या हो जाएगा, C equal to Q upon zero और देयरफॉर C equal to क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट। इस तरह से हम कह सकते हैं कि पृथ्वी की जो धारिता है वह अनंत होता है, पृथ्वी की धारिता अनंत होता है। देखो, physics बहुत डेप्थ में डिस्कस करने का सब्जेक्ट है और physics वही स्टूडेंट पढ़ सकता है जिसमें जिज्ञासा हो, क्यूरियोसिटी हो, चीज़ों को बहुत सूक्ष्मता से जानने का, जिसमें पेशेंस हो, बहुत धैर्य से सुनने का। ठीक है, अदरवाइज कई लोग तो मैसेज करने लगते हो कि सर आगे बढ़ो, सर आगे बढ़ो, सर नेक्स्ट टॉपिक। ऐसा नहीं है, इसीलिए सब्जेक्ट पुअर हो जाता है। आप जब एक बार पढ़ने के बाद जब रिवीजन करोगे, एक बार पढ़ने के बाद जब आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन करते रहोगे, उस समय पढ़ने का पैटर्न थोड़ा सा चेंज करना पड़ता है। हम खुद जब उस तरह के क्लास में पढ़ाते हैं तो अलग ढंग से पढ़ाते हैं, लेकिन जब कोई फाउंडेशन क्लास में पढ़ रहा हो या पहली बार किसी चीज़ को पढ़ रहा हो, तो पहली बार में आप पूरी सूक्ष्मता से पढ़ो, क्योंकि आगे के लिए ज़रूरी भी है और उस समय अपने पास सफिशिएंट टाइम भी होता है। बाद में जब हम नीट और आईआईटी की तैयारी करते रहेंगे, बहुत हड़बड़ी में अपने को डिफिकल्ट डिफिकल्ट क्वेश्चन को सॉल्व करना रहता है, तो फिर छोटे कॉन्सेप्ट पर बहुत देर तक कोई डिस्कस करेगा तो आपको लगेगा कि यार टाइम वेस्ट हो रहा है। इसलिए शुरुआत में उसको आप जान लो, और वही ये टाइम है, वही ये टाइम है जब हर चैप्टर आराम से चल रहा है, तो उसको आप बहुत ध्यान से समझो, अदरवाइज बाद में पछताओगे, ये मुझे मालूम है। इसलिए चीज़ों को बहुत सूक्ष्मता से समझो, पेशेंस डेवलप करो। जब बता रहा है कोई आपको बहुत ध्यान से, तो आपको तो सुनना है, समझना है बस। ठीक, तो विभव, पृथ्वी का विभव शून्य, उसकी धारिता अनंत। संधारित्र एक ऐसी युक्ति है जिसके आयतन या आकृति में परिवर्तन किए बिना उसकी धारिता बढ़ाई जा सकती है। कभी-कभी एग्जाम में संधारित्र का सिद्धांत लिखो बोलता है, तो इसी बात को सिद्धांत में लिखोगे। यही संधारित्र का सिद्धांत है, यही संधारित्र की थ्योरी है।
किसी चैप्टर में कुछ छोटे मोटे डेफिनेशन मान लो मिस हो गए हैं तो आप उसको कवर कर सकते हो, या किसी दिन मैं डिस्कस कर दूंगा उसका, उस पर मैं डिस्कस कर लूँगा, ठीक है। वो कभी कभी क्या होता है, ध्यान से उतर गया मान लो कोई छोटा मोटा डेफिनेशन वगैरह, वो मैं आपको डिस्कस कर दूंगा किसी क्लास में। अब हम देखते हैं संधारित्र के प्रकार, जिसमें आज हम पढ़ेंगे समांतर प्लेट संधारित्र। ये पहला संधारित्र है और सबसे इंपॉर्टेंट कैपेसिटर है समांतर प्लेट संधारित्र। तो कैपेसिटर के टाइप्स पढ़ेंगे, जिसमें हमारा पहला टाइप है समांतर प्लेट संधारित्र। तो सबसे पहले समांतर प्लेट संधारित्र किसे कहते हैं, नाम से स्पष्ट है, दो प्लेट इसमें समांतर होने चाहिए। तो पहले तो चित्र ही बना लें अपन, जो भी मैं बार बार नहीं पीछे फिगर बना रहा था, वास्तव में वो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर ही है। तो इसमें दो समांतर प्लेट होते हैं, ठीक है, दो समांतर प्लेट होते हैं, और ये दो समांतर प्लेट सिलेंड्रिकल भी हो सकते हैं और रेक्टेंगुलर भी हो सकते हैं। मतलब यहाँ पर ध्यान रखना कि ये बेलनाकार भी हो सकते हैं दोनों, जो मतलब कह सकते हो कि प्लेट हैं, और वो इस तरह से रेक्टेंगल भी हो सकते हैं, आयताकार भी हो सकते हैं। तो उसके साइज साइज और शेप अलग हो सकते हैं। कई बार स्टूडेंट कंफ्यूज होता है फिगर देख के कि सर ने तो फिगर ऐसा रेक्टेंगल वैसे ही होता है क्या, नहीं, वो स्फेरिकल सिलेंड्रिकल भी हो सकता है, ठीक है, स्फेरिकल नहीं, सॉरी सॉरी सिलेंड्रिकल मतलब बेलनाकार। अब देखो इनके बीच का डिस्टेंस अपन सपोज कर लेते हैं। सपोज दोनों प्लेटों के बीच का जो डिस्टेंस है वो मान लो डी है। हमने मान लिया कि इन प्लेटों के बीच का डिस्टेंस मान लो डी है, ये मान लिया। अब यहाँ पर प्लेट ए को, इसका हम दूसरा नंबर के प्लेट का संपर्क यहाँ से हम कैसे कर देंगे, पृथ्वी से कर देंगे। ये तो कैपेसिटर में आपको हर कैपेसिटर के साथ में करना ही है, ये उसका जरूरी पार्ट है, उसका सिद्धांत ही अभी मैंने आपको बताया। ये प्लेट ए है, ये प्लेट बी है। प्लेट ए को हमने धन आवेश दिया इस प्रकार से, तो ध्यान रखना प्लेट बी में क्या उत्पन्न हो गया, ऋण आवेश उत्पन्न हो गया, ये माइनस चार्ज डेवलप हो गया। सब शो करना है यहाँ पर। ये इन दोनों प्लेटों के बीच की दूरी को हमने डी मान लिया है। मान लो पहले प्लेट में आवेश घनत्व, मान लो पहले प्लेट में आवेश घनत्व सिग्मा है, तो दूसरे में आवेश घनत्व माइनस सिग्मा हो जाएगा, क्योंकि ये ऋण प्लेट है। और यहाँ पर पृथ्वी का विभव को जीरो लिखना जरूरी है। कुछ इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस हम शो कर देते हैं, ये विद्युत बल रेखाएं ए से बी में इस तरह से जा रही हैं, ठीक है। ये हम कुछ electric lines of forces show कर देते हैं ये। अब अभी इन दोनों प्लेटों के बीच में, अभी इन दोनों के प्लेट प्लेटों के बीच में वायु या निर्वात भरा हुआ है, मतलब इसके बीच में कोई पदार्थ नहीं भरा हुआ है। इसको हमने आवेश दिया हुआ है, जिसको इस तरह से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। एक वायरिंग इस प्रकार से बता दो, वायर से, इसको हमने दिया मान लो प्लस क्यू आवेश, ये दिया हुआ है। तो फिगर क्लियर सबको, ये कहलाता है समांतर प्लेट संधारित्र। अब देखो समांतर प्लेट संधारित्र पर हमको विभव की गणना करना है। तो विभव की गणना करने के लिए आप देखो, सबसे पहले जब विभव की गणना हमको करना हो, सॉरी कैपेसिटर की गणना करना हो तो विभव की गणना करना होता है। क्यों? क्योंकि C equal to Q upon V होता है, C equal to Q upon V भी होता है। तो कभी भी किसी कैपेसिटर का गणना करना है तो हमको क्या करना है, सबसे पहले विभव का गणना करना है। तो यहाँ, यहाँ पर जो विभव है वो निकालने के लिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालना पड़ेगा। तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के सहायता से विभव निकलेगा और विभव की सहायता से फिर हम उसकी धारिता निकालेंगे। ठीक है, तो पहला गणना करेंगे क्या, प्लेटों के मध्य, प्लेटों के मध्य, प्लेटों के मध्य विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। दोनों प्लेटों के बीच विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, तो देखो यहाँ पर प्लेटों के मध्य विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E बराबर, आपको पहले चैप्टर से याद होगा कि मैंने दो समांतर प्लेट के बारे में आपको बताया था। तो जब दो समांतर प्लेट हो तो दोनों समांतर प्लेट के बीच में जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला होता है वो मैंने आपको बताया था, sigma A minus sigma B upon two epsilon naught, ये मैंने आपको बताया था। अब याद करो गास प्रमेय के एप्लीकेशन में प्लेट के बाद मैंने ये कंडीशन आपको समझाया था। ठीक है, अब यहाँ पर हम सिग्मा ए सिग्मा बी का वैल्यू को पुटअप करें तो सिग्मा ए का वैल्यू क्या है, सिग्मा है, तो यहाँ पर सिग्मा ए का वैल्यू सिग्मा और माइनस सिग्मा बी का वैल्यू क्या है, माइनस सिग्मा है, तो ये हमने माइनस सिग्मा पुटअप कर दिया और अपान टू एप्सिलॉन not ये हो जाएगा। अब माइनस माइनस प्लस होगा और दोनों ऐड हो जाएंगे, तो उस कंडीशन में E इक्वल टू, ध्यान देना अब मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, एक बार और लिख दूं क्या, two sigma upon two epsilon naught equal to हो जाएगा सिग्मा अपान एप्सिलॉन not. इस प्रकार से हमने प्लेटों के मध्य विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकाल लिया। ये दो हमारे पास दो समांतर प्लेट हैं, उसके बीच में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता इतना हो जाएगा। ओके, यहां तक समझ में आ गया। अब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालने के बाद हम प्लेटों के मध्य विभवांतर निकाल सकते हैं। तो आगे हम गणना करें, देयरफॉर प्लेटों के मध्य, प्लेटों के मध्य विभवांतर। यहां पर एक बहुत महत्वपूर्ण बात आप ध्यान देना, यहां पर विभव और विभवांतर दोनों एक ही चीज है। क्यों मालूम है? क्योंकि इन प्लेटों के बीच में, इन प्लेटों के बीच में जो विभव होगा उसको हम विभवांतर भी कह सकते हैं, क्योंकि पृथ्वी के विभव के साथ में माइनस हो रहा है और पृथ्वी का विभव शून्य है। तो मान लो प्लेटों के बीच में विभव पाँच वोल्ट है तो माइनस जीरो पाँच वोल्ट ही आएगा, तो वो विभव भी हुआ, वह विभवांतर भी हुआ। तो लैंग्वेज को ध्यान देना, आप उसको विभव भी कह सकते हैं और विभवांतर भी कह सकते हैं, क्योंकि जिसके सापेक्ष हमको विभवांतर निकालना है वो तो जीरो है, वो तो पृथ्वी है। ठीक है, चलिए तो इसका वैल्यू को हम पुटअप करें, वैल्यू निकालें तो विभव V इक्वल टू क्या होता है, विभव बराबर होता है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और इनटू दोनों प्लेटों के बीच की दूरी, जो कि क्या है, डी। क्योंकि आपको मालूम है विभव किया गया कार्य है और कार्य बराबर होता है बल गुणित विस्थापन, और बल मतलब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता इनटू डी। ये फार्मूला आप हमेशा याद रखना, V equal to E into D होता है या E equal to V upon D होता है। ये सूत्र बार बार यूज होता है, तो इसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। दैट इंप्लाइज दैट इक्वल, अब इसके वैल्यू को पुटअप करें तो ये E हमने निकाला है क्या, two sigma upon epsilon naught, sigma upon epsilon naught into D, ये हमने निकाला है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान। यहाँ से देखो ये निकाला है सिग्मा अपान एप्सिलॉन नॉट, उसको पुटअप कर देंगे तो ये हम निकाल लिए प्लेटों के मध्य विभवांतर। अब इसलिए निकालेंगे हम इसकी धारिता, तो देयरफॉर, देयरफॉर इसकी जो धारिता होगी C इक्वल टू क्या होता है, Q अपॉन V से। इस फार्मूला को हम यूज करें, इस फार्मूला को यूज करने से C इक्वल टू Q को हम क्या लिख सकते हैं, सिग्मा इंटू ए। ये सब आपको पीछे बताया जा चुका है। आवेश बराबर होता है आवेश घनत्व गुणित क्षेत्रफल। तो यहाँ पर आवेश घनत्व क्या है, आवेश घनत्व सिग्मा है और ये प्लेटों के क्षेत्रफल को हमने ए मान लिया है। दोनों प्लेट का क्षेत्रफल, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ए है। प्लेट मोटे और पतले नहीं हो सकते कि एक प्लेट क्या हो, प-, आ, मोटा हो एक पतला हो, मतलब एक का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कम हो और दूसरे का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ज़्यादा हो, ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है। दोनों प्लेटों के जो अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है वो दोनों क्या होना चाहिए, समान होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए, ठीक है। तो हम यहाँ पर आगे इसको सिंप्लीफाई करें तो क्या हो जाएगा, वैल्यू को पुटअप करें तो sigma upon epsilon naught into D, ये हो जाएगा sigma upon epsilon naught into D. इस तरह से आगे और सॉल्व करें इसको तो आगे इसका हल क्या हो जाएगा भाई, देखो ये A A sorry sigma sigma cancel out हो जाएगा और सिग्मा सिग्मा कैंसिल आउट होने के बाद हमको फार्मूला मिल जाएगा, देयरफॉर ए ऊपर चला जाएगा, ठीक है, सिग्मा सिग्मा कटा तो A epsilon naught C equal to A epsilon naught upon D, ये होता है इसकी धारिता। अब यहाँ पर हम एक कंडीशन अप्लाई करें कि यदि प्लेटों के मध्य, यदि प्लेटों के मध्य परावैद्युत पदार्थ, परावैद्युत पदार्थ जिसका परावैद्युतांक के है, परावैद्युत पदार्थ के भरा हो तो यदि इनके बीच में परावैद्युत पदार्थ जिसका परावैद्युतांक के वो भरा हो, पूरा पैक भरा हुआ हो ना, क्योंकि इसके बाद हमको एक कंडीशन और पढ़ना है, लेकिन अभी हम पढ़ रहे हैं कि प्लेटों के मध्य के परावैद्युत पदार्थ मान लो भरा हुआ है, तो उस समय इसकी जो धारिता होती है वो हो जाती है C equal to A epsilon naught into K और अपान डी, ये इसका वैल्यू हो जाता है, ठीक है। तो ये है समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता।
ये इसका फाइनल इक्वेशन है। इसको चाहें तो संकेत को हम थोड़ा सा वायु निर्वात के लिए है तो सी नाट लिख सकते हैं, याद रहता है ऐसा सी नाट, और इसके नीचे में सी छोटा सा के लिख सकते हैं या खाली सी ही रहने दें। सी नाट का मतलब वायु या निर्वात के लिए और सी मतलब परावैद्युत माध्यम के लिए। नोट्स Application में अवेलेबल है, नोट्स Application से लिखो, नोट्स Application से लिखो। चलो ये तो मैं पढ़ाऊं उसके पहले आपको ये पढ़ा दूं, सी को प्रभावित करने वाले कारक, सी को प्रभावित करने वाले कारक ऐसे कौन कौन से कारक हैं जो सी को प्रभावित करते हैं। तो सी इक्वल टू हमने पढ़ा A epsilon naught into K upon D, ये इसका फार्मूला है। तो पहला प्रभावित करने वाला कारक क्या है, ये अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, मतलब प्लेटों के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल जितना अधिक होगा, मतलब प्लेट का जो एरिया है उसका थिकनेस है उसको जितना ज़्यादा करेंगे उसकी धारिता उतनी ही अधिक होगी। तो पहला हो जाएगा सी प्रोपोर्शनल टू ए, तो सी समानुपातिक होगा किसके, ए के समानुपात होगा। दूसरा यहाँ पर देखो परावैद्युत माध्यम, ये तो कांस्टेंट है, परावैद्युत माध्यम के परावैद्युतांक के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, मतलब सी प्रोपोर्शनल टू के होगा। जितना अधिक परावैद्युत माध्यम का परावैद्युतांक होगा उतना ही अधिक उसकी धारिता होगी। और तीसरा व्युत्क्रमानुपाती होगा C inversely proportional of the distance, मतलब जितना अधिक दूर पर प्लेट होगा, दोनों के प्लेट के बीच की दूरी जितनी अधिक होगी कैपेसिटी उतना ही कम हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से ये तीन चीज़ों पर निर्भर करता है। ये तीनों को आप ध्यान रखना, कभी-कभी बोर्ड एग्जाम में इनको प्रभावित करने वाले कारक लिखो करके आता है। तो Electrostatic Potential and Capacitance में जो हमारा मेन टॉपिक है धारिता, धारिता में हम कैपेसिटर का जो टाइप पढ़े उसमें हम एक टाइप पढ़ चुके। आज हम पढ़ेंगे आंशिक रूप से परावैद्युत पदार्थ की उपस्थिति में समांतर संधारित्र की धारिता, capacitance parallel plate capacitor in presence of partially dielectrics. मतलब क्या हुआ इसका, आपको याद होगा प्रीवियस क्लास में मैंने आपको समझाया था। एक बार मैं प्रीवियस क्लास के बारे में आपसे थोड़ा सा डिस्कस करूं। पिछले क्लास में हमने समांतर प्लेट संधारित्र पढ़ा था, फिर हमने समांतर प्लेट संधारित्र के दोनों प्लेटों के बीच में पूर्णतः यदि परावैद्युत पदार्थ भर दिया जाए तो उसका धारिता कितना होगा ये पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे कि उसके बीच में पार्शियली फुलफिल किया जाए, पार्शियली मतलब आंशिक रूप से। देखो यहाँ पर लिखा है पार्शियली, ठीक है, आंशिक रूप से। इंग्लिश मीडियम के हमारे क्लास के वीडियो डले हुए हैं और अभी हम बहुत जल्दी इंग्लिश मीडियम के भी न्यू क्लास स्टार्ट करने वाले हैं, तो वहाँ पर इंग्लिश मीडियम का अलग से सेपरेट क्लास होगा physics के लिए, ये हिंदी मीडियम का क्लास है। तो सबसे पहले हम समांतर प्लेट संधारित्र बना दें, जैसे हमने फिगर बनाया था लास्ट टाइम। देखो मेन इसका फिगर है, ये दो प्लेट हैं, आप हो सके तो डायग्राम मेरे साथ बनाइए तो ज़्यादा बेटर है। ये दो प्लेट हैं। अब हमने क्या किया है, दोनों प्लेटों के बीच में, दोनों प्लेटों के बीच में हम ये सपोज एक टी मोटाई का परावैद्युत पदार्थ का प्लेट भर दिया है। इस तरह से टी मोटाई का परावैद्युत पदार्थ का हमने यहाँ पर प्लेट भर दिया है और हम इस प्लेट ए को, ये प्लेट ए है, ये प्लेट बी है, ठीक है, और ये जो परावैद्युत पदार्थ का पद, पद भरा गया है उसकी मोटाई क्या है, टी है, इसका थिकनेस टी है सपोज, और इसका परावैद्युतांक क्या है, सपोज के है। अब हम जब इस प्लेट को पॉजिटिव चार्ज देंगे, जब प्लेट ए को हम इस तरह से पॉजिटिव चार्ज देंगे तो पॉजिटिव चार्ज देने पर क्या होगा, ये जो परावैद्युत पदार्थ प्लेट है उसके लेफ्ट साइड में निगेटिव चार्ज इस तरह से डेवलप हो जाएगा। इस तरह से निगेटिव चार्ज डेवलप हो जाएगा और निगेटिव निगेटिव चार्ज डेवलप होने के बाद जो परावैद्युत पदार्थ का प्लेट है इसके आउटसाइड में ये पॉजिटिव चार्ज डेवलप होगा, ये इस तरह से। फिर उसके इनर साइड में निगेटिव चार्ज डेवलप होगा और आउटसाइड का हम कांटेक्ट कहाँ से कर देंगे, अर्थ से। इस प्रकार से इसका जो आउटर सरफेस है, इस आउटर सरफेस को हम अर्थ से कनेक्ट कर देंगे, मतलब अर्थिंग कर देंगे। ये हमने इसको अर्थ से कनेक्ट कर दिया। अर्थ का पोटेंशियल जीरो होता है, V equal to zero होता है, तो आउटसाइड में इसमें चार्ज शो नहीं करेंगे। अब इस फिगर से आप देखो, यहाँ पर दो फील्ड डेवलप हो गए हैं, यहाँ पर दो फील्ड डेवलप हो गए हैं। पहला फील्ड जिसमें वायु या निर्वात है, देखो यहाँ से जो इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस हैं इस तरह से पार होंगे, ये इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो दोनों प्लेटों के बीच की दूरी को हमने पहले जैसे मान लो डी ही माना है, दोनों प्लेटों के बीच की दूरी डी माना है, तो इसके बीच बीच में टी मोटाई का परावैद्युत पदार्थ भरा हुआ है। इस तरह से अब इसके बीच में दो माध्यम क्रिएट हो जाएंगे। एक माध्यम क्या होगा, जो खाली दोनों तरफ गैप दिखाई दे रहा है, जो आपको खाली स्पेस दिखाई दे रहा है, उस खाली स्पेस में क्या है, एयर और वैक्यूम है, वायु या निर्वात है। और बीच में जो आपको ब्लू कलर का बॉक्स दिखाई दे रहा है वो डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल है, परावैद्युत पदार्थ है। तो दो फील्ड यहाँ पर बनेंगे, तो नेचुरली जब दो फील्ड बनेंगे तो दो विद्युत क्षेत्र बनेगा।
और जब दो विद्युत क्षेत्र बनेगा तो दो विभव बनेंगे, और इस प्रकार से दो विभव निकालने के बाद परिणामी विभव निकालेंगे, और परिणामी विभव को हम क्या करेंगे, फिर धारिता वाले फार्मूला में C equal to Q upon V वाले फार्मूला में पुटअप कर देंगे, तो कैपेसिटर का कैपेसिटी कैलकुलेट हो जाएगा। तो ये जो क्वेश्चन है पैरेलल प्लेट कैपेसिटर से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ज़्यादातर इसी क्वेश्चन को एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, चलिए तो हम कैलकुलेशन स्टार्ट करें। वर्किंग स्टेप क्लियर है, और यदि आपने प्रीवियस क्लास अच्छे से पढ़ा होगा तो यहाँ पर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। तो सबसे पहले हम गणना जब करेंगे तो पहले पार्ट में हम करेंगे वायु या निर्वात के लिए। वायु या निर्वात के लिए, वायु या निर्वात के लिए हम देखें तो जितने एरिया में वायु या निर्वात है तो वायु या निर्वात के लिए हम क्या करेंगे, प्लेटों के मध्य। अब देखो ये मैंने एक हेडिंग बना दिया, मतलब आगे जो कुछ भी कैलकुलेशन होगा वो पूरा का पूरा कैलकुलेशन वायु या निर्वात पर बेस्ड होगा। ठीक है, वायु या निर्वात के लिए होगा। तो सबसे पहले हम देखें प्लेटों के मध्य विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, प्लेटों के मध्य विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो कि वायु या निर्वात के लिए है, उसको मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं ई नॉट से, ई नॉट से उसको रिप्रेजेंट कर रहा हूं इस प्रकार से। ये हो गया ई नॉट इक्वल. तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हम प्रीवियस क्लास में क्या निकाले थे, sigma upon epsilon naught, sigma A minus minus sigma B upon two epsilon naught, सब आपको याद होगा। एक बात मैं आप लोगों को रेगुलर याद दिला रहा हूं और वो आपके इंप्रूवमेंट का सबसे इंपॉर्टेंट फार्मूला है कि आप रेगुलर क्लास प्रिपेयर करके आओ। जितने भी स्टूडेंट प्रीवियस क्लास को प्रिपेयर करके आते हैं वो इमीडिएट उनको समझ में आना शुरू हो जाता है, और जो प्रीवियस क्लास या तो रिपीट करके नहीं आते या वो क्लास वो मिस किए रहते हैं तो वो फिर उनको समझने में प्रॉब्लम आता है। ठीक है, तो ई नॉट इक्वल टू कितना हो जाएगा, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट. यह हो गया प्लेटों के मध्य विद्युत क्षेत्र की तीव्रता तथा विभव। इसके बाद हम क्या निकालेंगे, विभव। तो जब हम विभव निकालेंगे तो विभव को हम क्या कहेंगे, वी नॉट. और विभव क्या होता है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता इनटू दोनों के बीच का डिस्टेंस। तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या है, ई नॉट है, ये हो गया, और इनटू दोनों के बीच की दूरी। तो दोनों के बीच की दूरी कितनी है, फिगर को ध्यान से देखो, दोनों प्लेटों के बीच की दूरी डी है और उसके टी मोटाई पर परावैद्युत पदार्थ रखा हुआ है। ये जो आप देख रहे हो सेंटर में परावैद्युत पदार्थ, इतने को उसमें से माइनस कर दो तो परावैद्युत पदार्थ की मोटाई टी है और उसको हम उसमें से माइनस कर दें तो कितना हो जाएगा, डी माइनस टी। इस प्रकार से ये डिस्टेंस हो जाएगा डी माइनस टी। ये हो गया विभव। अब यहाँ पर एप्सिलॉन ई नॉट का वैल्यू को पुट कर देते हैं, तो therefore V naught equal to क्या हो जाएगा, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट और under bracket D minus T, ये हो जाएगा। तो विभव हमने निकाल लिया। ये हमने जो गणना किया है यह किसके लिए है, वायु या निर्वात के लिए है। अब हम क्या करें, वायु या निर्वात के बाद हम अब माध्यम के लिए कैलकुलेशन करेंगे। तो यहाँ पर आप एक बार देखो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। न्यूमेरिकल्स और ऑब्जेक्टिव चैप्टर कंप्लीट करने के बाद करेंगे, ठीक है। अब हम जो गणना करेंगे वो परावैद्युत पदार्थ के लिए है। तो परावैद्युत पदार्थ के लिए भी हम क्या निकाल लें, सबसे पहले विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, और इस विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को यहाँ पर हमने ई नीचे में छोटा सा स्मॉल टी लिख के रिप्रेजेंट कर दिया। यहाँ पर स्मॉल टी मतलब टी थिकनेस, स्मॉल टी मतलब टी थिकनेस के रिप्रेजेंट करने से काइनेटिक एनर्जी के साथ में कंफ्यूजन कंफ्यूजन हो जाता है, इसलिए हमने उसका कर दिया टी, ई टी से हमने रिप्रेजेंट कर दिया। तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो अब यहाँ पर चूंकि ये फार्मूला देखो सिग्मा अपन एप्सिलॉन नॉट है, लेकिन यहाँ पर के परावैद्युतांक है, तो सिग्मा अपन हो जाएगा के इंटू एप्सिलॉन नॉट। ये तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता sigma upon K into epsilon naught हो जाएगा। इसलिए विभव, इसलिए आप विभव निकालोगे, उसको भी हम वी वी टी कह देते हैं, तो हो जाएगा ई टी और इंटू विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पराविद्युत पदार्थ पर, पराविद्युत पदार्थ की मोटाई कितनी है टी, तो टी का मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा दैट इक्वल ये वैल्यू यहाँ पर ला के रख दें तो sigma upon K into epsilon naught into T हो जाएगा। इस प्रकार से हमने निकाल लिया विभव। अब देखो जब हम दोनों के लिए विभव निकाल लेंगे तो अब हम निकालेंगे कुल विभव, या कुल विभव को हम यहाँ पर विभवांतर भी कह सकते हैं, ठीक है। तो देयरफॉर अब हम निकालेंगे विभवांतर, विभवांतर V इक्वल टू हो जाएगा V naught plus V T, V naught plus V T, जो कि रिजल्टेंट पोटेंशियल है, कुल विभव है, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखो इसका वैल्यू हम दोनों को पुटअप करें तो उसका वैल्यू क्या है, ये वैल्यू हमने निकाला हुआ है sigma upon epsilon naught D minus T, sigma upon epsilon naught D minus T और प्लस इसका वैल्यू क्या है sigma upon K epsilon naught into T, ये हो गया। दैट इक्वल इसमें से देखो जो कॉमन है हम कॉमन निकाल लेते हैं, तो sigma upon epsilon naught common है, तो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट हमने कॉमन किया तो अंदर यहाँ से क्या बचेगा D minus T plus T upon K, ये हो जाएगा इसका पोटेंशियल भी। पोटेंशियल भी निकालने के बाद हम क्या निकालेंगे, इसकी धारिता। यहाँ तक क्लियर। तो सबसे पहले हमने वायु या निर्वात के लिए पोटेंशियल निकाला, वायु या निर्वात के लिए हम परावैद्युत माध्यम के लिए पोटेंशियल निकालेंगे, फिर हम कुल पोटेंशियल निकालेंगे और इस कुल पोटेंशियल के मान को हम अब धारिता वाले फार्मूला में रखेंगे, ठीक है। तो इसलिए धारिता, इसलिए धारिता C equal to धारिता C equal to Q upon V से, धारिता का फार्मूला होता है C equal to Q upon V। इस फार्मूला में हम वैल्यू पुटअप कर दें तो वैल्यू पुटअप करने के बाद हमको क्या मिलेगा, ये आप देखो ध्यान से। ये Q को हम लिख सकते हैं क्या, सिग्मा इंटू ए। ये सब आपको प्रीवियस क्लास में पढ़ाया जा चुका है कि Q आवेश है और आवेश होता है आवेश घनत्व गुणित क्षेत्रफल, ठीक है। तो ये हो जाएगा सिग्मा इंटू ए, और इस फार्मूला को यहाँ पर हम पुटअप कर देते हैं तो सिग्मा अपान एप्सिलॉन not और अंडर ब्रैकेट हो जाएगा क्या, D minus T plus T upon K। ये ये वैल्यू हमने यहाँ पर पुट कर दिया। वैल्यू पुटअप करने के बाद देखो कौन कौन सा वैल्यू कैंसिल आउट होता है, तो सिग्मा सिग्मा के साथ कैंसिल आउट हो जाएगा और एप्सिलॉन not ऊपर चला जाएगा, तो हो जाएगा C equal to A epsilon naught, therefore therefore C equal therefore C equal to A into epsilon naught upon D minus, यहां पर देखो D minus T plus T upon K, D minus T plus T upon K, ये होगा। क्लियर? तो यहां तक लिखो आप, ये हो जाएगा इसका C का value A into epsilon naught upon D minus T plus T upon K। आगे इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करें, थोड़ा और सिंप्लीफाई करने पर क्या हो जाएगा देखो, that implies C equal to A epsilon naught upon D minus, अब हम ये दोनों टर्म में से माइनस टी को कॉमन करते हैं। यदि हम इन दोनों में से माइनस टी को कॉमन करें तो माइनस टी को कॉमन करने से यहाँ पर प्लस वन बचेगा, और चूंकि यहाँ पर प्लस है तो प्लस का माइनस हो जाएगा, और माइनस टी कॉमन हो चुका है तो वन अपॉन के बचेगा। इस तरह से C equal to A epsilon naught upon D minus T one minus one upon K, ये समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता होगा जब दोनों प्लेटों के मध्य टी मोटाई का परावैद्युत पदार्थ का प्लेट भरा हो। क्लियर? ये है final equation, A epsilon naught upon D minus T under bracket one minus one upon K। ले लीजिए स्क्रीनशॉट इसका, ये वाले स्लाइड का भी आप स्क्रीनशॉट ले लो। ओके, वेरी गुड। अब यहाँ पर हम एक क्वेश्चन पर डिस्कस करते हैं, एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर हम यहाँ पर डिस्कस करें, ध्यान से सुनना। क्वेश्चन ये है, यदि समांतर प्लेट संधारित्र के मध्य, आप चाहो तो क्वेश्चन को लिख लो, यहाँ पर मैं राइट नहीं कर रहा हूं। यदि समांतर प्लेट संधारित्र के मध्य परावैद्युत पदार्थ का प्लेट रखा जाए तो उसकी धारिता पर क्या प्रभाव पड़ेगा। जैसे आपको दो नंबर का क्वेश्चन आता है, व्हाट हैपेंड करके आता है क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में जैसे पूछता है, तो क्या होगा यदि समांतर प्लेट संधारित्र के मध्य परावैद्युत पदार्थ का प्लेट रखा जाए तो क्या होगा। मैं क्वेश्चन ही लिख लिख ही देता हूं। यदि समांतर प्लेट, यदि समांतर प्लेट संधारित्र के प्लेटों के मध्य, प्लेटों के मध्य परावैद्युत पदार्थ का, के मध्य परावैद्युत पदार्थ का प्लेट रखा जाए तो धारिता पर क्या प्रभाव पड़ेगा। इस तरह का कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन कभी-कभी दो नंबर का आता है, धारिता पर क्या प्रभाव पड़ेगा। यह क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में पूछा जा सकता है, क्या प्रभाव पड़ेगा। चलिए बताइए, बताइए आंसर क्या प्रभाव पड़ेगा। आप क्या प्रभाव पड़ेगा बस ये बता दो, बाकी मैं उसको डिटेल में आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा। यदि समांतर प्लेट संधारित्र के प्लेटों के मध्य परावैद्युत पदार्थ का प्लेट रखा जाए तो धारिता पर क्या प्रभाव पड़ेगा। सी नॉट, सी नॉट मतलब जब परा, जब समांतर प्लेट संधारित्र के मध्य वायु या निर्वात हो तो उसकी जो धारिता होती है ए एप्सिलॉन not upon D, तथा, तथा हमने अभी ये जो निकाला सी, तो इसको मैं क्या कर रहा हूँ सी, खाली सी से इसको प्रदर्शित कर रहे हैं। तो सी इक्वल टू ये फार्मूला हम देखे हैं ए एप्सिलॉन not, या इसको मैं सी वन सी टू कह देता हूँ, इसको मैंने कह दिया सी वन, इसको कह दिया सी टू। तो ए एप्सिलॉन not और ये हो जाएगा D minus T one minus one upon K. अब दोनों को आप ध्यान से देखिए, दोनों को आप ध्यान से देखिए तो आपको क्या पता चलेगा। ऐसा क्वेश्चन में लिखना है, आंसर जब हम इसका लिखेंगे तो इसी तरह लिखेंगे। चूंकि समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता जब प्लेटों के मध्य वायु या निर्वात हो तो होता है C one equal to A epsilon naught upon D, और जब प्लेटों के मध्य टी मोटाई का परावैद्युत पदार्थ का प्लेट रखा हो तो उस कंडीशन में C equal to A epsilon naught upon D minus T one minus one upon K, ये हम जानते हैं। अब यहाँ से देखो कि ए एप्सिलॉन not में यहाँ पर डी का भाग हो रहा है, यहाँ पर डी का भाग हो रहा है, और सी, सी टू में देखो ए एप्सिलॉन not में डी माइनस इतने का भाग हो रहा है, मतलब इसमें डी में कुछ घट रहा है। और भिन्न की प्रॉपर्टी से हम जानते हैं कि जब किसी भिन्न का अंश समान हो तो जिसका हर छोटा होता है वह भिन्न बड़ा होता है। ये आपने बचपन में पढ़ा होगा कि यदि दो भिन्न में अंश समान हो, दो भिन्न का जो न्यूमरेटर है उसका अंश समान हो, तो जिसका हर छोटा होता है वह भिन्न बड़ा होता है। तो देखो इसका हर क्या है, छोटा है, इसलिए बड़ा होगा। तो देयरफॉर इसको हम क्या लिख सकते हैं, C two greater than C one, C one C two greater than C one. इस प्रकार से क्या हो जाएगा, धारिता बढ़ेगी, अतः, अतः धारिता में वृद्धि होगी।
मतलब यदि समांतर प्लेट संधारित्र के प्लेटों के बीच में यदि हम परावैद्युत पदार्थ का प्लेट डाल दें तो उसकी धारिता बढ़ जाएगी। ठीक है, जैसे आपने एक एक्सपीरियंस देखा होगा अपने डेली लाइफ में, आपको मैं एक एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। मान लो आप एक गिलास में दूध लेते हैं, पूरा गिलास दूध से मान लो भरा हुआ है। अब आप यदि उसमें एक ब्रेड डुबा दो या आप एक बिस्किट डुबा दो, तो आप देखे हो कि जो सतह है, दूध का जो सतह है वो नीचे चलाता है, मतलब उसमें फिर हम और दूध डाल सकते हैं, और ऐसा अपन करते हैं। एग्जैक्टली उसी तरह से यहाँ पर हो रहा है कि जैसे एक गिलास में दूध था, हमने ब्रेड का एक स्लाइड डाल दिया, तो ब्रेड ने क्या किया, अपने अंदर दूध को अवशोषित कर लिया, तो वहाँ पर दूध डालने का और जगह बन जाता है। ठीक उसी प्रकार से मान लो हमारे पास दो प्लेट हैं और उसके बीच में वायु या निर्वात है, तो उसकी जो धारिता होती है, उसके इलेक्ट्रिकल चार्ज को स्टोर करने की जो कैपेसिटी होती है, उसमें यदि बीच में पराविद्युत पदार्थ का प्लेट डाल दिया जाए, जैसे यहाँ पर प्लेट डाला गया है, तो इस प्लेट को डालने पर, इस प्लेट को डालने पर क्या होता है, वह कुछ आवेश अपने अंदर ले लेता है। यहाँ पर फिगर में देख रहे हो कि दोनों साइड माइनस और प्लस, दोनों साइड माइनस और प्लस कुछ चार्जेस को क्या करता है, वो अपने अंदर ले लेता है। इस तरह से अपने अंदर लेने के कारण उसमें और आवेश दिया जा सकता है, इसलिए उसकी धारिता बढ़ जाती है। आप ऐसा प्रैक्टिकली समझ सकते हो। बाकी थियोरेटिकली यहाँ पर प्रूफ है कि क्या होता है, C two greater than C one होता है। ओके, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और सॉरी टॉपिक है, और ये टॉपिक प्रायः एग्जाम में पूछा जाता है, सबसे ज़्यादा संधारित्र पर पूछे जाने वाला क्वेश्चन है ये। चलिए इस पर मैं आपको एक न्यूमेरिकल भी करा देता हूं। ठीक है, न्यूमेरिकल्स का क्लास तो हमारा अलग से होता है, लेकिन इसको एक्सप्लेन करने के लिए मैं यहाँ पर एक न्यूमेरिकल्स आपको करा रहा हूँ। इस क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़ो। एक समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता 10 माइक्रोफैराड है। एक समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता 10 माइक्रोफैराड है, जबकि उनकी प्लेटों के मध्य वायु है। समांतर प्लेट संधारित्र की जो धारिता है 10 माइक्रोफैराड है और अभी उनके बीच वायु है। अब आगे क्या बोलता है, दोनों प्लेटों के मध्य आधी दूरी तक 2 परावैद्युतांक वाला माध्यम डाल दिया जाए। आधी दूरी तक मतलब, आधी दूरी तक मतलब क्या कि मान लो दोनों प्लेटों के बीच की दूरी d है, तो आधी दूरी मतलब 50% को भरना है, तो कितना बड़ा प्लेट डाला जाएगा, d by two, d by two मतलब यहाँ पर क्या है उसका वैल्यू d by two है टी का। तो चलो इसको हम सॉल्व करें। तो इसके सॉल्यूशन में सबसे पहले देखो हमको क्या क्या गिवन है। सबसे पहले हम देखें कि हमारे क्वेश्चन में गिवन क्या है। तो बोलता है समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता 10 माइक्रोफैराड है, मतलब उसकी जो धारिता है जिसको मैं सी नॉट कह दूं वो 10 माइक्रोफैराड, जिसको हम लिख सकते हैं ten into ten to the power minus six farad, ये हमको गिवन है। उनकी प्लेटों के मध्य वायु है, हाँ वायु है अभी। यदि प्लेटों के मध्य आधी दूरी तक, मतलब टी जो थिकनेस होता है वो डी बाई टू दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, तो उसकी धारिता कितनी हो जाएगी, उस समय उसकी धारिता कितनी हो जाएगी, ये हमको निकालना है, ठीक है। <clears throat> चलिए, तो यहाँ पर चूंकि हमको पता है कि सी नॉट इक्वल टू होता है A epsilon naught upon D, C naught equal to A epsilon naught upon D, और सी नॉट का वैल्यू दिया हुआ है टेन माइक्रोफैराड, मतलब ten into ten to the power minus six farad. तो हमको सी नॉट का वैल्यू दिया, मतलब A epsilon naught upon D का वैल्यू दे दिया। इसलिए अब हम निकालना चाहें क्या, अब हम निकालना चाहें सी डैश, मतलब जब उनके बीच में प्लेट भरा जाए तो उसका फार्मूला क्या होता है, A epsilon naught upon D minus T one minus one upon K, ये फार्मूला होता है। आगे इसको सिंप्लीफाई किया जाए तो A epsilon naught upon D minus, देखो क्वेश्चन में टी जो है वह डी बाई टू दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर वैसे इसमें फार्मूला को इस फॉर्म में ना यूज़ करके थोड़ा मैं सरल रूप वाला फार्मूला यूज़ कर रहा हूँ तो ज़्यादा आसान है। जहाँ जैसा ज़रूरत हो वैसे यूज़ करना चाहिए। तो डी माइनस, यहाँ पर देखो मैं कॉमन जब नहीं निकाला था तो D minus T plus T upon K, D minus T plus वो ज़्यादा आसान है, D minus T plus T upon K, दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं। उसको यूज़ करूंगा तो फिर एक लाइन और ज़्यादा सॉल्व करना पड़ेगा सिंप्लीफाई करने के लिए, ठीक है। तो ये हो जाएगा that equal, यहाँ पर देखो A epsilon naught upon D minus, अब टी का वैल्यू कितना है डी बाई टू, तो ये हो जाएगा डी बाई टू और प्लस यहाँ पर भी इसका वैल्यू हो जाएगा D by two into K, ये होगा। इस तरह से इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम क्या करें, देखो A epsilon naught upon D का value, A epsilon naught upon D का वैल्यू इतना है, तो हम यहाँ पर डी को कॉमन कर लेते हैं अंदर से, ठीक है। अंदर से हम उसको यदि कॉमन कर लें तो क्या बचेगा अपने पास, that equal, यहीं पर एक बार सॉल्व करूं फिर नेक्स्ट स्लाइड में जाऊंगा। डी को मैं कॉमन कर रहा हूं, A epsilon naught upon D, तो अंदर में बच जाएगा one minus one upon two, one minus one upon two और प्लस के अपॉन टू, ये बचेगा, क्योंकि डी को हमने कॉमन कर लिया। डी को कॉमन करने के पीछे हमारा पर्पस क्या है, क्योंकि ए एप्सिलॉन नॉट अपॉन डी का वैल्यू इतना दिया हुआ है, तो इतने के वैल्यू को हम यहाँ से ला के इसमें पुटअप कर सकते हैं, ठीक है, इसलिए हम उसको भर दिए। यहाँ पर दो परावृतांक वाला माध्यम डाला गया है, सॉरी टू का वैल्यू को, के का वैल्यू भी पुट ही कर देता हूँ, के का वैल्यू को पुट ही कर देता हूँ। परावृतांक दो दिया हुआ है तो के का वैल्यू टू पुट करेंगे तो हो जाएगा टू अपॉइंट टू। एक काम करता हूँ, वैल्यू को एक साथ पुट करूंगा, अदरवाइज कंफ्यूजन होता है। चलिए यहां तक तो क्लियर, यहां तक आप स्क्रीनशॉट ले लो। That implies C dash equal A epsilon upon D का value ten into ten to the power minus six, ten into ten to the power minus six ये होगा, और वन माइनस नीचे में, ठीक है, अपान में कितना हो जाएगा, one minus one upon two plus two upon two, one minus one upon two plus two upon two, क्या का वैल्यू पुट कर दिया, that implies C dash equal ten into ten to the power minus six upon, यहाँ पर देखो one minus one upon two plus one, that implies C dash equal ten into ten to the power minus six upon, यहाँ से देखो वन प्लस वन टू होगा और two minus one upon two, two minus one upon two, तो टू एलसीएम आएगा, फोर माइनस वन मतलब थ्री अपॉन टू, ये थ्री अपॉन टू होगा, तो थ्री को मैं नीचे लिखा और अपॉन टू में इसको ऊपर ट्रांसफर कर दिया, ठीक है। तो ये हो जाएगा twenty, twenty into ten to the power minus six upon three, यहाँ पर हम डिवाइड करें तो C dash equal to twenty upon three को डिवाइड करो भाई, कितना आएगा ट्वेंटी अपॉन थ्री। कहीं पर टू लिखना भूल गया क्या मैं, A epsilon upon D ten into ten to the power, अच्छा डी बाई टू, ठीक है, D minus D by two plus D by two K, T का वैल्यू डी बाई टू ही है ना, ठीक। ए एप्सिलॉन अपॉन डी को हमने कॉमन किया, one minus one upon two plus K upon two, K का वैल्यू कितना दिया हुआ है टू, इसका वैल्यू थर्टीन कैसे आया है, one minus one upon two plus two upon two, one plus one two, आधी दूरी तक परावैद्युतांक, टू परावैद्युतांक वाला, ठीक है। अरे टी बाई के होता है फार्मूला में, फार्मूला में टी बाई के होता है, मैंने के को ऊपर लिख दिया, टी बाई के, क्या ध्यान मेरा था नहीं, टी बाई के, तो टी तो टी रहेगा और टी अपान के है ये ना, तो टी का वैल्यू कितना होगा डी बाई टू, के को मैं अंश में लिख दिया था, ऐसा होगा, मतलब यहाँ पर डी को कॉमन करने पर वन अपॉइंट टू के होगा, वन अपॉइंट टू के होगा, और वन अपॉइंट टू के होगा तो ये वन अपॉइंट टू के मतलब one upon two into two, तो ये हो जाएगा वन अपॉइंट फोर, ये वन अपॉइंट फोर होगा, और ऐसा होने से पूरा चेंजेस हो जाएगा, ये ये वन अपॉइंट फोर होगा। तो अब इसको हम सॉल्व करें तो one minus one upon two में हो जाएगा one upon two plus one upon four, यहाँ फोर एलसीएम आएगा तो हो जाएगा two plus one three by four, ये थ्री बाई फोर होगा, सॉरी यहाँ पर मैं के को उल्टा लिख दिया था, यहाँ पर जो के का वैल्यू है यहाँ तक मैं उसको हर में लिखा था, बाद में उसको धोखे से अंश में लिख दिया, इसलिए ऐसा हो गया, क्योंकि 13.3 इसका आंसर आया हुआ है, इसमें तो आ नहीं रहा था आंसर। तो C dash equal to four ऊपर चला जाएगा, तो 10 into ten to the power minus six into four upon three होगा। That implies C dash equal, अब ये कितना हो गया 40 into ten to the power six upon three, that implies C dash equal to ये आएगा 13.3 into ten to the power minus six, ये कुलाम, और यदि माइक्रो कुलाम में लिखना चाहें तो 13.3 माइक्रो कुलाम, माइक्रो फैराड, सॉरी ये फैराड और ये हो जाएगा माइक्रो फैराड, ये इसका आंसर होगा। इस प्रकार से ये न्यूमेरिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, NCERT का प्रॉब्लम है, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप ऐसा इसको सॉल्व कर सकते हो जो इसी पर बेस्ड है, जो इस पर बेस्ड है, समांतर प्लेट संधारित्र के बीच में टी मोटाई का पराविद्युत पदार्थ रखा जाए, इस पर बेस्ड है। स्थिर वैद्युत तथा धारिता में आज हम पढ़ेंगे गोली संधारित्र, स्फेरिकल कैपेसिटर। आज का हमारा टॉपिक है स्फेरिकल कैपेसिटर। गोली संधारित्र क्या होता है, देखो मैंने प्रीवियस क्लास में डिस्कस किया था कि कुछ कैपेसिटर के टाइप्स कुछ बोर्ड से हट गए हैं, कुछ बोर्ड में हैं, कुछ स्टेट बोर्ड में, सीबीएसई बोर्ड में सिर्फ दो कैपेसिटर हैं। पैरेलल प्लेट सिलेबस चेंज होते रहता है, और कुछ बोर्ड में चारों कैपेसिटर हैं। तो मैं तो आपको चारों कैपेसिटर पढ़ा रहा हूं क्योंकि अपने को सभी बोर्ड को कवर कर रहे हैं, तो हम पूरे चारों कैपेसिटर पर डिस्कस कर रहे हैं। बाकी जिसके बोर्ड में नहीं होगा वो आप उसको स्किप करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से आप पढ़ सकते हो, बाकी आपके सिलेबस में नहीं है तो आप उसको एग्जाम के टाइम में हटा सकते हो, बाकी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में तो रहता है। तो सिलेंड्रिकल कैपेसिटर, अब आप समझ गए होंगे कि सिलेंड्रिकल कैपेसिटर में क्या होगा, सॉरी स्फेरिकल, सिलेंडर इसके बाद पढ़ेंगे। तो स्फेरिकल कैपेसिटर में दो स्फेयर होगा। ये सपोज हमने एक स्फेयर लिया और इसके अंदर में हमने सपोज ये दूसरा स्फेयर लिया, इस तरह से टू स्फेयर हैं। इनका अरेंजमेंट कैसे किया गया है, ये जो बाहर में आप इस स्फेयर देख रहे हो, माने गोला देख रहे हो, खोखला गोला है ये, यहाँ पर कुछ अपन इंडिकेट कर दें इसके रेडियस। सपोज इसका रेडियस स्मॉल है, इसका रेडियस स्मॉल भी है, और अंदर के कैपेसिटर को हमने चार्ज दिया हुआ है।
अंदर के स्फीयर को हमने चार्ज दिया हुआ है और इसका जो रेडियस है ये स्फीयर ए है और बड़ा वाला का नाम हमने स्फीयर बी दिया है। स्फीयर ए का रेडियस सपोज स्मॉल ए है और स्फीयर बी का रेडियस सपोज हमने स्मॉल बी लिया हुआ है। तो इस प्रकार से एक गोले के अंदर दूसरा गोला रखा हुआ है और जब हम अंदर के गोले को आवेश देते हैं, तो अंदर के गोले को जब हम प्लस चार्ज देते हैं तो प्लस चार्ज देने पर ये वाले गोले के आंतरिक सतह में माइनस चार्ज डेवलप हो जाता है और इसके आउटर सरफेस का, इसके बाहरी सतह का संपर्क हम पृथ्वी से कर देते हैं। इस तरह से हम पृथ्वी से इसका संपर्क कर देते हैं। क्लियर? इस तरह से V equal to V naught, sorry V equal to zero, ये ये हो गया कैपेसिटर का फिगर। तो कॉन्सेप्ट क्या है इसका? एक अंदर में स्फीयर है और वह एक बड़े स्फीयर के अंदर में रखा हुआ है। जब अंदर के स्फीयर को हम चार्ज देते हैं तो इस तरह से चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होता है और ये काम करता है स्फेरिकल कैपेसिटर का। एक्चुअल में अलग अलग डिजाइन का कैपेसिटर बनाया क्यों जाता है? आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आना चाहिए कि सर एक कैपेसिटर तो बन गया पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, तो फिर इतने तरह के डिजाइन के कैपेसिटर बनाने का क्या जरूरत पड़ा? तो वास्तव में different different size and shape के कैपेसिटर बनाने का जरूरत इसलिए पड़ा क्योंकि जब हम कोई डिवाइस डिजाइन करते हैं, जब कोई हम मशीन बनाते हैं या कोई इलेक्ट्रॉनिक सर्किट अपन बनाते हैं, तो सर्किट बनाते समय अपने को उस सिचुएशन में जिस तरह के डिज़ाइन का रिक्वायरमेंट होता है वैसा हम कैपेसिटर बना लेते हैं। और सबका कैपेसिटर का बेसिक कॉन्सेप्ट वही है, बस उसका फिजिकल कंस्ट्रक्शन, फिजिकल डिज़ाइन अलग है और उसके फार्मूले चेंज हो जाते हैं उसके अकॉर्डिंग, इसलिए अलग अलग टाइप के कैपेसिटर बनाए गए। प्रैक्टिकली तो सबसे ज़्यादा सिलेंड्रिकल कैपेसिटर ही यूज़ होता है। आपने देखा होगा पंखे में, कूलर में या किसी बड़े मोटर में आपने देखा होगा तो कैपेसिटर आपको आगे मैं सिलेंड्रिकल पढ़ाऊंगा तो समझाऊंगा उसको, तो सिलेंड्रिकल कैपेसिटर सबसे ज़्यादा यूज़ होता है प्रैक्टिकल लाइफ में। चलिए तो अब इसकी कैपेसिटी का हम कैलकुलेशन करें तो कैपेसिटी कैलकुलेशन के वर्किंग स्टेप तो बिल्कुल वैसे ही होंगे जैसे अभी तक हम करते आए हैं। तो गणना करें इसकी। सबसे पहले हम क्या करते हैं, अच्छा इसमें इसका कैलकुलेशन सबसे आसान है इसलिए क्योंकि यहाँ पर दो विद्युत क्षेत्र नहीं निकालना पड़ता। अभी तक आपने देखा समांतर प्लेट संधारित्र के, के लिए हम सबसे पहले तीव्रता निकालते थे, तीव्रता की सहायता से फिर विभव निकालते थे, फिर विभव को हम C equal to Q upon V में पुट करते थे। लेकिन यहाँ पर इस कैपेसिटर में हमको सीधा सीधा विभव निकाल सकते हैं। क्यों सीधा सीधा विभव निकाल सकते हैं? क्योंकि हमने इससे पहले बिंदु आवेश के कारण विभव की गणना की है। तो जब हमको बिंदु आवेश के कारण विभव का पता है तो हम सीधा उस फार्मूला को यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो हम लिख लें सबसे पहले गोले ए पर विभव, गोले ए पर विभव, गोले ए पर जो विभव होगा जिसको हम वी ए कहेंगे, इक्वल टू हो जाएगा one upon four pi epsilon naught और क्यू अपान, क्यू अपान देखो इसका रेडियस क्या है ए, तो ये हो जाएगा क्यू अपान ए। ये हो गया गोले ए पर विभव। ठीक है, अब हम निकालते हैं गोले बी पर विभव। गोले बी पर विभव, यहाँ पर हम विभव निकालें तो वी बी इक्वल टू हो जाएगा one upon four pi epsilon naught, इसमें माइनस क्यू चार्ज है तो माइनस क्यू अपान बी ये होगा। या यहाँ पर माइनस नहीं लेंगे तो विभवांतर निकालते समय हमको वहाँ पर माइनस लेना पड़ेगा। तो हमने यहाँ पर गोले ए पर विभव निकाल लिया, गोले बी पर विभव निकाल लिया, इसलिए कुल विभव या परिणामी विभव, कुल विभव V बराबर क्या हो जाएगा, V A plus V B, V A plus V B. ये दोनों वैल्यू को हम पुटअप करें तो फिर हमको क्या मिलेगा, देखो therefore V equal one upon four pi epsilon naught Q upon A, और ये माइनस हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q upon B, that equal, दोनों में जो कॉमन क्वांटिटी है कॉमन कर लेते हैं, one upon four pi epsilon naught into Q common है तो यहाँ से हो जाएगा one upon A minus one upon B, ये होगा। दैट इक्वल आगे ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q, यहाँ पर एलसीएम आएगा ए बी, तो ए बी हमने यहाँ पर एलसीएम ले लिया, अब ये हो जाएगा बी माइनस ए। इस तरह से B minus A upon A B, ये क्या हो जाएगा, इसका विभव हो जाएगा, इसका कुल विभव का मान ये हो जाएगा। जैसे हम विभव निकालेंगे तो विभव के बाद हम क्या निकाल सकते हैं, इसकी धारिता, क्योंकि विभव निकालने के बाद धारिता निकालते हैं, धारिता के formula C equal to Q upon V से। तो कैलकुलेशन के जो स्टेप है वो सेम टू सेम है, चाहे कोई भी कैपेसिटर हो, तो वर्किंग स्टेप तो हमारा कॉमन होता है, बस एक बार हमको पता होना चाहिए क्या निकालना है। अब इसलिए हम धारिता निकाल लें, देयरफॉर धारिता, इसलिए इसकी जो धारिता होगी C equal to Q upon V से, इस फार्मूला को हम यूज करें तो इस फार्मूला से C इक्वल टू ये तो Q ही होगा और अपान V का वैल्यू हम यहाँ से पुटअप कर दें तो ये Q upon four pi epsilon naught और ये हो जाएगा B minus A upon A B, ये होगा। यहाँ से Q Q कैंसिल आउट होगा तो Q Q के कैंसिल आउट होने के बाद यहाँ पर जो धारिता हमको मिल जाएगा, देयरफॉर C इक्वल टू ये ऊपर चला जाएगा तो four pi epsilon naught into A B upon B minus A, ये इसका फाइनल इक्वेशन होता है।
ये कैपेसिटर का फाइनल इक्वेशन होता है कि जो स्फेरिकल कैपेसिटर है उसकी कैपेसिटी इतनी होती है। अब यहाँ पर यदि हम इस पूरे गोले के बीच में, जनरली हम यहाँ पर गोले के बीच में यदि हम के परावैद्युतांक का डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल भर दें, परावैद्युत पदार्थ भर दें, तो उस कंडीशन में के परावैद्युत पदार्थ के लिए, ठीक है, ये मैंने अभी निकाला है किसके लिए, सी नॉट मतलब वायु निर्वात के लिए। तो के परावैद्युतांक के लिए यदि के इसका परावैद्युतांक हो, मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ, तो के परावैद्युतांक होने के कंडीशन में उसकी जो कैपेसिटी होगी C equal to four pi epsilon naught into K और A B upon B minus A. परावैद्युत पदार्थ पुट करने पर उसकी कैपेसिटी में हम एप्सिलॉन नॉट के साथ में के का मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो K into A B, K into A B upon B minus A, ये होता है स्फेरिकल कैपेसिटर मतलब गोली संधारित्र। ओके ओके, नेक्स्ट कैपेसिटर है, अगला संधारित्र है बेलनाकार संधारित्र, सिलेंड्रिकल कैपेसिटर। ये कैपेसिटर थोड़ा ध्यान से समझना, इसका डेरिवेशन थोड़ा डिफिकल्ट है कह सकते हो, इसमें बहुत इंटीग्रेशन यूज होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैं अभी आपको बता रहा था कि सिलेंड्रिकल कैपेसिटर ही हम अपने डेली लाइफ में ज़्यादा यूज़ करते हैं। जितना भी डिवाइस डिज़ाइन किया जाता है, कूलर में आपने देखा होगा ऐसा आपको लंबा सा बैटरी सेल की तरह आपको कंडेंसर जिसको बोलते हैं, कंडेंसर आप सबको पता है, आप सबने कंडेंसर देखा हुआ है, वही कैपेसिटर है। तो हम यहाँ पर जो फैन में यूज़ करते हैं या फिर मोटर में यूज़ करते हैं, ये सब आपने देखा होगा, वो कैपेसिटर है। तो जनरली सिलेंड्रिकल कैपेसिटर यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर हम सिलेंड्रिकल कैपेसिटर की कैपेसिटी यूज़ करेंगे। कई बोर्ड से इसको हटा दिया गया है तो आप लोग उसको टेली कर लेना, ठीक है। कुछ बोर्ड में है, जैसे मैंने कल इंक्वायरी किया था तो आप लोगों ने बताया था कि बिहार बोर्ड में है, है ना, और यूपी बोर्ड में है मेरे ख्याल से, देख लेना आप जैसा भी है। पढ़ना अपने को हंड्रेड परसेंट है, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप किसी टॉपिक को हल्के में नहीं ले सकते। चलिए यहाँ पर मैं इस फिगर को बनाता हूँ, थोड़ा इसका फिगर, एक सिलेंडर आप अंदर देख रहे हो, मैं कंप्लीट फिगर बना दूं फिर उसके बाद आपको एक्सप्लेन करूंगा। ये देखो अंदर में जो सिलेंडर है, एक सिलेंडर के अंदर में दूसरा सिलेंडर है। यहाँ पर इनके हम रेडियस वगैरह कंसीडर कर लें, किसका रेडियस कितना है। तो सपोज ये तो इसका एक्सिस है, इसका एक्सिस हम पहले सपोज कर लें, ये सिलेंडर का एक्सिस है जो कॉमन है। अब इसके बाद हम इसका रेडियस देखें तो सपोज इसका जो रेडियस है, ये इसका रेडियस ये रेडियस है और ये रेडियस है, दोनों अलग अलग जगह शो कर रहा हूँ मैं। एक छोटे वाले सिलेंडर का जो सिलेंडर ए है, सपोज इसका नाम हम रख दें, अंदर वाला सिलेंडर का नाम ए है और बाहर वाला सिलेंडर क्या है, बी है। इसका रेडियस स्मॉल ए है जो यहाँ पर शो किया गया है, और इसका रेडियस क्या है यहाँ पर स्मॉल बी है, ये इस तरह से। अब हमने क्या किया है, जो इनर सिलेंडर है उस सिलेंडर को सपोज हमने चार्ज दिया, सपोज इसको हमने प्लस क्यू चार्ज दिया। प्लस क्यू चार्ज देने पर इसमें क्या होगा, इस तरह से चार्ज डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा और इसके इनर साइड में ये माइनस चार्ज डेवलप हो जाएगा ये, और इस सिलेंडर के आउटसाइड का हम कांटेक्ट कर देंगे किससे, अर्थ से। तो बाहरी सरफेस को हमने कनेक्ट कर दिया इस तरह से अर्थ के साथ। तो, तो कैपेसिटर का बेसिक कॉन्सेप्ट है वो तो वही रहेगा, चाहे कैपेसिटर कोई भी हो, V equal to zero earth से कनेक्ट कर दिया। अब इसके कैलकुलेशन में बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है, ध्यान रखना कि यहाँ पर हम क्या करते हैं। सबसे पहले फिगर समझ में आ गया, कई लोग बाद में बोलते हो कि फिर सर फिगर एक बार और समझा दो, तो जब मैं फिगर समझाते रहता हूँ तो पूरे ध्यान से उसको देखा करो, और जब तक आपको फिगर समझ में नहीं आएगा आपको कैलकुलेशन समझ में नहीं आएगा। बार बार मैं आपको एक बात बोलता हूँ कि physics में यदि किसी लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में कोई भी यदि चित्र बन रहा है तो उसमें वन मार्क्स या टू मार्क्स होता है, और कभी भी जब आप आंसर शीट लिखते हो बोर्ड एग्जाम में और उसमें यदि फिगर है तो सबसे पहले जो वैल्यूअर होता है वह फिगर की तरफ अट्रैक्ट होता है। मतलब यदि आपने अच्छा फिगर, अच्छा डायग्राम नहीं बनाया है तो वहीं से आंसर का बैड इंप्रेशन, खराब प्रभाव पड़ जाता है और फिर एवरेज मार्किंग की संभावना रहती है। पाँच नंबर में फिर चार दे देगा, तीन दे देगा, उसको पसंद नहीं आएगा आंसर। इसलिए आपको सबसे पहले कोशिश करना है कि फिगर नीट एंड क्लीन और बहुत अच्छे से बने। तो फिगर, इसीलिए मैं भी बहुत आराम से थोड़ा ठीक ठाक फिगर बनाने का कोशिश करता हूँ, क्योंकि मेरा बहुत लंबा एक्सपीरियंस है, मुझे मालूम है कि स्टूडेंट टीचर को फॉलो करते हैं। जैसे मैं यहाँ रफ टाइप का ऐसा कुछ भी स्क्रैच करके चला जाऊँ तो मेरा काम तो चल जाएगा, मैं आपको समझा दूंगा, लेकिन स्टूडेंट फिर उस तरह से सिंसियर नहीं हो पाते। इसलिए हमारी कोशिश होती है कि हम भी फिगर को ठीक ठाक बनाएं ताकि स्टूडेंट थोड़ा उसे सीखें कि भाई फिगर ऐसे बनाना है, ठीक है। हाँ ठीक। इसके बाद फिर आप देखो कैलकुलेशन का स्टेप तो वही होगा जो सब में होता है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है क्या, यदि हम पूरे चार्ज को, यदि हम जितना ये चार्ज देख रहे हो इस चार्ज को यदि हम इसके सेंटर पर सेंट्राइड मान लें, इसके एक्सिस पर, तो इसके एक्सिस से हम दो पॉइंट कंसीडर करते हैं। ये पॉइंट को बहुत ध्यान से समझना आप। यहाँ पर हम टू पॉइंट्स कंसीडर करते हैं। सपोज हमने इसके एक्सिस से आर डिस्टेंस पर एक पॉइंट लिया, यहाँ पर आर डिस्टेंस पर यहाँ पर मैंने एक पॉइंट लिया P, और इस पॉइंट का इसके एक्सिस एक्सिस से डिस्टेंस सपोज आर है। मतलब हमने इसके एक्सिस से आर डिस्टेंस पर एक पॉइंट लिया। अब इस आर डिस्टेंस पर जो पॉइंट लिया उसमें हमने एक स्मॉल इंटरवल, स्मॉल डिस्टेंस हमने यहाँ पर कंसीडर कर लिया। सपोज ये स्मॉल डिस्टेंस जो मैं यहाँ पर शो कर रहा हूँ वो डी आर है। ये स्मॉल डिस्टेंस बहुत छोटा है, आप थोड़ा सा उसको वॉच करिए तो ध्यान देगा देगा। तो मैं छोटा सा वहाँ पर डिस्टेंस डी आर कैलकुलेट कर लिया, इमेजिन कर लिया, ठीक है। अब हमको इसमें कैलकुलेशन में करना क्या है, सबसे पहले हमको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालना है, क्योंकि आपको मालूम है कि पहले हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालते हैं और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बाद फिर हम उसके लिए विभव निकालते हैं। तो बिंदु P पर जिसका कि सेंटर से डिस्टेंस R है, वहां पर हम सबसे पहले लिखेंगे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो बिंदु P पर, बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। यदि हम बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालें तो हमको मालूम है कि रेखी चालक के कारण, रेखी चालक के कारण जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला होता है, ठीक है, गास प्रमेय का पहला अनुप्रयोग। यदि हम किसी रेखी चालक को आवेश देते हैं तो रेखी चालक से d दूरी पर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला होता है वह क्या होता है, one upon one upon two pi epsilon naught lambda upon R. यहाँ पर हम सपोज कर लेते हैं कि इसमें चार्ज डेंसिटी लेमडा है। सपोज यहाँ पर आवेश घनत्व लेमडा क्या है, आवेश घनत्व है। तो मान लो इसके सेंटर पर आवेश घनत्व लेमडा है, तो किसी रेखी चालक से d डिस्टेंस पर या r डिस्टेंस पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितना होता है, one upon two pi epsilon naught lambda upon R, ये होता है। अब हम क्या करते हैं, एकांक आवेश को इस D R distance, D R distance मतलब स्मॉल डिस्टेंस ट्रेवल कराने में किया गया कार्य निकालते हैं, क्योंकि वही किया गया कार्य फिर क्या कहलाएगा, विभव कहलाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम निकालते हैं एकांक आवेश को, एकांक आवेश को डी आर दूरी ले जाने में, ले जाने में किया गया कार्य। क्यों निकाल रहे हैं अपन किया गया कार्य? क्योंकि ये किया गया कार्य ही विभव या विभवांतर होता है। ये किया गया कार्य निकालेंगे जिसको हम डी डब्ल्यू कहेंगे। तो डी डब्ल्यू इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई और इंटू डी आर, और यहाँ पर हम माइनस साइन यूज करेंगे। माइनस किस लिए? क्योंकि हमको प्लस चार्ज के अगेंस्ट प्रतिकर्षण बल के विरुद्ध कार्य करना पड़ेगा, इसलिए हमने यहाँ पर माइनस साइन यूज किया है। अब ये वाले वैल्यू को हम यहाँ पर लाके पुट कर देते हैं, तो डी डब्ल्यू इक्वल टू हो जाएगा one upon two pi epsilon naught lambda upon R. Therefore D W equal to minus one upon two pi epsilon naught lambda upon R into D R. ये हमने क्या किया, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला यहाँ पर पुट अप कर दिया। अब हमने निकाल लिया है स्मॉल अमाउंट ऑफ वर्क, मतलब डी आर दूरी तय करने में, ले जाने में किया गया कार्य। लेकिन हमको विभवांतर निकालना है तो हमको इस पृष्ठ से, ये जो आप बड़ा बेलन देख रहे हो उसके उस पृष्ठ से ये जो छोटा बेलन है यहाँ तक ले जाने में किया गया कार्य हमको निकालना पड़ेगा। मतलब जैसे <clears throat> विभवांतर की हमने क्या परिभाषा पढ़ा था, एकांक आवेश को विद्युत क्षेत्र में एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य। तो एकांक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य विभवांतर होता है। तो यहाँ पर हमको ले जाना है उसको बी से ए, तो बी से ए तक ले जाने में किया गया कार्य हम निकाल लेते हैं, ठीक है। तो इसलिए, इसलिए एकांक आवेश को, इसलिए एकांक आवेश को कहाँ से, बी से, बी से ए तक, एकांक आवेश को बी से ए तक ले जाने में किया गया कार्य, ले जाने में किया गया कार्य। तो एकांक आवेश को बी से ए तक ले जाने में किया गया कार्य, जिसको हम यदि W कह दें तो W इक्वल टू क्या हो जाएगा, integration of D W. Integration of D W क्यों होगा, क्योंकि ये जो हमने छोटा सा स्मॉल अमाउंट ऑफ वर्क निकाला है, ये जो छोटा छोटा हम कार्य निकाले हैं, इस छोटे छोटे कार्य को हम क्या करें, इंटीग्रेट करें तो हमको टोटल वर्क निकल जाएगा। तो हम कहाँ से ला रहे हैं, बी से ए तक। देखो हमारा लिमिट क्या है, बी से ए तक है। तो यहाँ पर लिमिट भी हम उसी तरह से पुट करेंगे। तो लिमिट यहाँ पर पुट कर, कर देंगे क्या, B to A that equal, अब यहाँ पर ये डी डब्ल्यू का वैल्यू है उसको पुटअप कर देते हैं, तो बी टू ए लिमिट होगा और इसका वैल्यू है, ये माइनस मैंने बाहर कर दिया, तो one upon two pi epsilon naught lambda upon R into D R, ये हो जाएगा एकांक आवेश को बी से ए तक ले जाने में किया गया कार्य। अब आगे इसको हम कैलकुलेट करें तो देखो यहाँ पर इंटीग्रेशन का एक फार्मूला होता है, ध्यान देना, इंटीग्रेशन का एक फार्मूला होता है, मतलब डेफिनेट इंटीग्रेशन का, जब अपर लिमिट को लोअर लिमिट और लोअर लिमिट को अपर लिमिट कर दिया जाता है। देखो यहाँ पर ये लोअर लिमिट क्या है, बी है, और अपर लिमिट ए है। तो जब लिमिट को इंटरचेंज किया जा सक किया जाता है, ये क्या है, प्रॉपर्टीज ऑफ डेफिनेट इंटीग्रेशन है। ये mathematics में पढ़ते हैं, physics में बहुत रेयर यूज होता है। तो जब अपर लिमिट को लोअर और लोअर को अपर कर देते हैं तो सामने माइनस मल्टीप्लाई हो जाता है। तो सामने जब माइनस मल्टीप्लाई होगा तो माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा। इस तरह से हम क्या कर सकते हैं इसको, we therefore ये हो जाएगा W इक्वल टू ना, देयरफॉर W इक्वल टू, अब लिमिट हमने चेंज कर दिया, बी टू ए है उसको हमने लिख दिया ए टू बी, और यहाँ पर कांस्टेंट क्वांटिटी को मैं बाहर कर लेता हूं, तो कांस्टेंट क्वांटिटी है lambda upon two pi epsilon naught, ये कांस्टेंट है, अंदर बच जाएगा, लिमिट हमने चेंज कर दिया ए टू बी, और ये हो जाएगा one upon R D R. अब हम यहाँ पर इसका समाकलन करेंगे one upon R D R का। मैं आप लोग को यहाँ पर इंटीग्रेशन का एक फार्मूला पूछ रहा हूँ, integration of one upon x d x क्या होगा। मैं आप लोगों को कई बार बेसिक मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट पढ़ाया हूँ और हमारे चैनल पर उसके बहुत से वीडियोस हैं कैलकुलस वगैरह के, तो वहाँ से आपको रिपीट करना चाहिए। Integration of one upon x d x क्या होता है बताएगा कोई? Integration of one upon x d x क्या होगा? राखी, मुस्कान, अभिषेक, क्या Ashish, okay very good, Arya Singh, very good very good, शाबाश। तो इसका वैल्यू कितना होता है? लॉग एक्स होता है। One upon x d x, integration of one upon x d x log x होता है। तो इस फार्मूला से हम यहाँ पर इंटीग्रेट, इसको किसी को लिखना है तो लिख लो फार्मूला को, ठीक है ठीक है ठीक है, बिट्टू कुमार सबने सही आंसर दिया है, वेरी गुड। तो अब हम आगे इसको इंटीग्रेशन करें तो इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा इसको, दैट इक्वल हो जाएगा lambda upon two pi epsilon naught और वन अपॉन आर का इंटीग्रेशन हो जाएगा लॉग आर, लिमिट हो जाएगा ए टू बी। अब लिमिट पुट करने का फार्मूला क्या होता है, upper limit minus lower limit. तो यहाँ पर upper limit minus lower limit put करेंगे, दैट इक्वल ये हो जाएगा lambda upon two pi epsilon naught, upper limit क्या है बी, तो हो जाएगा लॉग बी और माइनस लोअर लिमिट हो जाएगा log a, upper limit minus lower limit ये हो जाएगा। अब जैसे हम इसको लिमिट रखेंगे तो हमको मालूम है कि एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में जो किया गया कार्य है उसी कार्य को हम विभव कहते हैं। तो अब हम W को V लिख सकते हैं, तो V इक्वल टू हो जाएगा lambda upon two pi epsilon naught और log m माइनस एन। सबसे डिफिकल्ट कैलकुलेशन सिलेंड्रिकल का ही है, इसलिए बहुत लोग इसको छोड़ भी देते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, log b माइनस ए का फार्मूला हो जाएगा log b upon a, log b upon a, ये हमने विभव निकाल लिया। अब इतने कैलकुलेशन के बाद निकलेगा विभव, इतने कैलकुलेशन के बाद विभव निकलेगा। अब हमको क्या करना है, कैपेसिटी का वैल्यू निकालना है। तो उसका कैपेसिटी निकालना है, धारिता निकालना है। तो इसलिए इसलिए धारिता C equal to Q upon V से, C equal to Q upon V का हम वैल्यू पुटअप करें तो यहाँ पर देखो C इक्वल टू Q को हम क्या लिख सकते हैं, लेमडा इंटू एल, क्योंकि आवेश बराबर होता है आवेश घनत्व गुणित लंबाई। यहाँ पर हमने सिलेंडर की लंबाई को L लिया हुआ है तो लेमडा इंटू एल होगा, और ये वाला वैल्यू हम यहाँ पर पुटअप कर दें lambda upon two pi epsilon naught, Lambda upon two pi epsilon naught log B upon A, ये फार्मूला। अब यहाँ पर यदि हम लंबाई को इकाई ले लें, यदि सिलेंडर का लंबाई है उसको इकाई ले लिया जाए और लेमडा लेमडा यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पर जो फार्मूला अपने को मिलेगा सी इक्वल टू लेमडा को इकाई ले लेंगे, ये ऊपर चला जाएगा तो two pi epsilon naught upon log B upon A, ये इसका फाइनल इक्वेशन होगा, यह इसका फाइनल इक्वेशन होगा सिलेंड्रिकल कैपेसिटर का। इसको हम एक दूसरे फॉर्म में और लिख सकते हैं, वो फॉर्म क्या हो सकता है, ये लाग का बेस में ई है, यहाँ पर लाग का बेस ई है, यदि लाग के बेस को टेन किया जाए, यदि उस कंडीशन में इसका फार्मूला क्या हो जाएगा, that implies C equal to two pi epsilon naught upon two point three zero three का मल्टीप्लाई करेंगे। आपको मालूम है कि नेपेरियन लाग या नेचुरल लाग को जनरल लाग में चेंज करने के लिए two point three zero three का मल्टीप्लाई करते हैं, तो टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री और फिर हो जाएगा ये log of B upon A, log B upon A और इसका बेस फिर क्या होगा, टेन होगा। तो ये फिर इस फॉर्म में भी इसको लिखा जा सकता है। ये है सिलेंड्रिकल कैपेसिटर का कैपेसिटी, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, स्क्रीनशॉट ले लो इसको, जिनके बोर्ड में है ये तैयार करना, एक बार देख लो शुरू से, ये इस तरह से होगा। तो यहाँ पर हमारा ये दो कैपेसिटर, एक तो सिलेंड्रिकल कैपेसिटर और दूसरा स्फेरिकल कैपेसिटर, ये, ये दो, दो कैपेसिटर हमारे कंप्लीट हो गए, ठीक है। तो फोर कैपेसिटर हमारे कंप्लीट हो गए और इतने कैपेसिटर को आपको सबसे पहले बहुत अच्छे से तैयार करना है। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम किसी को? D W equal to E into D R कैसे आया? डी डब्ल्यू मतलब किया गया कार्य, और किया गया कार्य बराबर होता है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता गुणित दूरी। कार्य निकालने के लिए हम बल में दूरी का गुणा करते हैं, इसलिए आया E equal to D into R. Okay, और कोई प्रॉब्लम? संधारित्रों का संयोजन या संधारित्रों का समूहन क्या होता है? देखो, दो या दो से अधिक संधारित्रों को आपस में जोड़ना। जब हम दो या दो से अधिक संधारित्रों को आपस में जोड़ते हैं तब हम उसको क्या कहते हैं, संधारित्रों का समूहन कहते हैं। संधारित्रों को आपस में जोड़ना, उनको कंबाइन करना संधारित्रों का समूहन कहलाता है। जिसमें पहला समूहन है श्रेणी समूहन, श्रेणी क्रम में संयोजन। तो देखो श्रेणी क्रम में संयोजन होता क्या है, जब दो या दो से अधिक संधारित्रों को इस प्रकार से जोड़ा जाए कि यहां पर मैं कुछ नोट लिख रहा हूं, इस नोट को आप सबसे पहले ध्यान में रखना कि श्रेणी संयोजन में, श्रेणी संयोजन में आवेश, आवेश क्या होता है, नियत होता है।
श्रेणी समूहन में आवेश नियत होता है। आवेश का जो मान होता है वह सीरीज कॉम्बिनेशन में कांस्टेंट होता है, नियत मतलब कांस्टेंट होता है, और उसका विभव जो होता है, विभव वह परिवर्तित हो जाता है, विभव परिवर्तित हो जाता है। देखिए जनरली होता क्या है कि कोई भी स्टूडेंट श्रेणी समूहन मतलब वो चित्र को देख के डिसाइड करता है। चित्र को देख के कैसे डिसाइड करता है कि एक के बाद एक के बाद एक कैपेसिटर लगा हो तो समझता है कि ये श्रेणी समूहन में, लेकिन ऐसा नहीं है। आप उसको फिजिकल ऑब्जर्वेशन से, फिजिकल ऑब्जर्वेशन से दैट मीन्स खाली आप उसको देख के नहीं बता सकते कि वह श्रेणी समूहन में है कि समांतर समूहन में है। उसके लिए जो कॉन्सेप्ट है वो ये है कि जितने भी कैपेसिटर में, सुनो मेरी बात ध्यान से ना, जितने भी कैपेसिटर में आवेश का मान समान होगा, मतलब नियत होगा सब में, वो आवेश का मान यदि नियत होगा तो वो श्रेणी क्रम में कहलाएंगे, और यदि उनके आवेश के मान अलग-अलग हो गए तो श्रेणी क्रम में नहीं रहेगा। यहाँ पर मैं आपको सर्किट से समझा रहा हूँ। देखो सबसे पहले इसके लिए हम एक छोटा सा सर्किट बना लें। इसके लिए हम एक सर्किट डायग्राम बनाते हैं। देखो यहाँ पर हम कुछ कैपेसिटर कंबाइन कर रहे हैं और इस कैपेसिटर के कॉम्बिनेशन में देखो हमने यहाँ पर तीन कैपेसिटर, तीन कैपेसिटर हम यहाँ पर लगा रहे हैं, ठीक है। सपोज यहाँ पर हम तीन कैपेसिटर लगा रहे हैं, एक कैपेसिटर हमारा ये है। कैपेसिटर में दोनों लाइन की लंबाई बराबर होना चाहिए। मेरी यहाँ पर लाइन यदि थोड़ी छोटी बड़ी हो जाए तो चलेगा, आप लोग बिल्कुल एग्जैक्ट इक्वल लाइन का बनाओगे, क्योंकि यदि लाइन छोटी बड़ी होने से वह फिर कैपेसिटर नहीं होगा। लाइन को यदि आप छोटी बड़ी किए दैट मीन्स फिर वो बैटरी हो जाएगा, क्योंकि बैटरी में एक लाइन छोटी एक लाइन बड़ी होती है। इस प्रकार से ये कैपेसिटर है। और यहाँ पर होता क्या है देखो, मान लो कि पहले कैपेसिटर की कैपेसिटी सी वन है, दूसरे का सी टू है और तीसरे का सपोज सी थ्री है। इस तरह से C one, C two, C three इसकी कैपेसिटी है। अब यहाँ से हम इसको यदि आवेश दें, जैसे इस सिरे को यदि हम प्लस क्यू आवेश देते हैं तो सभी में प्लस क्यू आवेश होगा, और इसके दूसरे टर्मिनल को हम कनेक्ट कर सकते हैं किससे, पृथ्वी से। पृथ्वी का विभव शून्य होता है इस प्रकार से। अब आप देखो चूंकि सबके टर्मिनल अलग-अलग हैं, मतलब सबको जो ज्वाइंट पॉइंट है जिसको हम टर्मिनल्स कहते हैं, सभी के टर्मिनल्स अलग-अलग हैं, इसलिए सबका क्या होगा, विभव अलग-अलग होगा। तो यहाँ पर मान लो पहले कैपेसिटर के विभव को हमने वी वन मान लिया, दूसरे कैपेसिटर के विभव को we to मान लिया और तीसरे कैपेसिटर के विभव को वी थ्री मान लिया। इस प्रकार से यहाँ पर देखो सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है सर्किट में, सर्किट में जो आप महत्वपूर्ण बात देख रहे हैं वो ये है कि ये जो क्यू आवेश हमने दिया है सभी में समान रूप से वितरित होगा, सभी में समान रूप से होते हुए आगे बढ़ेगा। इस प्रकार से यहाँ पर इसका आवेश नियत हो जाएगा, लेकिन सबका विभव अलग अलग होगा। तो जब तक आप इस कॉन्सेप्ट को दिमाग में नहीं रखोगे तब तक आपको पता नहीं चलेगा कि आपने जो कैपेसिटर कंबाइन किया है वो सीरीज में है कि पैरेलल में है। तो न्यूमेरिकल्स बनाते समय इस बात को हमको स्पेशल केयर करना पड़ेगा। तो परिपथ हो गया। परिपथ के बाद जब हम इसकी गणना स्टार्ट करेंगे तो गणना कहाँ से स्टार्ट करेंगे, देखो सबसे पहले लिखेंगे हम इसका कुल विभव। कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं हम यहाँ से गणना। सबसे पहले हम इसकी गणना करें तो इसका जो कुल विभव है V, वो सभी के विभव के योगफल के बराबर होगा। मतलब V equal to V one plus V two plus V three, ये क्या होगा, कुल विभव होगा। तो कुल विभव V equal to V one plus V two होगा। अब चूंकि हम जानते हैं C equal to Q upon V होता है, C equal to Q upon V से C equal to Q upon V ये कैपेसिटर का फार्मूला होता है, यहां से हम जानते हैं। यहां से यदि हम विभव का मान निकालना चाहें तो V equal to क्या हो जाएगा, V equal to हो जाएगा Q upon C। अब सभी विभव के यदि हम अलग अलग मान निकालें यहाँ पर, तो सभी विभव को अलग अलग मान निकालें तो V1 बराबर क्या लिख सकते हैं अपन, V1 equal to Q constant है अपान C1। देखो इसीलिए मैंने आपको बताया कि श्रेणी समूहन में हम चार्ज को क्या लेंगे, कांस्टेंट लेंगे। इसके बाद इसी तरह से हम V2 निकाल लें तो V2 equal to क्या हो जाएगा, Q अपान C2, और V3 निकाल लें तो हो जाएगा Q अपान C3। इस प्रकार से हम V1, V2, V3 तीनों का वैल्यू निकाल लेते हैं और उसके बाद फिर हम इसमें पुटअप कर देते हैं। तो देयरफॉर ये सभी वैल्यू को यदि यहाँ पर पुटअप किया जाए तो V के जगह में हम क्या लिखेंगे, Q upon C equal to V one के जगह में लिखेंगे Q upon C one plus ये हो जाएगा Q upon C two plus Q upon C three, ये होगा। अब दोनों साइड से Q को कॉमन करके कैंसिल आउट कर दिया जाए तो कैंसिल आउट करने के बाद जो फाइनल इक्वेशन अपने को मिलेगा वो क्या मिलेगा, one upon C equal to one upon C one plus one upon C two, one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. इस प्रकार से इसका वैल्यू मिलेगा। ये सभी का परिणामी धारिता हो जाएगा। तो श्रेणी समूहन में जब दो या दो से अधिक संधारित्रों को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है तो उसका जो तुल्य धारिता है, उसका जो इक्विवेलेंट Capacitance है वो one upon C one plus one upon C two plus one upon C three के बराबर होता है। क्लियर? यह है हमारा कैपेसिटर का फाइनल इक्वेशन। तो देखिए इसको आप लिखिए या इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये है सीरीज कॉम्बिनेशन। ओके, चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं समांतर क्रम संयोजन, पैरेलल कॉम्बिनेशन। समांतर क्रम में संयोजन मतलब पैरेलल कॉम्बिनेशन। पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होता है, यहाँ पर ठीक उल्टा काम होता है, मतलब यहाँ पर आवेश का मान, यहाँ पर जो आवेश होगा वो सब में भिन्न भिन्न होगा। आवेश का मान सभी में भिन्न भिन्न होगा, सब में अलग अलग आवेश होगा, लेकिन विभव सभी में विभव का मान क्या होगा, नियत होगा। नियत मीन समान होगा। ठीक उल्टा हो गया। अभी इसके पहले मैंने आपको बताया था कि इसमें आवेश नियत होगा, विभव परिवर्तित होगा, मतलब अलग अलग होगा। लेकिन समांतर समूहन जब हम करेंगे तो आवेश भिन्न भिन्न होगा और विभव नियत होगा। यह बेसिक कॉन्सेप्ट यही है। अभी मैं इस कॉन्सेप्ट को प्रॉपर क्लियर करने के लिए आपको एक न्यूमेरिकल्स इसके बाद में बताऊंगा, तो क्लियर हो जाएगा कि कैसे हम पहचानते हैं कि कौन श्रेणी में है और कौन समांतर में है। ओके, क्लियर यहाँ तक? यहाँ तक कोई प्रॉब्लम किसी को? चलिए फिर आगे हम इसका कैलकुलेशन करें। तो पहले तो हम सर्किट बना ले भाई। चलिए इसके लिए हम सर्किट बना लेते हैं। पहले ये तीन कैपेसिटर इसमें हम कनेक्ट करने वाले हैं। एक कैपेसिटर यहाँ पर, एक कैपेसिटर यहाँ पर और एक कैपेसिटर यहाँ पर, इस तरह से। अब यहाँ पर हम कैपेसिटर कनेक्ट कर दें। इसके बाद हम ये सबको एक साथ कंबाइन कर देते हैं। जब ये सब एक ही पॉइंट पर कंबाइन हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये पैरेलल हो जाएगा इस तरह से। अब इसके इस सिरे को हम, इस सिरे पर जब हम इसको प्लस क्यू आवेश देंगे तो नेचुरली आप समझ सकते हो कि तीनों में आवेश का वितरण अलग अलग होगा, क्योंकि जब हम उसके इस सिरे को आवेश देंगे तो जब उस सिरे को आवेश दिया जाएगा तो आवेश वहां से थ्री अलग अलग पार्ट में डिस्ट्रीब्यूट होगा, क्योंकि यहां पर आवेश के जाने के लिए तीन रास्ते हैं। ठीक है, तो इस तरह से क्या होता है, सबका जो कैपेसिटर को हमने सपोज किया है C one, C two, C three, तो सपोज इस पर जो आवेश गया उसका मान Q1 है, इस पर जो आवेश गया उसका मान Q2 है और इस पर आवेश गया उसका मान Q3 है। और चूंकि टर्मिनल दो ही है तो समझ सकते हो कि इसका विभव कितना होगा, V होगा। इस प्रकार से इसका जो कंबाइंड पोटेंशियल होगा वह V होगा, ये V होगा। अब हम यहाँ पर निकाल लेते हैं इसका कुल आवेश। जैसे पिछले वाले टॉपिक में हमने क्या निकाला था, कुल विभव। कुल विभव क्यों निकाला था, क्योंकि तीनों में विभव का मान अलग अलग था। अब चूंकि यहाँ पर तीनों में आवेश का मान अलग अलग है तो हम यहाँ पर निकालेंगे कुल आवेश। तो इस तरह से हम इसकी गणना करें तो क्या होगा, देखो गणना में सबसे पहले अपन निकालें कुल आवेश। कुल आवेश Q इक्वल होगा Q1 plus Q2 plus Q3। इस प्रकार से Q1, Q2, Q3 ये कुल आवेश होगा। अब हमको मालूम है कि Q इक्वल टू क्या होता है, C into V, Q equal to होता है C इंटू we, ठीक है, C equal to Q upon V होता है, तो Q बराबर सी वी, और इससे हम लिख सकते हैं Q1 का वैल्यू, सबका वैल्यू अलग अलग लिख लें तो क्या हो जाएगा, Q1 equal to C one into V, Q two equal to C two into V और Q three equal to Q three equal to हो जाएगा सी थ्री इंटू we. ये तीनों आवेश का वैल्यू यहाँ पर पुटअप कर दिया जाए तो देयरफॉर यहाँ से Q के जगह में क्या लिखेंगे, सी वी, और Q1 के जगह में लिखेंगे C one into V plus C two into V और plus C three into V. दोनों साइड से V कॉमन करके हम कैंसिल आउट करा लें तो दोनों साइड से V के कॉमन करने पर यहाँ हो जाएगा C equal C one plus C two plus C three. इस प्रकार से C equal to C one plus C two plus C three, ये इसका फाइनल इक्वेशन हो जाएगा। C equal to C one plus C two plus C three, यह इसका फाइनल इक्वेशन होगा। तो समांतर समूहन में ये तीनों इस तरह से ऐड होते हैं, C equal to C one plus C two plus C three, और श्रेणी समूहन में होता है one upon C equal to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. Clear? अब हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं, संधारित्र में संचित ऊर्जा। संधारित्र में संचित ऊर्जा का मतलब क्या होता है कि जैसे अपने पास कोई कैपेसिटर है तो इस कैपेसिटर में यदि हम उसको आवेश दें, जब किसी भी कैपेसिटर को आवेश देते हैं तो हमको मालूम है कि आवेश ऊर्जा का एक रूप है, विद्युत एक ऊर्जा का रूप है, तो वह आवेश उसमें स्टोर होता है। तो हमको यहाँ पर पढ़ना है कि उसमें कितना एनर्जी स्टोर होता है। तो एक्चुअल में इसका ऊर्जा का जो डेफिनेशन है या इसकी जो परिभाषा है वो ये है कि सपोज इसमें जो ऊर्जा स्टोर होता है वह ऊर्जा उसके औसत विभव, मतलब उसमें जितना औसत विभव था, देखो इसका कई मेथड है, इंटीग्रेशन का मेथड है, इंटीग्रेशन का मेथड डिफिकल्ट है, मैं बहुत इजी मेथड से आपको बता रहा हूँ। औसत विभव गुणित आवेश, ये इसकी परिभाषा ही है। ये इसकी परिभाषा है कि किसी भी आवेश में या किसी भी संधारित्र में, किसी आवेशित पिंड में या किसी भी संधारित्र में औसत विभव और उस पर उपस्थित आवेश का जो गुणनफल होता है वह क्या कहलाता है, उसकी ऊर्जा। अब यहाँ पर हम इसको संकेतों के रूप में लिखें तो ऊर्जा को U से प्रदर्शित करेंगे तो U इक्वल टू औसत विभव मतलब प्रारंभिक विभव शून्य और अंतिम विभव V बटे दो। क्योंकि प्रारंभिक विभव शून्य क्यों होगा कि जैसे हम संधारित्र को जब कोई आवेश नहीं देंगे, स्टार्टिंग में जब हमने उसको कोई आवेश नहीं दिया हुआ है तो चूंकि हम उसको कोई आवेश नहीं दिए हैं तो उसमें विभव शून्य होगा। लेकिन जब उसको हम Q आवेश देंगे तो Q आवेश देने पर सपोज उसमें विभव V हो गया तो औसत विभव कितना हो जाएगा, zero plus V upon two और इंटू आवेश, इंटू आवेश का वैल्यू कितना होगा Q। दैट इंप्लाइज आगे इसको सॉल्व किया जाए तो U इक्वल टू हो जाएगा one upon two Q into V, तो U one upon two Q into V इसका एक फार्मूला हो जाएगा।
लेकिन अब इस फार्मूला के हम डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में चेंज करें तो कैसे कर सकते हैं, देखो। बट अपने को पता है कि C इक्वल टू होता है Q upon V, C equal to Q upon V होता है। और इस फार्मूला को लेके यदि हम इस फार्मूला को लेके इसको और अलग अलग रूप में चेंज करें तो क्या हो जाएगा, देखो, therefore U equal to one upon two. अब यहाँ पर हम क्या करें, Q का वैल्यू, यदि हम यहाँ से Q का वैल्यू निकालें तो क्या हो जाएगा, C इंटू we, और ये Q के मान को यहाँ पर हम पुटअप कर दें तो क्या हो जाएगा, C इंटू we और into V, that implies U equal to one upon two C V square. एक फार्मूला ये आ जाएगा। तथा यदि हम इसको तीसरे रूप में और लिखना चाहें तो U बराबर वन अपॉइंट टू। अभी हमने यहाँ से क्या किया, Q को डिस रिप्लेस किया। अब V को करना चाहें तो V equal to Q upon C होगा। तो यदि हम Q upon C यहाँ पर रख दें, ठीक है, यदि हम क्या करें, अभी हमने Q को हटाया, अब V को हटा रहे हैं तो V equal to Q upon C रखेंगे यदि, तो Q स्क्वायर अपॉन C हो जाएगा। तो one upon two Q square upon C ये भी हो जाएगा। कुल मिला के यहाँ पर देखो इसका जो, इसका जो मान है, कहने का मतलब ऊर्जा जो है संधारित्र पर जो ऊर्जा है उसको हम थ्री पार्ट में लिख सकते हैं। इसका जो पहला पार्ट है वो है देखो one upon two Q into V, one upon two C V square, और ये सब फार्मूला एक ही है लेकिन अलग अलग पदों में है। यहाँ पर इसका फार्मूला आवेश और विभव के पदों में है, यहाँ पर इसका जो फार्मूला है वह धारिता और उसके विभव के पदों में है, और ये आवेश और उसके धारिता के पदों में है। इस प्रकार से हम इसमें ऊर्जा को तीन फार्मूला में शो कर सकते हैं। ये आप लिखो और इसके बाद हम पढ़ेंगे आवेशों के पुनर्वितरण में ऊर्जा हानि का कैलकुलेशन। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके फार्मूले आपको याद रहना चाहिए, न्यूमेरिकल्स बनाते समय भी काम आएगा और आगे भी अभी कैलकुलेशन में काम आएगा। न्यूमेरिकल चैप्टर के बाद कराएंगे। यहाँ पर मैं आप लोग को एक एग्जाम्पल बताना चाह रहा था, ये श्रेणी और समांतर का। तो एक एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर, इस एग्जाम्पल से आपको क्लियर हो जाएगा कि श्रेणी और समांतर, यह एक बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। इस एग्जाम्पल से पूरा क्लियर हो जाता है कि कॉम्बिनेशन को हम कैसे पहचानते हैं, कॉम्बिनेशन हम कैसे पहचानते हैं, इससे आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। यह सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है मेरे हिसाब से। इस एग्जाम्पल के बाद कोई प्रॉब्लम स्टूडेंट को नहीं रहता है, श्रेणी और समांतर को समझ जाता है कि कैसे श्रेणी हुआ और कैसे समांतर हुआ। यहाँ पर यह बहुत फेमस एग्जाम्पल है, बहुत ही ज़्यादा। यहाँ पर देखो तीन कैपेसिटर हम लगा रहे हैं, एक कैपेसिटर यहाँ है, एक कैपेसिटर यहाँ है और एक कैपेसिटर हमने यहाँ पर लगाया हुआ है, सपोज ये। अभी इसको प्रॉपर कैपेसिटर बना देते हैं, अभी कैपेसिटर नहीं बना है। ये यहाँ पर तीन कैपेसिटर इस सर्किट में लगा हुआ है। यहाँ पर दो टर्मिनल हैं, टर्मिनल मतलब सिरे इसके, एक सिरा ए है और ये दूसरा सिरा ये है सपोज बी। और इसकी जो धारिता, जो कैपेसिटर यहाँ पर लगाया गया है, इसकी धारिता सपोज थ्री है, थ्री माइक्रोफैराड, इसका भी थ्री माइक्रोफैराड, इसका भी थ्री माइक्रोफैराड, ऐसा मान लो हमने लिया है। अब इस कॉम्बिनेशन को देखने के बाद, इस कॉम्बिनेशन को देखने के बाद किसी को भी ऐसा लगता है कि यह सीरीज कॉम्बिनेशन है, और जनरली स्टूडेंट इसको हड़बड़ी में फटाफट सीरीज कॉम्बिनेशन में बना लेते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि यहाँ पर जो कैपेसिटर यूज़ किए गए हैं वो एक लाइन में हैं, इसलिए वो सीरीज में होंगे। और जनरली हम लोग ऐसा पढ़े रहते हैं। अभी हमने चित्र बनाया तो एक ही वायर में तीनों कैपेसिटर को C one, C two, C three को रख दिया, लेकिन वास्तव में यह श्रेणी समूहन नहीं है, यह समांतर है। तो समांतर, यहीं से आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि केवल संधारित्रों को देखकर हम नहीं बता सकते कि श्रेणी में है कि समांतर में है। उनको आप कभी भी देख के ऑब्जर्व करके मत डिसाइड कर लेना कि सर ये श्रेणी में है कि समांतर है। आपको कॉन्सेप्ट क्या बताया, मैं आपको कॉन्सेप्ट ये बताया कि श्रेणी समूहन जब आप पढ़ोगे तो श्रेणी समूहन में आपको देखना क्या है कि आवेश क्या होना चाहिए, नियत होना चाहिए, आवेश नियत होना चाहिए। लेकिन इस एग्जाम्पल में आप देखो, अब ध्यान देना इधर, जैसे मान लो आवेश को हम यहाँ पर पहुंचाए इस टर्मिनल पर, तो नेचुरली इसका एक पार्ट इधर जाएगा, एक पार्ट इधर जाएगा और एक पार्ट इधर जाएगा, क्योंकि उसको वहां पर दो रास्ते मिल गए। तो ये आवेश इधर से होते हुए इसमें से होके जाएगा और ये आवेश इसमें से होके जाएगा। अब ये आवेश यहाँ पहुंचेगा तो एक पार्ट ये है कनेक्शन और एक उसमें से जाएगा। तो देखो सब में आवेश अलग अलग जा रहे हैं, इसमें आवेश अलग जा रहा है, इसमें आवेश अलग जा रहा है, इसमें आवेश अलग जा रहा है, तो सभी में आवेश का मान अलग अलग है। तो सभी में आवेश का मान अलग अलग होने के कारण, सभी में आवेश का मान अलग अलग होने के कारण यह श्रेणी में नहीं है, ये वास्तव में किस में है, समांतर में है। इस तरह से आप देखो इसको समांतर समूहन से सॉल्व करोगे तो क्वेश्चन में बस इतना ही है कि इसको पहचानना है कि समांतर में। और अभी हमने पढ़ा है कि समांतर समूहन में क्या फार्मूला होता है, C equal to C one plus C two plus C three. तो समांतर समूहन में C इक्वल टू निकालना है तो three plus three plus three equal to क्या हो जाएगा ये नाइन माइक्रोफैराड, ये इसका आंसर होगा, नाइन माइक्रोफैराड इसका आंसर होगा। क्लियर?
आगे बात समझ में आपको? तो ध्यान में रखना कि जब भी कॉम्बिनेशन आप करेंगे, जब भी हम कैपेसिटर का कॉम्बिनेशन करेंगे तो हमको ये ध्यान में रखना है कि आवेश समान है कि नहीं। यदि आवेश इक्वल जाएंगे, यदि यहाँ पर ऊपर का वायर और नीचे के वायर को हटा दें तो तीनों में आवेश समान जाएगा, तब ये श्रेणी में हो जाएंगे और उस समय ये one upon three plus one upon three plus one upon three होगा श्रेणी में होने के कारण, और फिर थ्री अपान थ्री फिर वो वन हो जाएगा। उस कंडीशन में इसका आंसर वन हो जाएगा। तो एग्जाम में जब यह कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आता है तो एक ऑप्शन में वन भी रहता है, एक ऑप्शन में नाइन भी रहता है, एक ऑप्शन में थ्री भी रहता है। ठीक है, तो क्लियर है सभी को? कोई प्रॉब्लम किसी को यहाँ तक समझ में आ गया? अब हम देखें यहाँ पर, ये हमने देख लिया था। अब ये नेक्स्ट टॉपिक हमारा आवेशों का पुनर्वितरण, रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्जेस। ये रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में हमको चार नंबर या पाँच नंबर तक का पूछता है ये क्वेश्चन। चार नंबर पाँच नंबर तक का भी इसको पूछा जाता है। आवेशों का पुनर्वितरण, आवेशों का पुनर्वितरण क्या है? तो आवेशों के पुनर्वितरण में दो तीन फार्मूले अपने को डिराइव करना है, जिसमें सबसे पहले आवेश का पुनर्वितरण क्या है, पुनर्वितरण के पश्चात विभव क्या होता है, पुनर्वितरण के पश्चात आवेश क्या हो जाते हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसमें पुनर्वितरण के पश्चात ऊर्जा हानि की गणना करना, कि जब आवेशों का पुनर्वितरण हो जाता है तो उसमें एनर्जी लॉस कितना होता है, ऊर्जा हानि कितना होता है, इसको हमको समझना है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले हम देखें आवेशों का पुनर्वितरण होता क्या है। तो आवेशों के पुनर्वितरण में हम पहले कुछ फिगर बना के आपको समझा देते हैं। देखो मान लो ये एक पिंड है और ये दूसरा पिंड है, ये दो हमने पिंड लिया और मान लो ये ए है, ये मान लो बी है। इस पर पहले पिंड पर मान लो इसकी धारिता C1 है, विभव V1 है और इसमें आवेश की मात्रा मान लो Q1 है ये। और दूसरे में मान लो इसकी धारिता C2 है, इसका विभव V2 है और इस पर आवेश मान लो Q2 है। ये दो अलग अलग स्वतंत्र आवेश अपने पास हैं, दो अलग अलग स्वतंत्र आवेश हैं और दोनों अलग अलग स्वतंत्र आवेश में आवेश का मान, विभव का मान, धारिता सब क्या है, अलग अलग है। अब यदि इसको किसी कनेक्टिंग वायर से, यदि हम इसको किसी चालक तार से जोड़ दें, तो जैसे हम इसको किसी चालक तार से जोड़ेंगे, मान लो हमने इसको एक चालक तार से जोड़ दिया, ये ज्वाइन कर दिया, तो चालक तार से जोड़ने पर इसमें आवेश एक से दूसरे में जाने लगेगा। क्यों? क्योंकि दोनों में विभव का मान समान है। हमने विभव के कॉन्सेप्ट में पढ़ा था कि जब तक दो बिंदुओं का विभव अलग अलग होगा तब तक उसके बीच विभवांतर होगा, फिर आवेश एक बॉडी से दूसरे बॉडी में ट्रांसफर होगा। तो चूंकि यहाँ पर विभव V1 है और यहाँ पर विभव क्या है, V2 है, तो यहाँ पर आवेश का वितरण होगा। या तो आवेश A से B में जाएगा या तो आवेश बी से ए में जाएगा। अब यहाँ पर हम ये नहीं बता सकते कि ए से बी में जाएगा कि बी से ए में जाएगा। क्यों नहीं बता सकते? क्योंकि यहाँ पर हमको ये नहीं पता है कि विभव we one अधिक है कि we to अधिक है। तो we one और we to में किसका विभव अधिक है ये नहीं पता, इसलिए हम डायरेक्शन नहीं बता सकते। बट ये तो बता सकते हैं कि विभव का ट्रांसफर होगा, और विभव का ट्रांसफर कब तक होगा, सॉरी आवेश का ट्रांसफर होगा, और आवेश का ट्रांसफर कब तक होगा, जब तक दोनों का विभव समान ना हो जाए। जिस प्रकार से पानी उच्च तल से निम्न तल की ओर प्रवाहित होता है, बहता है, लेकिन उच्च तल से निम्न तल की ओर प्रवाहित होते होते तब तक होता है जब तक दोनों का सरफेस इक्वल ना हो जाए। तो यहाँ पर आवेश का वितरण होगा, इसी को बोलते हैं आवेशों का पुनर्वितरण। और आवेशों के पुनर्वितरण के पश्चात दोनों के बीच का विभव मान लो क्या हो गया, V हो गया। इस प्रकार से यहाँ पर जो हमने V लिखा है वह क्या है, आवेश के पुनर्वितरण के पश्चात, आवेश के पुनर्वितरण के पश्चात उसका विभव है। चलिए ये तो हो गया इसका कॉन्सेप्ट। अब वन बाय वन हम इसके सभी टॉपिक को कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे, गणना करेंगे। सबसे पहले हमारा जो गणना है वो है पुनर्वितरण के पश्चात, पुनर्वितरण पुनर्वितरण के पश्चात विभव। हमको ये गणना करना है कि पुनर्वितरण के पश्चात उसमें विभव क्या है। पहला कैलकुलेशन कि जब रिडिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा चार्ज का, ए से बी में या बी से में ए में आने जाने का काम हो जाएगा, तो उसका विभव क्या होगा। तो उस समय उसका विभव V बराबर क्या होगा, टोटल, ठीक है, टोटल धारिता C equal to Q upon V होता है, C equal to Q upon V होता है, तो V equal to Q upon C होता है, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल जो इसका चार्ज है मान लो वो Q है और अपान C, ठीक है, तो V equal to हो जाएगा Q अपान C, ये कुल आवेश है। That equal इसको क्या लिखा जा सकता है, कुल आवेश। तो दोनों बॉडी को मिला के, दोनों बॉडी को मिला के उसका जो कुल आवेश है वो दोनों में उपस्थित आवेश के योगफल के बराबर होगा। तो Q को क्या लिख सकते हैं अपन, Q1 plus Q2 और अपान, अपान उसकी जो धारिता है उसको हम लिख सकते हैं C1 plus C two, क्योंकि दोनों की धारिता C1 plus C two हो जाएगा दोनों मिला के। That equal, अब देखो चूंकि Q बराबर CV होता है तो Q1 बराबर क्या लिख सकते हैं हम, C1 V1, और इसी तरह से Q2 बराबर लिख सकते हैं C2 V2, और अपान में हो जाएगा C1 plus C two, ये होगा V। इस प्रकार से V equal to C one V one plus C two V two और अपान C one plus C two होगा, और ये हो जाएगा इसका, ये हो जाएगा इसका विभव पुनर्वितरण के पश्चात। तो पहला फार्मूला ये है। जैसे मान लो हमको एग्जाम में एक छोटा सा क्वेश्चन दे दे कि दो आवेशित पिंडों के बीच आवेश के पुनर्वितरण के पश्चात उसके विभव की गणना कीजिए, तो V equal to ये हमको मिल जाएगा C one V one plus C two V two upon C one plus C two. Clear, समझ में आ गया यहाँ तक। अब देखो पुनर्वितरण के पश्चात, अब सेकंड हम कैलकुलेशन करेंगे पुनर्वितरण के पश्चात आवेश, पुनर्वितरण के पश्चात आवेश। तो जब हमको पुनर्वितरण के पश्चात आवेश निकालना होगा, इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पर आप फिगर से देखो कि जब आवेश ए से बी में जाएगा या बी से ए में जाएगा, चाहे किसी में से किसी में भी जाए, तो जब पुनर्वितरण बंद हो जाएगा, विभव बराबर होने के बाद दोनों में पुनर्वितरण बंद हो जाएगा, तो किसी का आवेश घटेगा, किसी का बढ़ेगा। जो ज़्यादा रहेगा वो पहले से कम हो जाएगा क्योंकि उसने दिया, और जिसके पास कम रहेगा उसका ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि उसने लिया। तो अब हम ये देखते हैं कि पुनर्वितरण के पास पश्चात उनका आवेश कितना बचता है, इसका हमको कैलकुलेशन करना है। तो पुनर्वितरण के पश्चात हम सबसे पहले निकाल लेते हैं ए का आवेश। पुनर्वितरण के पश्चात ए का आवेश, पुनर्वितरण के पश्चात ए का आवेश को हम कैपिटल Q1 से प्रदर्शित कर देते हैं। तो Q1 बराबर क्या होगा, Q बराबर CV होता है, तो इसकी धारिता तो C1 है, लेकिन अब इसका विभव क्या गया है, V। अब इसमें V1 नहीं लिखेंगे, अब इसमें लिखेंगे V, क्योंकि पुनर्वितरण के पश्चात अब उसका विभव V हो चुका है। ठीक है, अब इसके वैल्यू को पुटअप कर दें तो देयरफॉर यहाँ पर Q1 बराबर हो जाएगा C1 और V का वैल्यू ये जो हमने यहाँ से निकाला हुआ है, ये V का वैल्यू निकाला है C1 V1 plus C two V two upon C one plus C two, तो ये हो जाएगा C one V one plus C two V two upon C one plus C two. ये हो जाएगा पुनर्वितरण के पश्चात ए का आवेश। इसी तरह से पुनर्वितरण के पश्चात यदि हम बी का आवेश निकालें तो पुनर्वितरण के पश्चात बी का आवेश, पुनर्वितरण के पश्चात बी का आवेश, उसको यदि हम Q2 कह दें तो Q2 equal to हो जाएगा C2 into V that equal to C2, और V का वैल्यू को फिर हम यहाँ से पुटअप कर दें तो ये हो जाएगा C1 V1 plus C2 V2 upon C1 plus C2, ये होगा। तो ये एक आवेश होगा और वो बी का आवेश होगा। इस प्रकार से देखो पुनर्वितरण के पश्चात ए का आवेश और पुनर्वितरण के पश्चात बी का आवेश ये होगा। तो ये दूसरा क्वेश्चन है। मान लो आपको एग्जाम में पूछता है कि पुनर्वितरण के पश्चात ए का आवेश या बी का आवेश निकालो, तो यहाँ तक निकालोगे। तो दो टॉपिक हमने यहाँ पर पढ़ा इसमें। पहला पढ़ा पुनर्वितरण के पश्चात विभव कितना होगा, फिर हमने पढ़ा पुनर्वितरण के पश्चात एक आवेश कितना होगा और पुनर्वितरण के पश्चात बी का आवेश होगा। देखो एग्जाम में क्वेश्चन जितना पूछेगा, एग्जाम में क्वेश्चन जितना पूछेगा उतना ही आंसर आपको देना है। तो ध्यान में रखना कि कहाँ तक पूछ रहे हैं। हालांकि इसमें कभी भी क्वेश्चन पूछेगा तो लगभग ये डिसाइडेड है कि इसमें जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो आवेश के पुनर्वितरण के पश्चात ऊर्जा हानि ही पूछा जाता है। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं पुनर्वितरण के पश्चात ऊर्जा हानि की गणना। तो यहाँ पर सबसे पहले अपन पढ़ेंगे पुनर्वितरण, पुनर्वितरण के पूर्व, ये हेडिंग है पुनर्वितरण के पूर्व। पुनर्वितरण के पूर्व ए की ऊर्जा या ए पर ऊर्जा, तो पुनर्वितरण के पूर्व ए पर ऊर्जा कितना होगा, one upon two C one V one square. तो पुनर्वितरण के पहले, पुनर्वितरण के पहले ए पर जो ऊर्जा होगा वह one upon two C one V one square होगा। इसके बाद हम देखें बी की ऊर्जा, पुनर्वितरण के पहले बी की ऊर्जा, तो पुनर्वितरण की बी की ऊर्जा one upon two C two V two square होगा। और इसलिए कुल ऊर्जा पुनर्वितरण के पूर्व जो भी हम यहाँ पर लिख रहे हैं वह पुनर्वितरण के पूर्व है। तो कुल ऊर्जा जिसको हमने you one कह दिया, तो you one बराबर दोनों के योगफल के बराबर होगा। तो one upon two C one V one square plus one upon two C two V two square, ये हो जाएगा पुनर्वितरण के पूर्व। तो हमने निकाल लिया कि पुनर्वितरण के पूर्व ऊर्जा कितना होगा। इसके बाद हम निकालते हैं पुनर्वितरण के पश्चात। पुनर्वितरण के पश्चात, पुनर्वितरण के यदि हम पश्चात निकालें सेकंड पॉइंट, तो पुनर्वितरण के पश्चात ए की ऊर्जा, ध्यान देना ना यहाँ पर, ए की ऊर्जा, तो पुनर्वितरण के पश्चात ए की ऊर्जा जो होगा वो हो जाएगा one upon two C one, अब we square हो जाएगा। बस यहाँ पर केयर करना, यहाँ पर we one था, यहाँ पर वी हो जाएगा, क्योंकि अभी हम यही बात पढ़ रहे हैं कि पुनर्वितरण के पहले तो उस पर विभव क्या था, we one था, लेकिन जब पुनर्वितरण हो गया तो पुनर्वितरण के पश्चात उसका विभव वी हो चुका है, और जिसको हम अभी कैलकुलेट भी कर चुके हैं, ठीक है। तो पुनर्वितरण के पश्चात इतना हो जाएगा। अब इस तरह से बी की ऊर्जा निकालें हम, बी की ऊर्जा पुनर्वितरण के पश्चात बी की ऊर्जा, तो वो हो जाएगा one upon two C two V square, ये हो जाएगा। इसलिए कुल ऊर्जा अब हम निकाल लें पुनर्वितरण के पश्चात इसकी कुल ऊर्जा, तो कुल ऊर्जा को यदि हम you to कह दें, इसको हमने you one किया, इसको you to कह दें, तो दोनों का योगफल, तो one upon two V square यहाँ से कॉमन हो जाएगा, तो अंदर बच जाएगा क्या, C one plus C two, इस तरह से। तो ये हो जाएगा पुनर्वितरण के पश्चात, ये हो जाएगा पुनर्वितरण के पश्चात, ये पुनर्वितरण के पूर्व कुल ऊर्जा, ये पुनर्वितरण के पश्चात कुल ऊर्जा। अब देखो, अब हमको निकालना है इसमें ऊर्जा हानि, अब हमको निकालना है ऊर्जा हानि। ऊर्जा हानि होता क्यों है इसमें, एनर्जी लॉस क्यों होता है? क्योंकि जब चार्ज एक से दूसरे में ट्रांसफर होगा, जब चार्ज एक पिंड से दूसरे पिंड में जाएगा, तो एक पिंड से दूसरे पिंड में जाने के कारण वायर में, कंडक्टर में या एयर में कुछ चार्ज के डिफ्यूजन के कारण हवा में भी कुछ आवेश क्या होता है, विसरित हो जाता है। इन कई कारणों से क्या होता है, ऊर्जा की हानि होती है। ऐसे भी जब वर्क होगा तो एनर्जी लॉस तो होगा ही। तो ए से बी में जाने का जब वर्क हो रहा है, तो ए से बी में जाने का वर्क होने के कारण क्या होता है, यहाँ पर एनर्जी लॉस होता है, ठीक है। इस प्रकार से ये जो एनर्जी लॉस है उसको हमको यहाँ पर कैलकुलेट करना है कि भाई कितना एनर्जी लॉस हुआ।
कितना एनर्जी हमने वहां पर लॉस किया, ये कैलकुलेट करना है। तो देखो यहाँ पर अब ये बताओ मेरे को, ऊर्जा हानि होगा तो ये U1, ये जो हमने U1 लिखा है ये क्या है, पुनर्वितरण के पूर्व है, और U2 लिखा है वो पुनर्वितरण के पश्चात है। तो हानि कब होता है? हानि तब होता है जब पहले हमारे पास ज़्यादा होता है और बाद में क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो पहले जब हमारे पास ज़्यादा होता है बाद में कम हो जाता है तभी ऊर्जा की हानि होती है। तो यहाँ पर ऊर्जा हानि निकालने के लिए हम क्या करेंगे, देखो ऊर्जा हानि निकालने के लिए del U equal to U one minus U two निकालेंगे। पुनर्वितरण के पूर्व की ऊर्जा में पुनर्वितरण के पश्चात की ऊर्जा को हम माइनस करेंगे। चलिए तब इसका वैल्यू पुट करें और इसको सिंप्लीफाई करें। दैट इक्वल ये है हमारे पास you one का value one upon two C one V one square. इसमें वन अपॉइंट टू को मैं कॉमन कर लेता हूँ, वन अपॉइंट टू तो दोनों में से कॉमन कर लेते हैं, ठीक है, वन अपॉइंट टू दोनों में से कॉमन कर लेते हैं, यहाँ से भी और यहाँ से भी। तो यहाँ से क्या बचेगा, C one V one square plus C two V two square और माइनस ये हो जाएगा C one plus C two और वी स्क्वायर। ये हमने वैल्यू पुटअप कर दिया। अब आगे इसको हम सिंप्लीफाई करें, सरल करें तो वन अपॉइंट टू, अब यहाँ पर ध्यान देना, C one V one square plus C two V two square minus C one plus C two, और यहाँ पर हम क्या करें, v का वैल्यू को पुटअप कर दें। तो v का वैल्यू हमने एकदम स्टार्टिंग में निकाला है, देखो ये C one V one plus C two V two upon C one plus C two, इस वैल्यू को वहाँ पर हम पुटअप कर दें तो क्या हो जाएगा, C one V one plus C two V two upon C one plus C two का होल स्क्वायर। ये इसको हमने वैल्यू पुटअप कर दिया। वैल्यू पुटअप करने के बाद क्या होता है, that equal one upon two, अब यहाँ पर ध्यान देना, ये C one V one square plus C two V two square minus, यहाँ ध्यान देना C one plus C two का स्क्वायर है और यहाँ पर C one plus C two है, तो एक C one plus C two उसके साथ में कैंसिल आउट हो जाएगा और ऊपर क्या बचेगा, C one V one plus C two V two का होल स्क्वायर और अपान हो जाएगा C one plus C two, इस तरह से ये होगा। क्लियर यहाँ तक, क्योंकि एक इसके साथ में कट गया। अब ये जो हर में C one plus C two है, इसको यदि हम क्या करें, कॉमन कर लें। अब यहाँ पर ध्यान देना ना, सरल करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए। ये C one plus C two को यदि हम इसके हर से कॉमन करें तो यहाँ पर इन दोनों के साथ ही इसका गुणा हो जाएगा, क्योंकि आपको मालूम है कि जब किसी भी चीज़ को हर से कॉमन किया जाता है तो सब में उसका गुणा होता है और अंश से कॉमन किया जाता है तो सब में उसका भाग होता है। तो यहाँ से यहाँ से मैं C one plus C two को कॉमन कर लेता हूँ। तो नेक्स्ट स्लाइड में देखो one upon two C one plus C two that equal ये हो गया one upon two C one One upon two C one plus C two, तो अंडर ब्रैकेट यहाँ पर क्या हो जाएगा, C one plus C two, और इसके साथ में किसका मल्टीप्लिकेशन होगा, C one V one square plus C two V two square, C one V one square, C one V one square plus C two V two square minus, minus यहाँ से क्या होने वाला है, ये कॉमन हो गया है तो वो बचेगा C one V one plus C two V two minus C one V one plus C two V two का होल स्क्वायर यह बचेगा। दैट इक्वल, आगे इसको सॉल्व किया जाए तो हो जाएगा one upon two C one plus C two. अब सी वन का सबके साथ मल्टीप्लाई किया जाए तो C one square, C one square V one square plus इसके साथ मल्टीप्लाई करें तो C one C two V two square, C two का मल्टीप्लाई करें तो plus C one C two V one square plus इसके साथ मल्टीप्लाई करें तो C two square V two square minus, ये ए प्लस बी के होल स्क्वायर से ओपन होगा और सामने माइनस का मल्टीप्लाई होने के कारण सब माइनस हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा C one square V one square minus C two square V two square minus two C one C two V one V two. बस इसके गणना को आपको ध्यान रखना है, गणना बहुत आसान है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस आपको क्या करना है, सिंप्लीफाई करना है उसको बहुत आसानी से। अब यहाँ पर देखो क्या क्या होगा, यहाँ पर C one V one square, C one V one square के साथ कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पर C two V two square, C two V two square के साथ कैंसिल आउट हो जाएगा। अब यहाँ से देखो आप सी वन सी टू, यहाँ से सी वन सी टू और यहाँ से सी वन सी टू, ये तीनों जगह से C one C two common होगा। तो अगले लाइन में हम क्या लिख सकते हैं इसको, दैट इक्वल ये C one C two common किया तो अपान में two C one plus C two ये होगा, और अंडर ब्रैकेट यहाँ से क्या बचेगा, वी टू स्क्वायर और plus V one square minus two V one V two ये होगा। देयरफॉर हमारा फाइनल इक्वेशन हो जाएगा energy loss, therefore energy loss del U, energy loss del U equal to C one C two upon two C one plus C two और अंडर ब्रैकेट इसको लिखा जा सकता है V two minus V one का होल स्क्वायर। तो ये इसका फाइनल इक्वेशन है, ये इसका फाइनल इक्वेशन है C one C two upon two C one plus C two, two C one plus C two ये होगा। तो ये इसका फाइनल इक्वेशन होगा, ऊर्जा हानि का ये फाइनल इक्वेशन होगा। तो यह एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसका एग्जाम में आने का चांस बहुत ज़्यादा होता है, इसके एग्जाम में आने का चांस बहुत ज़्यादा होता है। एक बार मैं इसको रिपीट करता हूँ, आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये है देखो, सबसे पहले हमने देखा आवेशों के पुनर्वितरण में आवेश का कैसे पुनर्वितरण होता है। चूंकि दोनों में विभव अलग अलग होता है तो दोनों का आवेश वितरित होता है। अब जब गणना करते हैं तो पुनर्वितरण के पश्चात हमने पहले विभव निकाला, स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हो। नेक्स्ट है पुनर्वितरण के पश्चात आवेश, पुनर्वितरण के पश्चात ए का आवेश, पुनर्वितरण के पश्चात बी का आवेश। नेक्स्ट पुनर्वितरण के पूर्व हमने आवेश निकाला, ऊर्जा निकाला, फिर पुनर्वितरण के पश्चात निकाला, फिर हानि निकालने के लिए पहले से पश्चात को हमने माइनस कर दिया। And the final equation is this, del U equal to C one C two upon two C one plus C two under bracket V two minus V one का होल स्क्वायर। कोई प्रॉब्लम हो तो बताइए। और इसके बाद हमारा एक टॉपिक और है जिस पर हम डिस्कस करेंगे, फिर हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होएगा। ओके, अब देखो हमारा एक टॉपिक है, ये है वान डी ग्राफ जनित्र, वान डी ग्राफ जनरेटर। ये जो टॉपिक है ये कई बोर्ड से हटा दिया गया है। ये जो टॉपिक है कई बोर्ड से हटा दिया गया है, लेकिन कुछ बोर्ड में है, कुछ बोर्ड में है। तो मैं ये टॉपिक आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, क्योंकि कुछ बोर्ड में होने के कारण उस स्टूडेंट्स को परेशानी हो जाएगी। तो हमको यहाँ पर वान डी ग्राफ जनरेटर पढ़ना है। वान डी ग्राफ जनरेटर होता क्या है ये हमको समझना है सबसे पहले। वान डी ग्राफ जनरेटर एक डिवाइस है, ये एक उपकरण है, और जिसकी सहायता से क्या करते हैं हम हाई पोटेंशियल का, बहुत उच्च विभव का हम यहाँ पर विभवांतर उत्पन्न करते हैं, और उसको हम किसी न्यूक्लियस में, किसी हैवी न्यूक्लियस में बम्बार्डिंग करके, पॉजिटिव पार्टिकल्स को बम्बार्डिंग करके उसमें कोलिजन, टक्कर करा के नाभिक को तोड़ते हैं। That means यह नाभिकीय विखंडन के काम में आता है। बाद में यह काम साइक्लोट्रॉन के द्वारा लिया गया, क्योंकि ये बहुत डेंजरस इंस्ट्रूमेंट था, तो प्रैक्टिकली इसका ज़्यादा यूज़ तो नहीं हुआ, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट डिवाइस था। कई बोर्ड में है, किस किस बोर्ड में है वान डी ग्राफ जनरेटर? CBSE बोर्ड से हटा दिया गया है, सीजी बोर्ड से हटा दिया गया है, इसलिए मैं क्यों श्योर हो रहा हूँ। ओके चलो ठीक है, इसीलिए मैं पढ़ा रहा हूँ इसको। तो वान डी ग्राफ जनरेटर समझने से पहले हम सबसे पहले पढ़ेंगे इसका सिद्धांत। वान डी ग्राफ जनरेटर का सिद्धांत सबसे पहले हमको समझना है वान डी ग्राफ जनरेटर का सिद्धांत क्या है। तो वान डी ग्राफ जनरेटर का सिद्धांत है नुकीले भागों की क्रिया, नुकीले भागों की क्रिया। तो भाई ये नुकीले भागों की क्रिया होता क्या है? एक्शन ऑफ पॉइंट, इंग्लिश में बोलते हैं इसको एक्शन ऑफ पॉइंट। नुकीले भागों की क्रिया होता क्या है? तो यहाँ पर इस तरह से अपन एक शेप बनाते हैं। ये शेप देखो, आपने इस तरह का शेप देखा होगा, एक डिजाइन, कैसा डिजाइन, जैसे आपने कभी आई ड्रॉप या ईयर ड्रॉप, आंख में डालने वाला लिक्विड या कान में डालने वाले लिक्विड के ऊपर के कवर को देखा होगा, तो कुछ इस तरह का डिजाइन रहता है ऐसा। ये नुकीला भाग है, ये एक्शन ऑफ पॉइंट। इसमें होता क्या है, इसमें जब हम आवेश देते हैं, यदि हम इसको आवेश देते हैं तो इसमें आवेश देने पर ये जो आवेश है यह इस पर वितरित होता है। लेकिन यहाँ पर यह देखा जाता है कि जो इसका पॉइंट होता है, यहाँ पर क्षेत्रफल कम होने के कारण यहाँ पर आवेश घनत्व तो बढ़ जाता है। इस प्रकार से यहाँ पर आवेश घनत्व हो जा, हो जाता है और आवेश घनत्व बहुत होने के कारण, क्योंकि नुकीले भाग में क्षेत्रफल कम होता है और आवेश का मान ज़्यादा हो जाता है, तो क्षेत्रफल कम होने के कारण या आवेश का मान ज़्यादा होने के कारण वहाँ पर आवेश घनत्व अधिक हो जाता है, मतलब चार्ज डेंसिटी बढ़ जाता है। और चार्ज डेंसिटी बढ़ने के कारण वहाँ पर जो आवेश है वो एयर में डिफ्यूज होने लगता है, एयर में डिफ्यूज होने लगता है, दैट मीन्स हवा में विस्तृत होने लगता है, जिसको इलेक्ट्रिकल विंड बोलते हैं, विद्युत तूफान बोला जाता है। इसको इलेक्ट्रिकल विंड या विद्युत तूफान बोला जाता है, ठीक है। तो विद्युत तूफान में जब ये हवा में आगे विस्तृत होने लगता है तो वो क्या उसका यूज़ किया वान डी ग्राफ ने, इसको हम आगे उनके जनरेटर में पढ़ेंगे। तो ये इसका सिद्धांत है। कभी भी जब आपको इसका सिद्धांत लिखना है तो सिद्धांत में लिखोगे कि वान डी ग्राफ जनरेटर नुकीले भागों की क्रिया के सिद्धांत पर कार्य करता है और वो फिर नुकीले भाग में आवेश का मान अधिक होने के कारण विद्युत तूफान चलने लगता है। इसको बोलते हैं इलेक्ट्रिकल विंड, विद्युत का तूफान। जैसे हवा का तूफान चलता है वैसे विद्युत का तूफान। ये हो गया इसका सिद्धांत, ये सिद्धांत हो गया। अब हम देखते हैं वान डी ग्राफ जनरेटर का डिजाइन, इसकी कार्यविधि, ये कैसे काम करता है। इसका कार्यविधि समझना है, इसमें कोई मैथमेटिकल कैलकुलेशन नहीं है, इसमें हमको इसका कार्यविधि बस समझना है, वही इसका मेन टॉपिक है, ठीक है। चलिए, तो इसके अंदर में हम वान डी ग्राफ, ये इसका फ्रेम होता है और इस फ्रेम के अंदर ध्यान से समझते जाना, इस फ्रेम के फ्रेम के अंदर ये जो मैंने बॉर्डर लाइन बनाया है स्क्वायर शेप में या रेक्टेंगल शेप में, ये इसका एक फ्रेम है, मतलब इसके अंदर वो डिवाइस होता है। इसके बाद देखो यहाँ पर एक गोला देख रहे हो आप, पहले मैं पूरा फिगर को कंस्ट्रक्ट कर दूं, उसके बाद फिर मैं आपको इसको एक्सप्लेन करूंगा। ये मैं फिगर पहले बना दूं, उसके बाद फिर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि कौन क्या है और क्या काम करता है, फिर पूरे इसके वर्किंग मेथड को हम समझेंगे। हाँ, यहाँ पर देखो, ये जो ब्लू कलर से आप देख रहे हो, ये जो ब्लू कलर से देख रहे हो, इसको बोलते हैं कॉम। कॉम माने कंघी। ये नुकीला भाग है एक्चुअल में, इसको हमने लिखा सी, मतलब एक कॉम्ब होता है, कंघी होता है। इसके बाद यहाँ पर भी जो देख रहे हैं आप ब्लू ब्लू कलर से, ये भी कॉम्ब है, कंघी है, मतलब यही नुकीला भाग है जो यहाँ पर आपको समझाया गया है। इसके बाद ये हाई टेंशन बैटरी से जुड़ा होता है। ये सपोज ये हाई टेंशन बैटरी से हमने इसको जोड़ा हुआ है और बाद में इसका संपर्क हम किससे, पृथ्वी से कर देते हैं। इस प्रकार से पॉजिटिव टर्मिनल से इसका ये जुड़ा हुआ है।
ये जो आप स्फेयर देख रहे हो, ये एक स्फेयर देख रहे हो गोला, वो क्या है, एक सेल है। इस प्रकार से ये एक सेल यहाँ पर है और इस तरह से बीच में जो ग्रीन कलर का जो आप पॉइंट देख रहे हो दो, ये इसका पुली है। पुली मतलब घिरनी है। ये क्या होता है, गोल गोल बेल्ट पर घूमता है। व्हाइट कलर के जो आप देख रहे हैं उस पर वो गोल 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 घूमता है, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पर ये राउंड राउंड घूमता है। अब इसमें कार्य कैसे करते हैं इसको थोड़ा ध्यान से समझना। यहाँ पर कार्य किस तरह से किया जाता है, इस कार्य को आपको बहुत ध्यान से समझना है। सुनो, सबसे पहले हम क्या करते हैं, जैसे यहाँ से स्विच ऑन करते हैं, मान लो यहाँ पर हम की लगा के रखते हैं, ये हमने एक की लगा दिया और की को जैसे ऑन करते हैं यहाँ, तो की ऑन करने पर ये जो कॉम्ब है, ये जो कॉम्ब सी वन देख रहे हो, ये मान लो कॉम्ब सी वन है और ये कॉम्ब क्या है, सी टू है। कॉम्ब माने कंघी, कंघी में नुकीले पॉइंट्स होते हैं ना, कंघी में नुकीले पॉइंट्स होते हैं, वही नुकीले पॉइंट्स यहाँ पर हैं। तो जैसे ही हम यहाँ पर बैटरी को ऑन करते हैं तो ये सी वन कॉम्ब देख रहे हो, वो उसमें क्या होता है, धन आवेशित हो जाता है, तो वहाँ पर इलेक्ट्रिकल विंड चलने लगते हैं। जैसे यहाँ पर नुकीले भाग में आपने देखा, इसीलिए इसका सिद्धांत मैंने बताया इसको। तो नुकीले भाग, जो कंघी का नुकीला पॉइंटेड भाग होता है, वहां से आवेश बाहर निकलने लगते हैं। तो यहाँ से जो आवेश बाहर निकलने लगते हैं, इनको मैं शो कर दूं यहाँ पर आवेश को, तो आवेश के बाहर निकलने से, ठीक है, सपोज इस आवेश को मैं ये रेड कलर से शो कर रहा हूँ, ये प्लस आवेश यहाँ से बाहर विकसित होने लगते हैं। अब ये प्लस आवेश क्या होता है, बैटरी की सहायता से, सॉरी बेल्ट की सहायता से ऊपर उठने लगते हैं। चूंकि वहां पर बेल्ट गोल गोल घूम रहा है, तो बेल्ट के गोल गोल घूमने के कारण वो आवेश बेल्ट के साथ में धीरे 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 ऊपर जाने लगते हैं। और जैसे ही क्या होता है, ये सी टू के पास पहुंचता है तो वहां पर वो विपरीत आवेश उत्पन्न कर देता है और यहाँ पर विपरीत आवेश माइनस आवेश उत्पन्न हो जाता है, क्योंकि वो अपोजिट चार्ज डेवलप करेगा और वो अपोजिट चार्ज फिर क्या करता है, सेल के बाहर में धन आवेश उत्पन्न कर देता है। इस प्रकार से ये सेल के बाहर पॉजिटिव चार्ज डेवलप होते जाता है और ये पॉजिटिव चार्ज डेवलप होते होते ये स्टोर होते जाता है। धीरे धीरे ऐसी स्थिति आती है कि इस सेल के बाहर लगभग 10 लाख वोल्ट, 10 किलो वोल्ट, ये नियर अबाउट 10 किलो वोल्ट, ध्यान रखना, यहाँ जो विभव डेवलप होता है वह 10 किलो वोल्ट के आसपास विभव डेवलप होता है, जो कि बहुत हाई पोटेंशियल होता है। 10 किलो वोल्ट के आसपास पोटेंशियल डेवलप होता है। इसके बाद ये जो आप बीच में एक राउंड देख रहे हो और एक सीधा राड नीचे देख रहे हो, वो क्या है, उसका डिफ्लेक्शन राड है। मतलब क्या होता है, फिर एक सिस्टम के द्वारा, ये ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, ये तो हम यहाँ इसका सैद्धांतिक चित्र पढ़ रहे हैं, वास्तव में हम यहाँ पर इसका सैद्धांतिक चित्र पढ़ रहे हैं। आपको इसका प्रैक्टिकल डायग्राम देखना है तो नेट वगैरह में सर्च करके देख सकते हैं, हम तो यहाँ पर समझा रहे हैं इसको आपको, इसलिए फिगर बनाए। तो फिर क्या करते हैं, इसको इसके साथ में टच करा देते हैं। जैसे हम इसको इसके साथ में टच कराते हैं, इस पॉइंट को जैसे हम सेल से टच कराते हैं तो ये जितना पॉजिटिव चार्ज यहाँ पर स्टोर हुआ है वो सब पॉजिटिव चार्ज ये नीचे चला आता है यहाँ पर, और यहाँ पर होता है टारगेट। टारगेट मतलब जिसके नाभिक को तोड़ना होता है, जिसका विखंडन करना होता है, तो पूरा का पूरा धन आवेश एकाएक क्या होता है उस पॉइंट पर जाता है और नाभिक को ब्रेक करता है, तोड़ता है, मतलब नाभिकीय विखंडन या न्यूक्लियर फिजन के काम में आता है। ठीक है, तो यह है वान डी ग्राफ जनरेटर। जैसे आपको एग्जाम में आएगा तो इसको तीन पॉइंट पर लिखना है, चार पॉइंट पर लिखना है। पहले पॉइंट में आप सिद्धांत लिखोगे, दूसरे पॉइंट पर ये रेखा चित्र बनाओगे, दूसरे पॉइंट पर इसका चित्र बनाओगे और तीसरे पॉइंट पर इसकी कार्यविधि लिखोगे, तीसरे पॉइंट पर इसकी कार्यविधि लिखोगे और चौथे पॉइंट पर इसका उपयोग लिखोगे। और कभी-कभी पांचवें पॉइंट पर इसका दोष भी पूछ देता है। मान लो दीर्घ उत्तरी प्रश्न हुआ, पांच नंबर का प्रश्न हुआ, तो उसमें आपको दोष भी पूछ देगा। <coughs> तो मैंने आपको कार्यविधि एक्सप्लेन कर दिया, कार्यविधि आप सब समझ गए। इसके बाद देखो इसका उपयोग, तो उपयोग मैं बार-बार आपको शुरुआत से ही बता रहा हूं कि यह नाभिकीय विखंडन के काम आता है। ठीक है, नाभिकीय विखंडन के काम आता है, यह इसका उपयोग है। और उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है दोष, तो दोष इसका क्या था, 10 लाख वोल्ट का करंट वोल्टेज इसमें डेवलप करने के कारण यह डेंजरस होता था, क्योंकि यदि इसमें कोई आदमी काम कर रहा है और किसी प्रकार का कोई चूक हो जाए, मिस्टेक हो जाए, तो 10 लाख वोल्ट के पोटेंशियल के कारण वहां पर कोई दुर्घटना हो सकती है। तो ये खतरनाक था, दोष में पहला का खतरनाक था। दूसरा क्या है, इसका मतलब ट्रांस इसका ट्रांसपोर्ट करना मुश्किल था, क्योंकि बहुत बड़ा डिवाइस था। मान लो हम इसको किसी दूसरे जगह में ले जाके प्रयोग करना चाहते हैं तो ट्रांसपोर्टेशन इसका क्या था, पॉसिबल नहीं था, मतलब इसको एक जगह से दूसरे जगह में ले जाना कठिन काम था। इस कारण से क्या है, यह खतरनाक था और उसको ट्रांसपोर्ट करना पॉसिबल नहीं था, यह इसका दोष है। तो कभी भी ये प्रश्न चार या पाँच नंबर का पूछा जाए तो इस प्रकार से आप उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। ओके, चलिए ठीक है। तो ये यहाँ पर हमारा ये चैप्टर, अच्छा इसमें आपको एक टॉपिक और पढ़ाना है, मेरे ख्याल से मैंने पढ़ाया नहीं, वो है परावैद्युत पदार्थ का ध्रुवण। ध्यान आ गया मेरे को, परावैद्युत पदार्थ और परावैद्युत पदार्थ का ध्रुवण। उसके बाद फिर ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। तो वो टॉपिक भी हम कंप्लीट कर देते हैं, छोटा सा टॉपिक है, फिर आज का ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्लास में हम इसके न्यूमेरिकल्स करेंगे। तो अगला टॉपिक है हमारा परावैद्युत पदार्थ, परावैद्युत पदार्थ और परावैद्युत पदार्थ का ध्रुवण।
परावैद्युत पदार्थ तथा उसका ध्रुवण, पोलराइजेशन। इस प्रकार से देखो पोलराइजेशन क्या होता है, पहला परावैद्युत पदार्थ और उसका पोलराइजेशन। तो सबसे पहले हम देखें कि परावैद्युत पदार्थ क्या होता है, डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल क्या होता है, ये हम सबसे पहले समझते हैं। परावैद्युत पदार्थ मतलब होता है डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल। ये डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल ये परीक्षा में कई बार टू मार्क्स का, दो नंबर तक का या तीन नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है कि परावैद्युत पदार्थ किसे कहते हैं, इसके ध्रुवण को समझाइए। ठीक है, तो क्या होता है, परावैद्युत पदार्थ ऐसा पदार्थ होता है जो अपने में से विद्युत धारा प्रवाहित होने नहीं देता। परावैद्युत पदार्थ ऐसा पदार्थ होता है जो अपने में से विद्युत धारा प्रवाहित होने नहीं देता, किंतु विद्युत के सभी गुण प्रदर्शित करता है। ध्यान से सुनो परिभाषा, परावैद्युत पदार्थ ऐसे पदार्थ होते हैं जो अपने में से विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होने देते, किंतु विद्युत के सभी गुण प्रदर्शित करते हैं। ऐसे पदार्थ को हम क्या कहते हैं, परावैद्युत पदार्थ कहते हैं। अब हम देखते हैं परावैद्युत पदार्थ के प्रकार। तो सबसे पहले तो इसकी आप परिभाषा लिख लोगे, जब नोट्स बनाओगे तो सबसे पहले इसकी परिभाषा लिख लोगे, हमारे नोट्स में आपको मिलेगा, और उसके बाद आप लिखोगे इसके प्रकार, परावैद्युत पदार्थ के प्रकार। तो परावैद्युत पदार्थ दो प्रकार का होता है, पहला होता है ध्रुवित, पहला होता है ध्रुवित जिसको हम बोलते हैं पोलर, पोलर, ठीक है, और दूसरा होता है अध्रुवित, अध्रुवित मतलब नॉन पोलर। तो पोलर और नॉन पोलर, पोलर और नॉन पोलर, पोलर और नॉन पोलर दो तरह के क्या होते हैं, परावैद्युत पदार्थ होते हैं। अब परावैद्युत पदार्थ में ध्रुवित किसको हम कहेंगे? ध्रुवित परावैद्युत पदार्थ ऐसे होते हैं जिसमें इसके जो पोल्स होते हैं, ये दोनों पोल्स सेपरेट सेपरेट होते हैं, मतलब इसका जो प्लस पोल है और माइनस पोल है, दोनों पोल अलग अलग होते हैं। मतलब उन दोनों का जब स्वतंत्र अस्तित्व होता है, मतलब उसके पोल्स होते हैं, तो जब उसके पोल्स होते हैं तो उसको हम ध्रुवित कहते हैं। जैसे hydrochloric acid H C L, hydrochloric acid क्या है, ध्रुवित, पोलर क्या है, डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल है। तो यहाँ पर प्लस और माइनस पोल्स अलग अलग होते हैं, इसलिए उसको हम क्या कहते हैं, ध्रुवित कहते हैं। लेकिन अध्रुवित का मतलब क्या होता है? अध्रुवित मतलब मान लो हमारे पास ये कोई परावैद्युत पदार्थ है और इसके दोनों पोल, इसके दोनों पोल एक ही बिंदु पर हों, मतलब संपाती हो, अपने ध्रुव को शो ना कर रहा हो। जब अपने ध्रुव को प्रदर्शित नहीं करता, उसके ध्रुव एक ही बिंदु पर होते हैं, न्यूट्रल होते हैं, तब हम उसको क्या कहते हैं, अध्रुवित परावैद्युत पदार्थ कहते हैं। जैसे मोम है, अभ्रक है, ये सब का उपयोग हम इलेक्ट्रिकल डिवाइस बनाने के लिए यूज करते हैं। मोम, अभ्रक, माइका, ये सब क्या है, उसके काम आते हैं। ये कहलाता है ध्रुवित और अध्रुवित। अब हम यहाँ पर समझते हैं परावैद्युत पदार्थ का ध्रुवण। तो परावैद्युत पदार्थ का ध्रुवण होता क्या है?
इसके ध्रुवण का प्रोसेस ये है कि यहाँ पर हम दो इस तरह से प्लेट ले लेते हैं, एक पॉजिटिव और एक निगेटिव हाई इंटेंसिटी का। सपोज इसको हमने हाई इंटेंसिटी का उच्च तीव्रता का पॉजिटिव प्लेट ले लिया और इसको हमने उच्च तीव्रता का निगेटिव प्लेट ले लिया। अब मैं आपको समझा रहा हूँ ध्रुवण कि परावैद्युत पदार्थ का ध्रुवण क्या होता है। तो परावैद्युत पदार्थ का ध्रुवण का मतलब होता है अध्रुवित परावैद्युत पदार्थ को ध्रुवित पदार्थ में परिवर्तित करना। ये जो अध्रुवित परावैद्युत पदार्थ होता है, इस अध्रुवित परावैद्युत पदार्थ को ध्रुवित परावैद्युत पदार्थ में बदलने की जो प्रक्रिया है इसे हम क्या कहते हैं, ध्रुवण कहते हैं। तो इसके लिए क्या किया जाता है, दो प्लेट के बीच में जो कि धन आवेशित और ऋण आवेशित उच्च तीव्रता का प्लेट होता है, इन दोनों प्लेटों के बीच में अध्रुवित परावैद्युत पदार्थ को भर दिया जाता है। जैसे इसके बीच में मान लो मैंने यहाँ पर अध्रुवित परावैद्युत पदार्थ पुटअप कर दिया, तो ये थोड़ी देर बाद क्या होता है, यह जो अध्रुवित परावैद्युत पदार्थ है इसमें जो धन और ऋण होते हैं, इसमें जो धन और ऋण होते हैं, तो इसका जो धन प्लेट होता है, इसका जो धन प्लेट होता है इसके ऋण पोल को अपनी ओर खींच लेता है और ये माइनस होता है वो अपने पॉजिटिव पोल को अपनी ओर खींच लेता है। इसलिए जो पॉजिटिव और निगेटिव पोल एक ही पॉइंट पर होते हैं, मतलब न्यूट्रल होते हैं, उस न्यूट्रल पॉइंट को इसका पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज क्या करता है, अट्रैक्ट करके अलग कर देता है, खींच के अलग कर देता है और इस तरह से अध्रुवित परावैद्युत पदार्थ ध्रुवित में परिवर्तित हो जाता है। तो कभी भी आपको एग्जाम में पूछेगा कि परावैद्युत पदार्थ किसे कहते हैं, ध्रुवण को समझाइए, या परावैद्युत पदार्थ का ध्रुवण क्या होता है, तो आप परिभाषा में लिखोगे परावैद्युत पदार्थ वो पदार्थ होते हैं जो अपने में से विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होने देते, किंतु विद्युत के सभी गुण प्रदर्शित करते हैं, that means electric field develop करते हैं। वो क्या कहलाता है, परावैद्युत पदार्थ कहलाता है। ये दो प्रकार के होते हैं, ध्रुवित और अध्रुवित। ध्रुवित उसे कहते हैं जिसमें दोनों पोल स्वतंत्र अस्तित्व रखते हैं, प्लस भी होता है माइनस भी होता है। अध्रुवित उसे कहते हैं जो प्लस और माइनस के कंबाइन होने से न्यूट्रल हो चुके रहते हैं। अध्रुवित परावैद्युत पदार्थ को ध्रुवित परावैद्युत पदार्थ में बदलने की प्रक्रिया को हम ध्रुवण कहते हैं, ये ध्रुवण कहते हैं और ये प्रोसेस को आप उसमें समझा सकते हो। ओके, इस तरह से हमारा ये chapter electrostatic potential and capacitance, ये चैप्टर हमारा यहाँ पर कंप्लीट होता है। ओके, तो इतना आप अच्छे से रिवाइज करो और पढ़ाई पर ध्यान दो, पढ़ाई पर ध्यान दो, क्योंकि ये टाइम फिर आपको दोबारा नहीं मिलेगा, बाद में बहुत पछताओगे। मुझे पता है क्या हो रहा है, मुझे पता है क्या हो रहा है। हम आपके लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं और अभी आपको अपना करियर बनाने का टाइम है, यह टाइम लाइफ में दोबारा रिटर्न नहीं होने वाला है। Okay okay, thank you, thank you so much.